हां जी येस प्लेस गुड़ मॉर्निंग फ्रेंड्स हां जी देगे फ्लेंग भी नाच शुरू करते हैं ट्रांस्वर प्राइज है ओर बात करें आगि वह बात करें आए यह अएकए प्र नोर्मल अगर बात करें तो हमेशा आता ही है इसमें coverage पहले तो first calculation of transfer price calculation of transfer price with key factor without key factor right calculation of transfer price with application of calculus differentiation जो आपने किया वह है किसमें marginal revenue marginal cost वाला का बसर्ट heart transfer price based on best strategy transfer price based on international text based on international tax decision making if transfer price is given and last preparation of statement of profit when transfer price or method is given is our coverage is topic okay okay yes yes है जब से पहले समझते हैं कॉंसेप्ट आफ ट्रांसर प्राइस होता क्या है धांते समझना है हाज नोट कर लिए ट्रांसर प्राइस का मतलब क्या कहना चाहते हैं करें शुरू चलिए होगे नोट कर लिए सब नहीं देगें ट्रांसर प्राइस का मतलब यह कहते हैं प्राइस प्राइस का मतलब अमाउट रिसीट फॉर गूट्स और सर्वेसिस जब प्राइस की बात करते तो उसका मतलब वैल्यू अब ट्रांसर ट्रांसर का मतलब सेल नहीं ट्रांसवर ड़स नॉट मीन हेर सेल सेल का मतलब क्या होता है वें गूट्स रीची इन दा हैंड्स अफ कस्टमर टाइटल अफ गूट्स ट्रांसवर हो जाना यहां पर हम बात करें जब एक कंपनी में दो डिवीजन है तीन डिवीजन है एक डिवीजन दूसरे डिवीजन को भेज रहा है तो फिर इंटर डिवीजन ट्रांसवर है तो जो कॉस्ट है उसमें तो ट्रांसवर हो जाएगा फिर वो प्राइस चार्ज क्यों कर रहे है मलब वो ज़्यादा पैसे क्यों ले रहे हैं फिर से मलब एक department है first उसने bicycle chain बनाई दूसरे department को दे दी दूसरे department ने bicycle chain लेकर assemble करेके handle cover लेकर bicycle बनाकर बजार में बेची तो sir change जितने बे बनी उतने में transfer कर दे नहीं purpose क्या होता है हमें company में हर division की performance evaluate करनी है हमें divisional manager को evaluate करना है कि क्या वो काम अपना सही कर रहे हैं या नहीं तो performance कैसे evaluate करोगे जब तक profit नहीं आएगा without analyzing the profit कि आपने कितना profit मुझे कमा के दिया मैं आपके performance evaluate नहीं कर सकता तो in order to evaluate the performance of each divisional manager separately हमें क्या चाहिए profit चाहिए हर division का तो इसका अब हर division को यह बोले कि अपना समान बजार में बेचे और दूसरे division को यह बोले कि आप समान बजार से खरीदो तो company loss में हो जाएगी company loss में हो जाएगी क्योंकि हम बजार में बेचे और दूसरे वाला नहींगा बजार से करीदे हम तो सस्ते में बना रहे हैं तो हम यह कहेंगे कि आप बजार में मत बेचो और दूसरे division को उतने में दे दो जितने में आप बजार में बेचते हैं तो एक price तो बहले ही notional होगी but आपकी performance के लिए तो वो calculation हो जाएगी ना at least जैसे for example आपने करा हो consolidated balance sheet में holding and subsidies में अगर कोई भी goods holding अपनी subsidiary को holding अपने subsidiary को बेचते हैं चालो बेचते हैं तो उस पर profit holding कमाते हैं भाई बाद में परट लिए हो जर सुन ले बाद में घर जाके देख लिए हो सुन ले सुनेगा नित दिक्कत होगी यह यह कौंसर बिल्डप हो गया तो हो गया समझगे बाद में problem होगे reward नहीं हो सकत दे रहे हैं तो holding ने profit कमा लिया holding ने profit कमा लिया तो क्या वो profit ऐसा है जिसमें dividend पाट देंगे नहीं क्योंकि हम अपने आपको बेचकर profit नहीं कमा सकते हैं कि subsidiary हमारे ही तो पाट है पर वो individual evaluation के तो में profit दिखाता है यह बाद उसमें ऐसा तो नहीं है कि मैं dividend बाट दो क्यों वो profit realize नहीं कहलाता न profit कब realize होगा when the goods reaches in the hands of customer तो इसका मालब जो मैंने समान सबस्रीज को बेचा उस पर मेरा profit profit तो होता है बड़ उसको नाम क्या देते हैं unrealized वो सरफ इसलिए कमाते हैं इसलिए दिखाते हैं ताकि मैं performance evaluate कर पाऊं तो यहां भी वही बात है वही concept नहीं है कि एक division दूसरे division को जब कोई समान देगा तो जो price charts खरेगा उसमें उसका profit आ जाएगा पर वो profit के अवल उसका होगा company का नहीं होगा तो सर क्यों ना हम cost पर ही transfer कर दें यह सब calculation करें क्यों फिर performance अम evaluate नहीं कर पाएंगे clear part B तो इसका मतलब transfer price क्या होई transfer price means the price which is to be placed for the goods and services which are transferred from one department to another within the same company clear part B जो एक department से दूसरे department में transfer होती है for example bicycle है तो bicycle chain bicycle chain अगर एक division से दूसरे division में transfer होती है जैसे amul company है तो milk एक department से दूसरे department में transfer होगा दूसरे department उस milk को लेकर दूसरे department उस milk को लेकर क्या करेगा butter बनाएंगे या फिर आगे जो अपना product हो butter बनाएंगे, curd बनाएंगे क्या यह बैटर है कि वो milk बजार से खरीदे और हम अपना product milk बजार में बेचे नहीं इंटर डिविजन ट्रांसफर ही बैटर होगा नॉर्मली राइट भी फैन बना रहे है तो एक department condenser बना रहे है तो वो condenser बना कर बजार में बेच सकता है पर दूसरे डिविजन को भी तो देगा ताकि वो condenser लेकर body parts बना कर product बना कर बजार में बेचे तो यहाँ problem क्या रही है कि जो division chain बना कर दे रहे हैं जो division milk बना कर दे रहे हैं जो division condenser बना कर दे रहे हैं वो कितना amount दूसरे department से charge करें उस amount को क्या बोलेंगे हम transfer price तो यह transfer कहलाता है ना की sale sale में क्या होता है title of goods transfer हो जाता है goods reaches in the hands of customer transfer में क्या होता है goods reaches, goods do not reaches in the hands of customer it is a change of location of goods within the business बस यह क्या होता है एक जगे से दूसरे जगे shift होता है title of goods transfer price में shift नहीं होता है तो इसलिए transfer price में profit department का तो कहते हैं बट company का नहीं कहते हैं जब goods sale होता है अब दूसरी बात आई transfer price समझ में आ गया जब एक department दूसरी department को भेजे और जो amount चार्ज करें उसे का नाम बोलते हैं हम transfer price क्यों calculate करते हैं ताकि उस department की performance ये value रिक्रस यहां तक समझे आगे इसको इतना लिखते हैं फिर आगे चलते हैं लिखे चलते हैं लेकिए transfer price transfer price means the price to be charged to be charged to be placed for goods and services which are transferred from one department to other department within the company अले वो amount वो price कौन से price जो goods and services पर place की जाती है चार्ज की जाती है कौन से goods and services पर जो की एक department से दूसरे department को transfer किये जाते हैं for example जैसे department one right department two right product है मान लो हादी product है मान लो fan इसमें component क्या कहेंगे हम condenser ये transfer होगा first department से कहां पर दूसरे में ये condenser को लेकर क्या करेंगे other parts बनाकर product बनाएंगे right और किसमे convert करेंगे उसको fan में तो इसकी transfer पर इसकी बात की जाएगी जैसे milk transfer होगा दूसरे इट्पार्मेंट में milk को crush करके क्या बनाएंगे वो हादी या फिर नहीं crush करके तो butter और processing करके milk को crush करेंगे तो क्या आएगा butter और butter milk butter और butter milk ये product होगा अनका butter milk by product होगा प्रोसेस करेंगे अगर crush नहीं प्रोसेस करेंगे तो क्या curd यह तो मितलब होगा हादी इसकी price क्या charge की जाए वो होगा bicycle chain ये transfer करेंगे ये bicycle chain लेकर plus frame हादी क्या बनाएंगे product bicycle तो basically यहाँ से हम ये समझ रहे है जो डिवीजन transfer करता है जो डिवीजन transfer करता है वो component कहलाता है ये component ये तो transfer करेंगे और इस डिवीजन को क्या नाम देंगे supply division और इसको नाम देंगे हम receiving supply division supply division हमेशा क्या चाहेगा जादा से जादा लेना और receiving क्या चाहेगा कम से कम देना तो दोनों में हमेशा conflict रहेगा ये चाहेगा जादा लेना ये चाहेगा कम तो ये हमेशा क्या रहेगा एक लड़ाई का मुद्दा जनी conflict रहेगा इसको solve कौन करेगा, resolve कौन करेगा या तो management पहले से ही या फिर management accounting for decision making या आपस में लड़ो नहीं, आपस के लाई से company को loss होगा ये रखो trans surprise जिसमें आपको भी फायदा आपको भी फायदा और हमें भी फायदा clear part भी, वो आपको समझाना है बासंद में आगी तो first point हम क्या कहेंगे ये तो हो गया transfer price, क्यों calculate करते हैं क्योंकि हमें हर department की performance evaluate करना, लिए objective the objective of transfer price is the objective of transfer price is objective of transfer price is to evaluate the performance of each department objective क्या है, हर department की performance को evaluate करना in terms of in terms of profit और profit कब जनरेट होगा एक नट, revenue minus cost कस्मर की बाद तो बाद में आ जाएगी न profit generated by revenue revenue minus cost this is the reason क्या हम cost पर ट्रास्फर नहीं करेंगा, तो performance evaluation को पाई की न, right, revenue means the amount to be charged by supply department revenue here means हाजी, the amount to be charged as transfer price by supply department कहां से, from कस्मर से नहीं receiving department supply department जो receiving department से transfer price कहे के लेता है, उसको क्या बोलेंगे हम revenue अभी तो profit आगा, अभी तो performance वेलिट होगी this is the objectivity clear about and नहीं समझ में आई बात क्यों नहीं आएगा, वो ही तो आएगा परानी consolidation इसका मदब नंग से क्या मतला बता है consolidation का consolidation means तो फिर मालिक तो एक ही हो गए मालिक तो एक ही हो गए, body तो एक, हाथ दो नहीं तो हुआ आप दो, सिंपल भाशा में नहीं समझ ले दिक्कत आती है टेक्निकल भाशा में मत समझा करों नहीं है नि हब क्या कहते हो वो वो ला, हवव अच्छा हवव बना देते, अन्ना चरी pressure create करते हैं जबकि होता नहीं बहुत सिंपल होती ही जी समझ ले, अब सिंपल दी बात समझो एक मिनट Reliance किसने शुरू करी थी दीरू बाई अमानी ने उसको सही प्लब, क्या वो बहुत अजुगेटिट थे कुछ भी नहीं थे बट knowledge सबसे ज़ादा थी सारे decision making उनको आते थी समझ ले बात नहीं सारी decision making, costing क्या, management, recording क्या, tax क्या, सब गुच उनको आता था बगार पड़े प्रस समझ ले हो, क्योंकि सब चीजे simplest है ऐसा खरदीन होई वारी बात है बात को सीधी तरह से नहीं समझना है कि ज़र फिर पढ़के क्या फायदा इसको ऐसा समझो जब बगैर पढ़े, आप common sense लगाकर इतना कर सकते हो तो पढ़कर कितना आगे जा सकते हो, ये बात नहीं कह सकते नहीं ये नहीं कहना हमेशा उसमे नेगेटिवटी डूणना क्याते बोलो बोलो, आप बोलो कि तब तो मैं भी कुछ बोलूँगा क्या करें बताओ ना कुछ तो बोलो, आप ऐसे नहीं नहीं, कोई लिमिट नहीं है स्काई लिमिट है नहीं, इतना क्या बोलू यार इसके आगे कहा जाओगे नहीं, हमेशा थौट कितना होना चाहिए कि अकाश में उड़ने के बराबर समझ रहे हो नहीं बहुत अब यह समझो कि एक जैसे काईट पतांग होती है उस कितर है उसको पता है कि लास्ट मैर आकर तो गिरना है बड़ एक बार तो अकाश को छूना है समझ गे नहीं हाँ काश बड़ वह इफकाश कर दो नहीं हो सकता है जी क्या करे हो बोलो बोलो चलो खेर अपने टॉपिक पर आओ पड़क जाते हैं चलो खेर में बात हाँ दे एक ऐसे समझो उसको न आचा एक कंपनी में दो डिपार्मेंट जो आपकी परवबनती हुआ ऐसे समझाता हूँ एक कंपनी में दो डिपार्मेंट अंडर दे सेम मैनेजमेंट हो गया या यहाँ इससे जो भी ट्रांस्वर होगा वो किलाएगा ट्रांस्वर टाइस अंडर दे या फिर एक कंपनी है इसको बोलते हैं ग्रूप इसमें डिफरेंट कंपनी जैसे रिलाइंस ग्रूप एक रिलाइंस कम्मिन्यूकेशन है एक रिलाइंस पैट्रो है एक रिलाइंस कैमिकल है तो यह सारे क्या हैं अलग अलग कंपनी है और उनका मालिक तो एक ही है तो आप कह सकते जैसे रिलाइंस है एक रिलाइंस पैट्रो एक रिलाइंस कम्मिन्यूकेशन एक रिलाइंस हांडी mutual fund banking तो यह different companies है but under the same management तो यहां भी मालब एक company दूधरी company को transfer करे तो वो भी क्या कराएगा basically transfer price बस मुना आगे चोगी इसका मतलब यह यह है कि हम एक हाथ दूधरे हाथ को दे रहा है है तो हमारे पास ही मालब हम अपनी एक pocket से निकाल कर दूधरी pocket में रख रहे है तो हमारे पास फिर क्यों कर रहे है सर हमें ऐसा price क्योंकि हमें हर pocket को individual assess करना है that is object बस मुना आगे इसलिए मालब हमे performance को evaluate करना है keeping each department as separate entity right ता कि उसको motivate कर सके ता कि उसमें incentive लगा सके ता कि उसकी performance evaluate कर सके तब ही तो हम assess कर पाएंगे तब ही हम generate कर पाएंगे तब को कि transfer price is different from sale transfer price is different from sale transfer price is different from sale price क्यों transfer price में क्या कहोगे title of goods title of goods no transfer और इसमें क्या होदा है transfer to customer right इसमें profit हाँ जी realized by department only but not by company इसमें profit क्या होता है realized by company यह दोनों का फरत है तेरपाट भी department का profit तो कहलाता है एक ने दूसरे को भेजा पड़ वो company का profit नहीं कहलाएगा company का profit कब कहलाएगा when the goods reaches in the hands of customer तब जो title transfer होगा तब इसलिए inter-divisional transfer को sale नहीं कहते है समझ में आगे बात बे हो गया है अब supply division हमेशा transfer price becomes revenue for supply division transfer price becomes revenue for किसके लिए supply division supply division कौन होता है who supply the goods and services transfer price becomes cost for receiving हादे supply क्या चाहेगा हमेशा ज्यादा से ज्यादा लेना और receiving क्या चाहेगा कम से कम देना तो इस दोनों में हमेशा क्या रहेगा conflict रहेगा विवाद रहेगा right supply division supply department would like to would like to charge higher price supply department would like to charge higher price for their goods and services supply department हमेशा क्या चाहेगा ज्यादा से ज्यादा पैसे लेना तभी तो performance बढ़ेगी हादे on the other hand हादे receiving department बताओ क्या चाहेगा would like to pay would like to pay low price low amount for such goods and services supply department कहेगा भी ज्यादा से ज्यादा है पैसे तो ता कि मेरी performance बढ़े revenue बढ़ेगी और receiving क्या चाहेगा कम से कम देना ता कि cost कम आए तो आगी profit बढ़े right तो conflict always exists between हाजे hence conflict always exist between these two department इसलिए सरह हमेशा लड़ाई का मुद्दा रहेगा अब हमारा purpose क्या है इस conflict को खतम करना कौन खतम करेगा या तो management या फिर management accountant right बे such conflict such conflict can be resolved को रहा तो नहीं कहा भी हो गया न such conflict can be resolved either by such conflict can be resolved either by management either by management or management accountant such conflict can be resolved यह conflict खतम कर सकते कैसे या तो management या management by fixing कैसे करेंगा सर वो या management accountant by fixing and appropriate by fixing and appropriate transfer price या अब आप आप एप्रोपेट का मतलब क्या है जो अप्रोपेट का मतलब क्या है जो supply वाला भी मान ले racing वाला भी मान ले और company का भी फाइदा रहे clear बाट बे हादी तो यहाँ पर हम बात करते हैं ऐसे transfer price इधर fixed by management board of directors इधर fixed by management accountant हादी management कहते हैं पहले सही था ज़ी सुनू first management क्या कहते हैं sir transfer price हमेशा किसके बराबर हो market price मतलब supply division को बोल दिया एक काम करो आप अपना product milk चान तो आप पसमें लड़ो नई क्या बोल रहा है supply division को भी आप बताओ अपना milk बजार में तो बेचोगे क्यों चाहते हो जादे से जादा आप छोड़ दो receiving को आप अपना milk क्या करोगे बजार में बेचोगे तो जितने पैसे बजार में बेच कर यहां से भाई यह नकरे दिखा रहा तो इससे मतलो क्या करोगे बजार से लोगे ना इससे जादा क्या करोगे तो जितने में बजार में मिल रहा है उतने दे दो उससे कम पर क्यों expect कर रहे हैं कि बाद समझ में आ गए तो इसला ट्रांसर प्राइस क्या fix कर दो मार्केट प्राइस वह लो समझ में आ गए क्लियर पाट बेच अब सर जब यह बात समझ में आ गई तो इसमें तो सारा concept रिक इसम्साल लडाई खतम फिर अम आगे क्यों बढ़े समझ रहे हो नहीं हर point में कोई ना कहीं loop पूलाता है fix तो कर दी market price बट बाद में दो मेने बाद तीन मेने बाद दज में बाद supply department आ गए management के पास क्यों सर आपने कहा था market price पर fix कर दो और आपकी performance ही से साबसे होगी बड़ सर यह तो receiving वाले हैं they are so manipulated सर यह demand हमसे product की तब ही करते हैं जब market में price सबसे least पर आ जाता है मार्केट प्राइस फ्लक्ष्वेट हो जाती है और जिस दिन जिस पॉइंट पर market price सबसे lowest category पर आता है यह सारा product सारा input हमसे demand कर देते हैं और आपर रख लेते हैं और हमें सस्ते में देना पर जाता है तो हमारी performance तो down हो गई या फिर receiving वाले कहते हैं कि सर हमारी requirement तभी create होती है जब market में price सबसे high होती है तो हमें जादा पैसे देने पड़ते हैं अब दोनों के अपने-अपने argument है clear party तो management कहते हैं तो आप यह कह रहे हैं कि lowest पर इबान करते हैं और यह कह रहे हैं हाई-स पर तो फिर conflict create हो गया ना क्यों या तो यह market price हमेशा क्या होती constant तो लगाई का मुद्धा खतम पर अगर market price क्या हो रही है fluctuate तो फिर management कहते है अच्छा रुको मुझे सोचने दो तो वह कहते है इच्छाल एक तरीका और है एक काम करते हैं जितनी हमारी cost है ना उस पर आप reasonable markup जोड़ दो उत्रे में भी जो लगाई खतम तो दूसरा method develop कर क्योंकि आपको ये भी समझना है जैसे text में ये section सर ये ये क्याता है ये तो बाद के बाता है आया क्यों क्या जूरूत पड़गी इसको लाने की वो समझना आपके लिए जरूरी है तो दो चीजे होती है law of objectivity and law of applicability तो असान होता है objectivity समझना है समझ गे तो हम क्या कहेंगे transfer price equals to cost plus markup कब वन वन हादी market price fluctuate cost here means cost here means total cost that is variable cost plus fixed cost sorry fixed cost avoidable be or unavoidable be cost का मुला है total cost ये भी धान रखना हमेशा markup या return markup बोल दे है या फिर इसको क्या बोल दे हम return ये हमेशा add होते है किसमें total cost राइब भी चलिए third ये सरफ यह अब याप लेखे लो इसको बाद में समझाएंगे जो किसमें और details है cost ratio method cost ratio method वो fixed cost दो टाइब क्यों होती है एक avoidable और एक unavoidable कौन से होंगी काम करें या ना करें आप प्रोडक्ट कम बनाओ या ज्यादा बनाओ वो तो हमारे इनकर होनी ही जैसे फैक्टरी का रेंट जैसे फैक्टरी का बभाई रुक तो जा मैं शुरू से लेता हूं हर चीज न वेट लिसन केरफुली जब मेरा फुल स्टॉप आजा है फिर दुबारा करना हूं इसको समझने से पहले इसको समझना जरूरी है हाजी अनवाइडेबल यानि काम करें या ना करें वो तो हमारे इनकर होगी हो जैसे फैक्टरी का रेंट डैप्रिशेशन मैनेजर सलिरी ये खर्चे तो हमारे इनकर हो नहीं आप प्रोड़क्शन कम करो या ज्यादा करो अब हमने प्रोड़क्ट बनाने के लिए एक सुप अप्रवाइजर को अपाइंड नहीं करूँगा तो वो सुपरवाइजर के सलिरी है तो फेक्स अब कब खर्च करूँगा जब मैं वो प्रोड़क्ट बनाऊंगा अधरवाइज मैं इंकर नहीं करूँगा तो यह कौन से हो गई एवॉइडेबल काम करोगे तो खर्चा एक मशीन है तो आप यह प्रोड़क्ट बाइसिकल चेन बनाऊगे तो आपको बैलेंसिंग मशीन किराय पर लेनी की जुरूद है खरीजना नहीं किराय पर लेना है आप चेन नहीं बनाऊगे तो मशीन किराय पर नहीं लोगे तो मशीन का किराया तभी तो जाएगा जब आ करोगे कौन सा करचा है avoid हो गया clear चलिए यह बात में discuss करेंगे cost station method अब आते हैं management अगर management अगर मना कर दें के हमारे यह method applicable नहीं हो पारे acceptable नहीं है फिर बारी आती है किसकी management accountant की तो management accountant वो fix करते है price जो supply division और receiving दोनों accept करें और कमने का profit become now हो यानि base किस पर हो relevant cost पर लिखे ट्रांस्वर price to be fixed by management accountant so that transfer price to be fixed by management accountant so that acceptable acceptable by supply division receiving division दोनों हां कर दे हां भी ठीक है हम सब कर रहे हैं तीसरी बात overall profit benefit of the company overall profit of the company would not be will not reduce बना ऐसा decision मत देना transfer price जिसे वह हमारा overall profit कम हो जाए overall profit हमारा कम नहीं होना चाहिए अब भी रुको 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 एक दम नहीं यही तो मेर है इसको तो बहुत दिरे दिरे elaborate करेंगे एक दम नहीं आएगा समझ नहीं बसा भी लिखो इसको मैं दिरे समझाता हूँ hence transfer price always equals to relevant cost transfer price equals to relevant cost क्या होते relevant cost relevant cost means लेगे कितना cost कैसे कहते हैं आप basically sir खर्चा खर्चा के वर वो नहीं होता जो जेव से जा रहा है खर्चा वो भी होता जो आने से रुकता है right क्या कहोगे cost to be incurred due to transfer sir transfer की वज़े से जो खर्चा होगा plus benefit to be lost due to transfer यह कहलाएगे रेलिवेल कोस्ट अब हमें यह समझना है हो गया हटा दू देखे अब ध्यान से बहुत ध्यान से समझना बिलकुछ सिंपल है जबकि एक कमपनी में दो डिपार्मेंट है ए और बी ए सप्लाई और बी रिसीवी यह सप्लाई डिविजन है और यह यह बाइसिकल चेन बनाकर बेचते हैं और यह बाइसिकल चेन लेकर फ्रेम बनाकर प्रोड़क्ट बना रहे हैं बाइसिकल चले हैं अब यह कहता है डिविजन ए कि टोटल कैपैसिटी 10,000 उनिट की है मतलब हम कितना बना सकते हैं बाइसिकल चेंड 10,000 पर मंथ पर पिरियड एक्स्टरनल सेल एक्स्टरनल सेल हम कर रहे हैं 8,000 इससे ज़्यादा नहीं है दिमांड आथ हजार से ज़्यादा नहीं इसका मतलब 2,000 अभी मेरे पास खाली कैपस्ट्री खाली बैठों मैं मेरे पास कैपस्ट्री कितनी है टोटल 10,000 की और बजार में मैं बेच रहा हूँ बाइसिकल चेन बनाकर कितनी इससे जादा कोई ख़लिने वाला नहीं स्पेर कैपस्ट्री इसका मतलब 2,000 सेलिंग प्राइज है 100 रुपे हम 100 रुपे में वो बाइसिकल चेन बनाकर बेच रहे हैं वेरिबल कॉस्ट है 70 रुपे फिक्स कॉस्ट एक लाग रुपे तो बेच्टी के लिए गर हम वैसे समझे हैं एक लाग रुपे की फिक्स कॉस्ट है साइलेंट है अनवाइडिबल है अलब यह तो रेंट है उजगे गए तो हो गई हो कहां राइट चलिए अब यह कहता है मुझे देतो बाइसिकल चेन ताकि हम फ्रेम बनाकर इसको प्रोड़क्ट में इनकी रिक्वार्मेंट है 2000 इनकी रिक्वार्मेंट कितनी है 2000 चेन इनको चाहिए चेन्ज मत करना भी यह सिचुशन को है क्योंकि हमें एजरी जब यह समझ रहा है कि अगला कुशन होगे सर्थ 2000 से जाता होगे तो क्या करोगे समझ रहे हो पहले इसको समझ ले हाजी हमारी रिक्वार्मेंट कितनी है 2000 चेन कि ताकि हम फ्रेम बनाकर और 2000 बाइसिकल वेचे बजार ठीक है यह कहते है अगर हम बजार से खरीदे बाइसिकल चेन तो हमें कितने की मिल जाएगी 100 रुपे में मर्किट वेली 100 रुपे है यह आप भी तो 100 रुपे में बेच रहे हो तो मैं भी तो 100 रुपे में खरीद सकता हूँ उसे इम कॉलिटी ए चाहता है तो मैंनेजमेंट तो फेल हो गए अब आपके पास आया मैंनेजमेंट अकाउंट है लेकिए वट शुद बी वट शुद बी दा ट्रांस्वर प्राइस वट शुद बी दा ट्रांस्वर प्राइस फॉर सच 2000 चेन अब ध्यांट से सुनना जरा प्रीज ठीक है बहुत ध्यांट से प्रीज वट शुद बी दा ट्रांस्वर प्राइस पॉर 2000 चेन यूनिट 2000 चेन अब सब से पहले कंपनी के हिसाब से सो चूगे यह हमारा क्या है लेफ हैंट और भी राइट हैंट वोई आरदा एंप्लॉईज ऑफ दा कंपनी बहुत समझे रहो हम कंपनी को सला देंगे कंपनी के पॉइंट अफिस कंपनी का प्रॉफिट कम ना हो यह तो आपस के लिए राई है इनको तो हम बहुत समझा दूँगा क्या पसे मजड़ो कंपनी का लॉफिट होगा कंपनी का लॉफिट तुम्हारा लॉफिट कंपनी नहीं बचेगी तुम कहा से बच होगे समझे कैसे हम मैनेजमेंट अकाउंटेंट क्या सोचेंगे पहले अपने इसाब से मैनेजमेंट अकाउंटेंट क्या कैलकुलेशन करेंगे दिमाग में के सार घर में बनाएंगे कितने कोस्ट आइगी 70 fix तो आनी आनी है fix कौन सी cost है हमारी unavoidable यह तो अगर मैं नहीं बनाऊंगा तो भी company की cost है जो base लेकर बाटी हुई है यह unavoidable इसको हम छोड़ देते हैं यह division को अगर हम कहें भै तू घर में बना तो कितने बनेगा 70 और अगर मैं यही बजार से खरीद हूँ तो कितने में मिलेगा 100 बे में राइट क्या सोच रहे मैंनेजमेंट रेकांट यह जो component घर में सक्कर में बन सकता है वापस की लडाई की वज़े से 100 में खरीद वाऊँ बलो जिसके लिए यह खाली बैठ है कोई चेंज मत करना दे कोई पहले से बता रहा हूँ किसार यह बताओ समझ में आगया यह थोड़ा से चेंज कर तो फिर बताओ नहीं अगले केस में समझाऊंगा बस समझ में आगे प्लीज दू नौट चेंज दा फैक्ट पहले से कहना हूँ कोई क्वैरी मत करना यह जो चेंज करें क्वैरी करना एज़ देस फैक्ट में कोई चेंज ना हो आप यूट अब क्या कहेंगे को तुम तो खाली बैठ हो तुम तो खाली क्यों बी कितने मांग रहा है और यह दोजार के लिखा लिए बैठ है इसका तो कोई मतलब ही नहीं न अरे आठजार बेचरी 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 में हम इसको डिस्कर्व थोड़ना कर रहे हैं कोई अगर आप बी को मना करोगे सरफ इस लिए कि मैं बजार में 100 में बेच रहा हूँ तो वो क्या करेगा मजबूरी में बजार से खरीदेगा बलब इसका तो मतलब ही हो जाएगा कि अगर ट्रांस्वर प्राइज गलत रखी जाए अगर ट्रांस्वर प्राइज गलत रखी जाए तो बी क्या करेगा बजार से ले लेगा यह समझ में आगे क्यों समझ में आगे कि विवजासन ना ले क्योंकि age इसके लिए खाली बैठा है और variable cost कम है और purchase cost ज्याद है decision क्या लेगा management accountant better to produce better to produce and transfer right decision क्या लेगा management accountant decision लेगा better to produce and transfer sir ऐसा करो कि बनाएं और transfer करें यह हमारा निंडिया होगा कि कुछ भी करो A को बना और B को भीज अब ऐसा थो ना मानेगा वो कोई वाप की बाद ऐसा थो ना मानेगा कोई dictatorship थोड़ना चल रही है तो आप ऐसा करो कि वाप की बाद मान ले right A B B और company का profit भी कम ना हो तो इसका लब हमें transfer price ऐसे रखनी चाहिए का कि B पजार से ना ले जिसमें company का फायदा है we should fix the transfer price fix the transfer price so that B receiving would not like to purchase from market यह बसन आगे ऐसा fix करो ताकि भी बजार से ना ले क्यों हो भई? क्योंकि बजार से लेगा तो company को खाटा हो जाएगा क्यों खाटा हो जागा? क्यों खाटा हो जागा? क्यों खाटा हो जागा? जो 70 रपे में मना रहे है वोई बैंगे में बजार से खरीदवा दे क्यों ट्रांसर प्राइस की वज़े से इतना समया आगे तो अब ऐसा रखो कि भी बजार से ना ले भी कब नहीं लेगा बजार से जब 100 से कम पर, 100 से कम पर मिलेगा तो अब बाता है भी को भी अपना फायदा सोचेगा? यह सो रपे में बजार में मिल रहे है तुम दे रहे हो 100 से कम, अब बाता है ट्रांसर प्राइस 100 से कम तो transfer price arbitrary नहीं होनी चाहिए arbitrary का मतलब कोई भी ऐसे रकम जो अपनी मन के साथ से रखतो नहीं कौन से होनी चाहिए based on based on relevant cost यानि जो खर्चा हो वो charge करो जो loss हो वो charge करो क्या कहेंगे एको अब एको क्या कहेंगे भाई तो बेव आप तो में क्यों नक्रे दिखा रहा है खाली तो बैठा है तो कम से कम कम से कम कितना charge कर ले clear about इस से कम नहीं आपको भेजने में क्या लाउसर हो मुझे बताओ ये क्या कहेगा सर मैं अगर बी को नहीं देता हो तो बजार में बेचता भाई कहां हमें तो समझनी आ रहा कहां बेचता बजार में बता do not change the fact पहले बता रहा हूँ हिलाना नहीं समझ गए कितने मांग रहा हो उतने के लिए आप खाली बैठे हो न नहीं तो क्यों रो रहे हो भाई क्यों आप ऐसा खह रहे हो कि बजार में बेचता कहां बेच लेता है वह वाले unit जो भी को देता clear about यही तो हम उसको समझा रहे हैं यही तो हम उसको समझा रहे हैं कि क्यों ऐसी बात कर रहे हैं आप तो उसके लिए खाली बैठे हो तो जब हम समझाएंगे तो उसको समझा जाएगी कि हम तो खाली बैठे हैं तो चलो ठीक है जो मिले वही बैठा रहे तो कम से कम कितने रुपे? 70 रुपे that is relevant cost that is relevant cost लेखे transfer price is based on relevant cost that is cost to be incurred चो खर्चा होगा due to transfer transfer की वज़े से कितना खर्चा होगा? 70 अच्छा प्लस benefit to be lost due to कितना? खाली तो बैठे हैं तो minimum transfer price कितने? 70 कम से कम 70 पर लोग से कम मत ले ला ये बाद सम्झा गे? अब ये तो minimum हो गई ये तो minimum हो गई अब management record क्या कहेंगे B को? भाई आप जादा से जादा कितने दे सकते हो? 100 पर दे सकते हो ना? क्योंकि आपको बजार में भी लेगा? तो maximum 100 रुपे maximum 100 रुपे maximum transfer price कितने? 100 तो transfer price में range हाँ जी कहां से? 70 to 100 अब आपस जड़ो आपस में हमने range में आके दे दी 70 रुपे में A को कुछ नहीं बचेगा 100 रुपे में B को कुछ नहीं बचेगा तो ठीक है आपस में देख लो ये यहाँ तक हमारा काम खत्म अब practically इसके बाद मेरा काम नहीं है management record कहेंगे क्या करेगा A B से negotiate करेगा ना तुमारी ना हमारी कहीं बीच में fix कर लेते हैं आदा फाइदा तुम ले लो आदा हम ले लेते हैं clear पार्ट भे तो बीच में कहीं भी आप fix कर लो वो उनका काम है आपका काम बस यहां था कहा सत्तर से कम नहीं सौ से जादा नहीं clear पार्ट भी तो इस इस अप्रोप्रेट transfer price बात समझ में पका कहा रह गया जगड़ा इससे ये लक्षम देखा बना तो दी ये लक्षम देखा बना तो दी अप जगड़ा कैसे रह गया उतना जगड़ा थो तो सौल समझे लिए जगड़े की जो रेखा है वो तो वोbuat तो फिक्स कर दी अब उसके बाद कहा जाएंगे पहले तो वो रेखा ही फिक्स नहीं थी पहले तो वो और वो लाई नहीं फिक्स नहीं थी आपस में मिडल होता है, आधा, तुम ले लो, आधा, हम ले लेते हैं तो विलाड़ाई खतम, पर आधे-धे के बाद काम आई, जब ये रेंज आई, अब ये नहीं है, वोई बंदर वाली बात की भई, आधा-धा, चलो भी, टुकड़े करो, टुकड़े करते-करते-करते सार कंपनी में दो डिविजन है, A और B, A की कैपैस्टी है, दस हजार, राइट, एक्स्टर्नल सेल, दो हजार, राइट, सैलिंग प्राइज, सो रुपे, वेरिबल कोस्ट, सत्तर, फिक्स कोस्ट, एक लाग, B की रिक्वार्मेंट है, दो हजार, ये परचेस कर सकता है, कितने में, सौर, एक पाइंट बस और जोड़ना है, क्या, A कहता है, देखो जर, ये मेरे पास स्पेस है, कितनी जगे का, दस हजार, इसमें मैं यहां तक आठ हजार बनाकर बजार में, बेच रहूं, स्पेर है, स्पेर, दो हजार, ठीक है, B को बनाकर दे देंगे, बिको बनाकर दे दे देंगे, बट रुको, ये कहता है, सर, मेरे पास एक और uelाटर्णेटिव है, अगर मैं B को बनाकर यहां पर ना दू, तो ये जगे मैं किराया भी दे सकता हूं, ये जगे मैं, कहीं और utilize कर सकता हूँ, खाली नहीं है, बिकार नहीं है, clear पाट भई, लेखें, A can utilize sorry, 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 sorry A can utilize spare capacity for sub lease at the rate 75,000 per month यह सब परमन्थ है, हाजी, एक क्या कहता है, जो spare के बस्ती है, कितनी 2000 वाली जगे, मैं किराएपे दे सकता हूँ, कितना किराएपे आएगा, इसात्तर हजार उपे किराएपे किराएपे आएगा, clear पाट भी, लेकिए, what should be, what should be, the transfer price for such 2000 unit, हाजी, हम management accountant, क्या सोचेंगे, company के लिए क्या फाइदे मन्द है, हादी, management accountant क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, management accountant कि देखो सर, अगर हम घर में बनाते हैं, कितना खर्चा आ रहे हैं, सत्तर, और अगर खरीद वाते हैं, तो सो, अगर हम घर में बनावाए, तो सत्तर पे खरीद वाएं, तो सो, खरीदने में कितना लॉस हो रहा है, खरीदने में, खरीदने में लॉस कितना हो रहा है, तीज रिपे का, 2000 इनिट पर, भोलो, खरीदे में 60,000 का लॉस है बट खरीद गे खरीज जगे को क्रावी दे दोगे कितना किराय आएगा benefit from release capacity कितना 75,000 क्या सोचने management content अगर हम बजार से खरीदें खरीद आएं तो 60,000 का लॉस है बट खाली जगे को किराय पर दे कर कितना कमा के दे देंगे तो net benefit 15,000 बाद समझ में आरेगे तो management के दिवाब में क्या है क्या सही निर्ड़ है पहार से खरीद वाना और एको कहीं बाई तू किराय पर दे दे यही तो तो decision क्या हुआ हाँ दी better to better to purchase और ए sublis पर दे अब कहेंगे तो ऐसा थो ना मानेंगे कोई एको बनेंगे तो क्राइब दे भी को बनेंगे खरीदे कोई नी मानेगा तो transfer price ऐसा रखो कि यह बात अपने आप लग जाए समझरे बात को transfer price automatically controlled decision यहीं ट्रांसवर प्राइज ऐसा रखो overall profit company का कम ना हो आरी बात समझ में तो transfer price कैसी रखोगे आप यह बताओ जड़ा कैसी रखोगे ताकि B क्या चाहते हो A से ले बजार से ले यहीं चाहते हो भोलो यहां तक समझ मा रहा है ऐसा रखोगे ताकि B बजार से ले B would B would like to purchase ऐसा रखोगे आप transfer price ऐसा रखोगे ताकि B बजार से ले और हम क्राइपर दे कहीं तो चाहते हैं क्या करोगे ताकि B बजार से ले arbitrary नहीं अपनी इच्छा से नहीं यह ऐसा कर दो सा ठीक आपके दिमाग में क्या रहा है 100 से जादा अब जादा कर तो मतलब अपनी जादा स्काई लेवल हो गया जादा कर तो कोई limit नहीं हुई न transfer price should not be arbitrary should be based on relevant cost क्या होती relevant cost cost to be incurred due to transfer transfer की वजहे से कितना खर्चा होगा बताओ 70 plus transfer की वजहे से कितना नुक्सान होगा benefit to be lost due to transfer transfer क्या कोगे अगर transfer करें अगर transfer करें तो यह जगे किराय पर नहीं दे पाओगे अगर मैं transfer करूँ तो यहाँ पर मैं किराय पर नहीं दे पाओगा तो किराया नहीं आएगा ना आना जाना ही तो होता है कितना किराय को नुक्सान होगा 75,000 कितने यूनिट पर कितना तो भाई मुझे तो कम से कम कितने में पढ़ रहा है वो 107 रपे 50 पैसे में पढ़ रहा है ये ट्रांसर रप्लाइज होगी भी क्या कहेगा इसको अपने पादे रखो वहाई अच्छा लग रहा है हम तो सौर्बे में बजार से ले लेंगे और हम भी तो यही चाते हैं बस समझ में बलो तो कि कोई टेकनिकल पार थो ना पढ़ रहे है सिंपल कॉमस हैं चे तो कर रहे है यह ना करें यह करें इसमें फायदा होगा जिसमें फायदा वही कायदा यही कॉस्टिंग है यही सिंपल कॉमसेंस है बलो आई समझ में या नहीं आटिमेटी है कुछ नहीं हर टॉपिक को लिंक करते जाना है समझ में आदि सब लिंके जब बन जाएगी तो आपको लगए गर पूरी कौस्टिंग है कुछ नहीं गुमा फिराकर एक बात कहते हैं है यह नहीं है तो यह कह पांकि को लिंक करोगे बलो बात समय आगे तो क्या कहना चाहते हैं हम यहाँ पर कि सर एक सो साथ पर पजास पर से ट्रांफर पर रखोगे यह रैलिमेंट कॉस्ट है इसमें भी क्या करेगा बिजास लेगा वोई हम चाहते हैं बलो क्लीर पाट ले को डाउट समस्या परिशानी बिल्कुल चलिए और नमबर थार्ड केस नमबर थार्ड तो कुछ भी लिख लो यार हाँ दे एक कंपनी में डिपार्मेंट ए डिपार्मेंट बी ए डिपार्मेंट की टोटल कैपस्टी दस अजार की है एक्स्टर्नल सेल एक्स्टर्नल सेल कितने ही दस अजार समझेंगे इट मेंज कोई स्पेर कैपस्टी नहीं है खाली नहीं है इसलिए गाता कि तब चेंज मत करो न अब वहाँ चेंज करते हैं तो मैं यहां नहीं समझा पाता है कि सारे एक ही जिमें मिक्स हो जाते हैं समना कि हर एक को क्या करोगे भाई एक के करके आजा नहीं हाँ सारे एक साथ आ जाएंगे तो और सारी एड़्जस्मेंट एक साथ करोगे तो इस बात समझ में आगी आपको सैलिंग प्राइस सौर रपे वेरिबल कॉस्ट सतर फेक कॉस्ट एक लाग बी की रिक्वार्मेंट है अब तो कुछ भी ने लो दो हजार यह कर रहा है मैं बजार से खरी सकता हूं क्या ट्रांसवर प्राइस होनी चाहिए लेगे वाट शुट बी वाट शुट बी दे ट्रांसवर प्राइस क्या कोगे आप बता हो जा रहा बलो ट्रांसवर प्राइस क्या रखोगे हाल नी बलो 100 रुपे कैसे अगर ए बी को देगा अगर ए बी को देगा तो वो युनिट बजार में नहीं बेच पाएगा अगर ए बी को देगा तो बजार में नहीं बेच पाएगा और बजार में बेच कर 30 का कॉंट्रिबिशन आ रहा था बजार में बेचकर 30 का contribution आ रहा था जान दो सुनना बजार में बेचकर मैं कितने कमा के दे रहा था कंपनी को 30 रुपे हाँ 70 रुपे मैं बना रहे हैं अगर ये 100 रुपे में खरीदेगा तो भी तो कंपनी का लॉस कितने रहा 30 का तो वही लॉस है बी के फ्रू जो मैं कमा के दे रहा हूँ समझ रहे हो दुबारा ए कंपनी को बजार में बेचकर कितना कमा के देगा 30 अगर ए बजार में बेचेगा तो और बी बजार से खरीदेगा तो कितना एक्सा बड़न 30 रुपे तो बी 30 रुपे का लॉस देगा ए 30 रुपे का साइदा बात तो एकी बराबर ही है इसका मतलब कम से कम ट्रांसर प्रैस क्या होनी चाहिए relevant cost क्या कहोगे cost to be incurred due to transfer कितना 70 plus contribution benefit to be lost due to transfer transfer की वजह से यानि by non selling to the market आजे कितना 30 इसका मतलब appropriate transfer price कितनी के लाई 100 इस और पैसे कम नहीं लेना चाहेगा क्यों कितने में बजार में बेच लेगा समझ रहे हो 200 से जादा नहीं देना चाहेगा क्यों इतने में बजार से ले लेगा appropriate price solve लेखे a would not like to charge a would not like to charge a would not like to charge any amount a would not like to charge any amount less than 100 भाई क्यों 100 से कम क्यों नहीं लेना चाहेगा इतने में तो बजार में बेग जाएगा सर पहले वाले केसमे ये बात क्यों नहीं कही दी खाली बैटा था मन नहीं बेच पारा था a would not like to charge any amount less than 100 because a can realize 100 rupees because a can realize 100 rupees a can realize 100 rupees by selling to the market आगे next line b क्या कहेगा 100 से जादा क्यों दूँ इतने में तो बजार में बिल रहा है b would not like to pay b would not like to pay any amount b would not like to pay any amount more than 100 b would not like to pay any amount more than 100 b 100 से जादा नहीं देना चाहेगा because b can purchase because b can purchase from market at rupees 100 क्या ले कहेए b 100 से जादा नहीं देना चाहेगा क्यों 100 बजार में बिल जाएगा hence appropriate transfer price would be 100 appropriate transfer price would be 100 हाजी तो crux इन दोनों में तीनों में क्या बना लेके crux के तोर पर अगरम बात करें क्या बना transfer price क्या होगी relevant cost right मतलब और simplest variable cost transfer price बराबर variable cost काब इफ supply department has sufficient समझ गए मतलब जितना उसको चाही उतना बना सके न sufficient spare capacity right transfer price equals to क्या कहोगे normal selling price यहनी variable cost plus contribution lost कब if हादी no spare capacity exist in supply बाई दोनों को एक ही भाशन में बोलना क्या कह सकते हो transfer price always become equals to relevant cost बाई ना समझ में आ गया transfer price हादी इसके बेस पर आब आब आके question start करते हैं ते question number six there are 126 देखी क्या कहते है 126 देखी एक कंपनी हैस तो डिवीजन डिवीजन A प्रोडूजीज ए प्रोडुक्ट विचीज यूज़ बाई डिवीजन B इन बेकिंग दा फाइनल प्रोडुक्ट ए जैसे बाईसिकल चेन बना रहे है बी उसको लेकर फ्रेम में लेकर प्रोडुक्ट बना कर बेच रहे A हैस कैबस्टी 3000 यूनिट A के पास कैबस्टी कितनी है 3000 की and the whole quantity can be transferred to B और सारी B को transfer किया जा सकता है can be transferred the transfer price for such component would be transfer price 250 होगी जो A चाहता है B से charge करना B however can purchase from outside market कितने में B कहता है कि मैं बजार से खरीद सकता हूँ कितने में 220 और final product बिकेगा 500 में क्या कहना चाहते हैं हाँ पर A 250 रबे में चाहता है B से लेना और B क्या कहा रहा है नहीं मैं तो 220 में बजार से ले सकता हूँ variable cost A कि रे कितनी है एक सो 80 fixed cost question silent है तो हमेशा unavoidable factory current manager salary variable cost of B in manufacturing the final product by using the component 180 मतलब B उसको लेकर value added करेगा और कितना खर्चाहेगा 160 excluding the component मतलब B लेकर 160 रबे खर्च करके उसको 500 रुपे में बेचेगा B ए से लेगा bicycle chain frame बनाएगा frame की cost कितनी है 180 और उसको बेचे का bicycle बनाकर 500 रुपे में चली present statement indicating the position of each division and the company as a whole चली what transfer price would you fix for the component each of the following three circumstances पहला if there are no alternative use for A मतलब A अगर ये कहे कि मैं B को ना दूँ तो मैं कहीं और अपनी facility को इसमाल नहीं कर सकता खाली बैठे रहेंगे will the company benefit क्या company को लाव होगा अगर B बजार से खरीदे कितने में 220 रुपे पता दो जवाब देने क्या company को फाइदा होगा अगर B बजार से खरीदे हम पहले ऐसे समझ लेते हैं बजार बेसिक डेटा क्या करने चारे है हाँ जी A division B A के पास जितनी भी capacity है वो सारी B को transfer की जा सकती है एक ही capacity कितनी है तीने जार हाँ दी variable cost 180 रुपे हम बजार में कितने में बेच रहे हैं नहीं हम अभी हम बजार में नहीं बेच रहे हैं टीक है transfer price कितनी चाहते हैं हम चाहते हैं 250 पाइच B की requirement भी कितनी है तीने जार चलिए fix cost जो भी है वो sunk होगी मतलब खर्च करें मतलब काम करें ना करें वो तो खर्च होगी B लेकर A से अपनी value added करके हाँ जी अपनी value कितनी add करेगा वो 180 और फिर उसको बेचेगा कितने में 500 ये कहा रहा है बजार से मैं खरीद सकता हूँ कितने में 220 पे में ये दोनो A चाहर है 220 में B कहा रहा है कि मैं बजार से खरीद सकता हूँ 220 अब क्या बताना है आपको कितने में transfer करें और क्या B बजार से ले तो फायदा होगा या नहीं ये बताने बिल्दा company benefit अगर B बजार से पर्चेश करता है 220 फे में बताऊ सब से पहले अगर B बजार से ले 220 में तो कम्पनी को फायदा होगा बोलिए नहीं होगा क्यों क्योंकि अगर A B को ना दे तो खानी बैठेगा और spare capacity A का मतलब variable cost कितनी हमारी 180 बना रहे हैं वही B कितने में खरीदे बजार से तो हमें company के लिए loss होगा बोलो समझा आगे और fix cost क्या यह तो हमारी इनकर चाहे A B को transfer करे या ना करे समझा की बात भी तो आप कोगे the company will not be in a benefit position if we purchase from outside क्यों because purchase cost is higher than the variable cost समझा की बात ट्रांफर प्रेस क्या रखोगे ताकि भी बजार से ना ले आर्बी ट्रेरी नहीं that should be based on relevant cost क्या होती है relevant cost जो खर्चा हो plus benefit to be lost तो खर्चा कितना होगा 180 benefit lost खाली बैठें तो कम से कम 180 ज्यादे से ज्यादा 220 क्योंकि 220 में आपको बजार से मिल रहा है के लिए बात भी लिखिए आंच यह की पूछा था विल दा कंपनी benefit आपको ओगे company will not be the company will not be in a benefit position company will not be in benefit position लाब नहीं होगा if department B if department B purchases the component if department B purchases the component from outside market अगर department B बजार से खरीता है तो कम ली गुलाब नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि जो component हम बना रहे हैं कितने में और वही बजार से 220 में खरीता है और यह फिर कोई काम नहीं कर पाए because purchase cost 220 is higher than purchase cost 220 is higher than variable cost purchase cost 220 is higher than variable cost बेर्किट में 180 further बजार से खरीतोगे तो 40 रुपे का loss होगा और यह loss A कहीं utilize recover नहीं कर पाएगा further A has हाँ अगर A के पास ऐसा alternative होता कि वो 40 रुपे का loss cover कर वा लेता है A अपनी जगे को किराए पर देखा तो फिर हम कहते हैं further we can say A has no alternative A has no alternative to utilize A has no alternative to utilize its spare capacity A has no alternative to utilize its spare capacity यह के पास कोई alternative नहीं है कि वो अपनी capacity को utilize कर पाए अब इसे में हर पार्ट से link करता हूँ क्या पूछ रहा वो transfer price statement of transfer price क्या होगी statement of transfer price बता न बलो cost to be incurred due to transfer बता हूँ transfer की वज़े से कितना खर्चा होगा 180 रुपे plus benefit to be lost कितना क्योंकि spare care best यह minimum transfer price क्या आगई minimum transfer price कितने हो गई कम से कम 180 रुपे में देंगे बट ज़्यादा से ज़्यादा क्योंकि 220 से ज़्यादा हमें नहीं देगा तो आपको transfer price मे range from 180 to 220 अब यह उनका काम है बीच में कहीं पर भी वो fix कर लेंगे 180 से कम पर ए राजी नहीं होगा 220 से ज़्यादा पर बीच में कहीं पर भी fix कर लेंगे दोनो मलब नोशनल होता है 20 के लिए तो अगर उप कहें मलब जैसे हम मालो 200 रुपे fix कर दे तो आदा प्रॉफिट यह ले लेगा अधा यह ले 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 चली थर्ड पॉइंट बताओ अड़ी थर्ड इफ इंटर्नल फैसिलिटीज ओफ A are not otherwise मतलब क्या कहना चाहरे है हाँ जी जो A की फैसिलिटीज है वो अन्य था बेकार नहीं है अल्टरनेट यूज ओफैसिलिटीज बिल गीव एन्वल कैश ओपरेटिंग सेविंग ओफ 2,2 A मतलब अगर A, B को ना दे तो क्या करेगा हाँ जी हर साल 2,0,00 रुपे कमा लेगा कैसे कुछ और काम करके क्या कह रहा वो अल्टरनेट यूज ओफ फैसिलिटीज यानि रूम जहां पर वो कंपोनेट बना रहे है उस फैसिलिटीज का दूसरा यूज है जो आपको हर साल कितने पैसे देगा 2,0,00 रुपे अब बताओ क्या B बजार से खरीदे आप बताएगे चल्दे हाँ जी A अगर B को ना दे A अगर B को ना दे तो अपनी जगे को यूटिलाइज कर लेगा और कितने कमाएगा 2,00,00 रुपे बलो क्या फायदा है बलो भई अरे सिंपल सी बात है पहले Decision वेगिंग कंपनी के इसाब से घर में बना रहे है 180 रुपे में बहुँ ये फेक्स कॉस्त बेकार है हमारी वो तो हमारी इनकर हो नहीं है हाँ जी अगर बजार से खरीदेंगे तो 220 अच्छा एक मिनदा सर ये ट्रांसर प्राइज दे रखी है जो कोशन में ट्रांसर प्राइज दी हो कि A चाहता है उसका हमारे लिए कोई मतलब क्यों नहीं है ये उसकी जो रिक्वार्मेंट है वो उसकी पूरी नहीं होगी ये तो हमसे क्यों बूचे हो चलो क्या तो इसका कोई मतलब नहीं है अब जो कमपोनेंट 180 रुपे में बना रहे है वो कितने में बजार से खरीज सकते है तो अगर B को बोले कि तुम बजार से खरीद लो तो कितने का लॉस होगा 40 रुपे का कितने यूनिट पर यानि एक लाख 20,000 रुपे का नुक्सान होगा अगर B को बोले तुम बजार से खरीद लो कितने का नुक्सान होगा एक लाग बीस अरप पहले बहले पाट पे तो ठीक ता हम नुक्सान क्यों करे खाली बैठेगा पर अब ए उस खाली जगे को दो लाग रुपे में कनवर्ड कर सकता है तो एक लाग बीस अरपे का लॉस उठाकर दो लाग रुपे कमाना समझधा रही है असी ज़र पे कमाएंगी हैंडी नहीं समझ में आई तुबार हो हम भी भी तो समझा अब हम कन्फियूस हो गई नहीं नहीं समझो ना और कैसा दो ना कि इसको हाँ कर देंगे और आगे चलेंगे बो दो लाग रुपे हाँ कौन सी कौस्ट आ रही है किस में आ रही है क्या काम करेंगे अंदर बहुँ डिटेल में जाओ ना उसकी ऐसा हमने थौट क्यों बनाया मैं तो वो बता रहां जा रहा हूं बो दया हो, नहीं, operating, saving, cash, annual cash, saving, इसका मतलब भी यह क्या होता है, net, यह भी last, last question आया, तो उसमें भी बता है, तो cash, saving, का मतलब होता है, net saving, जो खर्चा अगर कुछ होगा भी, तो इसमें minus हो चुगा होगा, के लो clear about me, और वैसे practical के हैं तो किराइबे दे रहा होगा तीक है तो उसमें तो कोई खर्चा अब भी तो निकालेंगे अब भी निकालेंगे हाजी तो क्या को होगे चालीस रुपे का लॉस है कितना इनिट पर एक लाग बीस अजार रुपे का लॉस उठाकर दो लाग रुपे कमाना फाइदे मन्द है कितने रुपे का नेट फाइदा असी जार रुपे कर तो इसका अमलब ऐसा रखो ट्रांसफर प्राइज की भी बजार से ले और हम अपनी जागे को यूटिलाइज करें अब ऐसा तो मानेगा नहीं तो क्या रखोगे ट्रांसफर प्राइज बेस अन रेलिविंट कॉस्ट ये नहीं कहोगे तुम 220 में खरीद रो 220 रुपे आर्बिटरी नहीं ना बेस डॉल जैलिविंट कॉस्ट मतलब हम क्या कहेंगे जस्टिवाई हम ऐसा रखेंगे कि आप बजार से लो पर उसका एक कारण बताएंगे कॉस्ट कितने आ रही है मेरी 180 अगर आपको दे रहे हैं अगर हम आपको दे रहे हैं तो कितने का नुक्सा और यहीं से जा रहा है और दो लाकर प्याने से रुखेगा ट्रांसफर की वज़े से यही तो तो इसका लब में आपको ट्रांसफर इससे कम पर नहीं करना चाहूंगा तो भी क्या कहँगा मैं भी लेना नहीं चाहूंगा 220 में बजार से मिल रहे हैं हम भी यही चाहते हैं और कंपनी भी यही फार्दे मन तो क्या होगी भी अगर ले 220 में से तो कंपनी को लॉस होगा बोलो सब्सक्राइब और ट्रांस्टर प्रेस क्या होनी चाहिए 246.6 बिल्कुल क्लियर कोई समस्या है पूछो बिल्कुल चलिए लिखे हादी पहले बनाओगे इसमें स्टेट्मेंट आफ गम्पैरिटिव कोस्ट वैरिबल कोस्ट घर में कितने में पढ़ रहा वो वन 80 में परचेस करें तो कितने में 220 लॉस आन परचेस बजार से खरीने में कितना लॉस है 40 रुपे का तीन जार इनिट पर ना तीन जारी तो हैं बट ऐसा करके एक खाली कर लेगा अपनी जगे और इसको किराय पर देजेगा कहीं कि यूटिलाइस करेगा बेनिफिट फ्राम रिलीस्ट कैपैसिटी कितने कमाएगा दो लाग तो एक लाग बीस जार रुपे का लॉस उठाकर मतलब 40 रुपे मेहंगा खरीदवाकर एको फ्री कर लो इतना फाइदा होगा कि लॉस कबर हो जाएगा और नेट फाइदा कितने का हाँ दे बैटर टू पर्चेश बैटर टू पर्चेश मेंस आप को क्या पूछ रहता है हाँ दे शुट बी पर्चेश दा कमपनेंट फ्राम आउटसाइट आजे लिखे in this situation in this situation we should purchase in this situation we should purchase the component from outside market we should purchase the component from outside market क्यों सर एक बत बताओ बजार से क्यों खुरी दे सर चालीस रुपे महंगा है चालीस रुपे महंगा है क्यों हाँ कह रहे हो क्योंकि महंगा होने के बावजूद अपनी जगे खाली गर लेगा और उसको इतने रुपे कमा के दे देगा कि लौस कवर हो जाए लेखे क्या लिखा है बीशुड परचेस अ कॉम्पोनेंट फ्राम आउटसाइड मर्केट बिकॉज नहीं सरी असली को अल्दो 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 हाना की परचेस कोस्ट अल्दो परचेस कोस्ट बिकम्स higher than the variable cost अल्दो की परचेस कोस्ट जादा है किस से variable cost अल्दो परचेस कोस्ट बिकम्स higher than the variable cost resulting loss of resulting loss of 40 रुपीस on 3000 unit हानकी loss है बजार से खरीद नहीं है right but however however such loss पहले बाले में ये loss रिकवर नहीं हो रहा था खाली बैठे थे इसले मना किया था however such loss can be recovered such loss can be recovered from utilizing such loss can be recovered from utilizing spare capacity of your release capacity of a department such loss can be recovered from spare या release capacity of a department ये loss recover हो सकता है कैसे जो एकी spare capacity है उसको utilize करके and sorry या से नहीं को which will provide which will provide 2 लाइक रुपीस which will provide 2 लाइक रुपीस additional cash flow resulting resulting कितने का लाइस था एक बीस और profit हो गया 2 लाइक तो net resulting net benefit 80,000 for the company resulting net benefit 80,000 for the company hence we should purchase from market चले transfer price भी बता नहीं है बताओ transfer price क्या कहोगे तो इतना रखोगे transfer price की भी बजार से ले इतना रखोगे transfer price की भी बजार से ले क्या कहोगे cost to be incurred cost to be incurred due to कितना एक साज से रखोगे plus benefit to be lost due to transfer transfer की वज़े से कितना loss होगा अगर transfer करोगे तो आप 2,000,000 बेकि जो income है वो generate नहीं कर पाओगे कितने यूनिट पर है तीन जार यूनिट पर है तो इसका लो कम से कम आप इतने तो चाहते हो ताकि आपकी कमाई जो लूजरी वहां से कवर हो जाए इतने में भी बजार से ले लेगा बोलो भी समझ मागया कोई समस्य है तो प्लीज पूछ लो एक बार दुबारा बोलोगे जान से जोना भी प्लीज दुबारा शुरू से दुबारा और खोलो कापी जड़े एक बार दुबारा ऐसे नहीं होगा काम वर्ड टू वर्ड चाहिए एक आप क्या करते हो एक कंपनी ने कार बनाई चार पईये लगाई चल रही है सर ये चल कैसे रही है इसका एक हटाओ और चलाओ फिर मानूँगा मेरी बात समझ रहे हो नहीं मैं एक कॉंसर्ट देता हूँ यहां से लेकर यहां तक एक लाइन ऐसे ऐसे लिख कर आप क्या करते हो ये हटा दिया मेरी मर्जी सर आप बात समझ रहे हो जो दुमाग में आया बस ये और ये आप इसको फॉलो करें सर भाई हटा क्यों रहे हो अब इनके बात सब कॉंट्रेक्टिंग में कहा था अगर हमारे पास ये बोड़े इंटर्नल फैसलिटीज है नहीं कहा था ये मैंने थोड़ा से बताओ क्या कहा था बलो लिखा बस अबने या नहीं मैंने लिखा होगा 100% ये जरूर लिखा होगा देखो है ना 100% अल लिखा आये था ना और थोड़ा रुका भी होगा महां पर नहीं मतलब अगर मेरे पास चार प्रोड़क्ट हैं पांच हैं और सभी प्रोड़क्ट की कैपस्टी के लिए 100% रिसोर्स अविलेबल हैं तो मैनेजमेंड हमसे नहीं पूछेंगे कि मैं बजार से खरीदू प्रोड़क्ट क्या प्रोड़क्ट दो बाते हैं एक तो प्रोड़क्ट की बात आई और 100% रिसोर्स सब के लिए अविलेबल हो तो यहां दोनों बाते नहीं लग रही ना तो यहां प्रोड़क्ट का डिसीजन है किसका है कंपोनेंट का कई एक्जांबल देते हैं हमुल कंपोनी है किसका डिसीजन है बटर का मिल्क का डिसीजन है बाइसिकल में किसका डिसीजन है चेन का बाइसिकल का नहीं है फैन में किसका डिस्जन ले रहे हैं फैन का नहीं कंडेंसर का क्या लिखाता जब एक डिवीजन अपना आउटपुट दूसरे को ट्रासफर करें तो उस पर बात कर रहे हैं न तो ना तो मेरा डिस्जन किसका है प्रोड़क्ट का और नहीं ये बात करें कि 100% रिसोर्स हैं तो ये किसका डिस जाना है मेक और भाई आगे बस वने चलिए हाजी फॉर्थ पड़ो बताए क्या कहता है फॉर्थ if there are no alternative use for production facilities of A मतलब A अपनी जगे को कहीं और utilize नहीं कर पाएगा कोई है नहीं use and selling price for component in outside market drop by 50 राइट बे क्या भी खरीदे चलिए बताओ 50 रुबे कम हो गई selling price हाजी बता ना 50 रुबे किसकी बात कर रहा है कौन से ये price हैं बताओ कहां पर कौन सी एक डेक ज़रा एक सो सी धाई सो दो सो बीस पांच सो ये price हैं सारी एक निट प्लीज पचास रुबे कम हो गई किसकी बात कर रहा है एक निट प्लीज पांच सो की कैसे समझ में आयो हमेश समझाओ किसकी product पड़ो ज़रा and the selling price for सर मैं इन अग्जाम में इसको काट दूँगा और लिख दूँगा product मैं भी तो कुछ innovation करूँगा उसमें ऐसा थोड़ना कि जो वह लिखेगा उसी को पड़ूँगा ऐसा थोड़ना होता है सर कुछ कोशन हम भी तो बनाएंगे सारे वोई बनाएगा नहीं समझे बात को समझ रहे हो या नहीं हम हमारी पड़ने की speed को तेज होती है क्यों paper खतम करके घर पे जाना है फटाफट भाई धीरे पड़ो धीरे पड़ो धीरे पड़ो नहीं समझ मैं आएगा कुछ भी कर लो भाई धर समझ ले पेज बात में पड़ट लिओ तो अब भी आये तो अब तो सुन ले आगया तो अब प्लीस reading skills develop करो नहीं तो कुछ नहीं होगा समझ के बात हाँ जी क्या कहना चारा है ध्यान से पड़ो read carefully and the selling price for the component जहाँ इस दी का मतलब that होता है now उस component component का मतलब input प्रोड़क्त के बाद नहीं कर रहा उस component की outside market यानि कई बार कह रहा है वो बजार बाहर वाली market प्रोड़क्त में अपनी domestic market में बेचता हूँ और component कहां से खरीता हूँ इसका भी logic है कि अगर कोई company है प्रोड़क्त बना रही है तो input से मार्किट से खरीते नहीं है उससे क्या होगा customer को लगेगा कि यह तो बजार से खरीत कर और कुछ थोड़े से value अडिट करके बेच रहे है तो हम हमेशा input कहां से खरीते हैं बाहर से दा कि हमारे local customer को इस बात की जानकारी ना हो समझ गें तो हमेशा लिखा होता है outside market तो input के बाद आती है राइट चली तो क्या कर रहा है component यानि जो 180 रिपे हमारी cost है जो बी कितने में खरीद रहा है बजार से 220 इसकी price जो बेचने वाला है उसने कम कर दी कितने में 50 रिपे कम कितने ही बन से यह कह रहा है बोलो सब्सक्राइब यह नहीं कह रहा है 500 500 कहता कब जब final product सब्सक्राइब तो अब बजार में मुझे कितने में मिलेगा बी कह रहा है 170 में अब क्या situation बनी मेरे पास ए कह रहा है कि मैं बना सकता हूँ कितने में और बी कह रहा है कि मैं बजार से खरी सकता हूँ 170 ए कह रहा है कि मैं खाली बैठूंगा तो भी क्या कह रहा है भाई तो खाली बैठ अच्छा लगता है नहीं क्यों जो 180 में बना रहा है वो मैं 130 में बजार से खरी सकता हूँ company का फाइदा है बोलो इसका मदा we should purchase the component from outside market because purchase cost is less than the variable cost बले ये कुछ काम करे या ना करे कुछ समस्य है doubt है परिशानी है शक है तो please बूच लो बले ये please ठीक है बलो हाँ हाँ ठीक है बिलकुल सुनो जान जो जबरा एक ही जो fix cost है वो कितनी है हमारी दा सजार सबसे पहली बात अगर कोशन में fix cost लिखी है तो हमेशा अनवाइडिबल अवाइडिबल होगी तो वो हमेशा बताएगा कि सर टैंपरेरियर सुपरवाइजर के सेलरी है मशीन का रेंट है तो अवाइडिबल तो नहीं कह रहा है silent है तो इसका मतलब क्या है unavoidable what does it mean सर थोड़ा explain करते है इसका मतलब है company में पूरी जगे का रेंट है यह बेस लेकर A और B में मैंने क्या करा बाट दिया और एक है इससे में कितना रहा है 10,000 तो इसका मतलब अगर मैं A में काम करूं या ना करूं काम करूं जादा करूं totality में factory का rent तो मुझे उतना ही देना है, totality में manager को पैसे तो मुझे उतना ही देना है, total जो मेरे machinery है उसका depreciation तो उतना ही आएगा, जो बिजली का meter लगावा है उसका rent तो उतना ही यह सब वो खर्चे है that is called 10,000 तो इसलिए हम क्या करें 10,000 को हमारे decision को यह fact नहीं करें, uneffected र बासन में आगे भी, clear part, चले फटा फटा फटे को, और को doubt है तो please पूछा के चले, लेगे if selling price for the component, if selling price for the component in outside market, drop by 50, that is purchase cost of the component, that is इसका मेनी लिखना न, purchase cost of the component comes to 220 minus 50, purchase cost of the component comes to 220 minus 50, 170, which is less than the variable cost of, which is less than the variable cost of manufacturing the component in house, which is less than the variable cost of component, variable cost of manufacturing the component in house, which is less than than the variable cost of manufacturing the component in house, resulting, we should purchase, we should purchase the component from outside market. बहले, ए खाली बैठा रहे, ए रिस्पेक्टिव आप दा फेक्ट, ए रिस्पेक्टिव आप दा फेक्ट, इस बात से हमें कोई फरख नहीं पढ़ता कि ए खाली बैठा रहे, यूकि फाइदा है न, ए एतस。 आपटीव आपिईवित अरिस्पेक्टिव आप दा आपिए आपिव आपिए, ए ए, कि मूश्टिंएवध पिणु द फिस्पेक्टिव आपिएIGHT आपिए आपिएई आपिए with the same amount यह तो आपकी खर्च होते रहेंगी चाहे काम करो यह ना करो fixed cost will continue to occur with the same amount irrespective of any decision कोई साभी decision हो production करो, कम करो, करो, नहीं करो कुछ भी करें, तो यह तो हमारी same way, clear बाट भी बोलो भी समझ बागया अब transfer price क्या रखोगे कि वो तो हरी पार्ट में बताना है न transfer price क्या होगी बताओ 180 170 कैसे बजाएगी भाई तो relevant cost क्या है एक एसाब से जो खर्चा होगा बनाने में 180 180 रखोगा तबी तो भी कहगा 170 में बजार से लोगा नहीं है ना इसा लेकि statement of transfer price statement of transfer price statement of transfer price लेकि cost to be incurred due to transfer cost to be incurred due to transfer 180 cost to be incurred due to transfer 180 बस minimum transfer price कितने आगई 180 अब यहाँ range तो नहीं बनेगे न यह तो नहीं कि 180 to 170 high से लोज होना जाओगे transfer price कितने होगे minimum एक सो असे बोलो भी समझ आ गया देगे देगे transfer price में हमें क्या समझना है best strategy based best strategy का मतलब क्या होता है best strategy का मतलब यहाँ पर हम यह कहते है कि हमें इतनी quantity कितनी quantity हम बजार में बेचे कितनी quantity हम transfer करे ताकि department का profit जादा से जादा हो और company का भी जादा से जादा हो best strategy here means best strategy here means how much quantity how much quantity should be produced and transferred कितनी quantity हम बनाएं और transfer करें या sale करें right to external sale as well as to external sale किस को outside customer को and to transfer inter-divisional inter-division so that overall profit overall profit of the department and overall profit of the company should be maximized company को profit तभी maximize कहेंगे जब हमें question में given होगा required होगा otherwise department का तो करना ही है मनलग कितनी quantity हम बेचें कितनी quantity transfer करें ताकि divisional profit को maximize किया जा सके company का कहेगा तो right तो best studies का मतलब है कि कितनी quantity हम बजार में बेचें और कितनी quantity हम दूसरे division को transfer करें ताकि हमारा profit जादा से जादा हो और हमारा जादा भी होना चाहिए company का भी जादा होना चाहिए बशर्ते वो हमसे मांगे तो यह तो हम के वर department पर concentrate करेंगे right अब इसके दो points है अगर मलग कैसे करेंगे how to do अगर question में transfer price selling price दे रखी है कि मैं इतने में बेचूँगा इतने में transfer करूँगा transfer price आपको दी भी है तो फिर आप ranking बना लोगे right कि हमें फाइदा किसमें पहले जादा होगा right लिखे how to achieve best strategy given oblique required वनलब या तो दे दे या फिर पूछले बातों एक या ना वनलब ये mention हो कहना चाहते है provided mention हो मैं बनलब question में दिया हो कि company का profit भी जादा करना है क्या करे हो ये वाला आज ये हो गया आज नोट कर लिए आज सर best strategy का मतलब तो हम नहीं बता कितनी quantity बेचे और कितनी quantity transfer करे कैसे how to achieve how to achieve best strategy सर बेस्ट strategy achieve कैसे की जाए first point मतलब किसको बेचे किसको transfer करे ताकि profit जादा हो department का right first point if selling price and transfer price both are given अगर दोनों आपको दे रखी है question में किसको इतने में तो बेचेंगे और इतने में हम transfer करेंगे price भी दे रखी है outside customer के लिए और transfer price भी given है then we should prepare we should prepare statement of ranking बना लो गया ranking का मतलब जिसमें हमें profit जादा होगा contribution benefit क्योंकि price गी given है तो cost minus करके benefit आजाएगा right however if transfer price is not given अगर transfer price आपको question में ना दी हो then तब क्या करोगे transfer price क्या लेके चलोगे आप simple concept equals to variable cost कब when spare capacity exists और transfer price क्या लेके चलोगे variable cost plus contribution lost अगर market price कितने रुपे में बजार में बेच रहे हैं कब when no spare capacity exists और अगर question silent होता है तो मानके चलते है spare capacity exist राइट भे ये इतना concept है अगर question silent है अगर question क्या है silent है तो क्या मानके चलोगे spare capacity exist चली अभी इसके अधार पर देखते हैं जड़ा question है देखे question number हादी इस पर 19 से 25 है इस base per question देखे 24 जड़ा पढ़िए ख Wrap राइब के नड़िए चलrom देखे कर देखे कर देखे भूब भूब पपकिण है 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 दो लोगा है हाली देखे बोश और लॉम लिमिटेड प्रोडूइज टू काइंड आफ प्रोडुक्ट एक्स क्या है लेंसेज और वाई क्या है स्विमिंग गॉगल्स हाली यह कहते हैं हम दो प्रोडुक्ट बनाते हैं कौन-कौन से X और Y in division X and Y respectively मतलब X division में क्या बना रहे है lens और Y division में goggles X is an input for Y and 2 unit of X are needed to make 1 unit of Y और एक क्या जहना चाहते हैं एक goggles में 2 lens the following data is given to you for a period X per unit of X per unit of Y external demand कितनी है तीन अजार तीन अजार capacity 7,500 यानि 7,000 lens की capacity है और demand बजार में तीन जार वाई में 2,500 goggles की capacity है और market में बेच रहे हैं हम demand है तीन जार इसका हम लोग already shortage है एही तो कहोगे चले selling price outside customer के लिए 100 रुपे per lens और 410 per goggles material का खर्चा labor and overhead हाँ जी 25 रुपे excluding X if division Y purchases X from outside अगर Y lens को बजार से खरीता है then only it has the following cost हाँ जी अगर हम धाई अजार से कम खरीते हैं यानि 2,499 और less तो हमें किस rate पर मिलेगा पूरा 90 पेपर और अगर हम order देते हैं 2500 से जादा और 5000 से कम या 5000 तो हमें मिलेगा किस rate पर पूरे और अगर 5000 से जादा order देते हैं तो पूरा lot evaluate the best strategy for X and Y कमपनी के लिए तभी कहोगे जब कोशन में पूछेगा बात करेगा तो हमें किस का ध्यान में रखना है X और Y का राइट मलब best strategy का मलब क्या हुआ X अपनी unit कितना unit X के पास lens 7000 तो 7000 में से कितने बजार में बेचना चाहेगा कितने Y को देना चाहेगा ताकि उसका profit जादा से जादा होगा ऐसी Y Y मलब कितना लेना चाहेगा बजार से कितना X से और कितना आगे बेचेगा Y तो किस और को देगा नहीं तो Y के लिए best strategy क्या होगे input X के लिए output बताओ transfer price आपको नहीं दे रखी question में तो ranking वनी बाद नहीं आपाई transfer price तो आपको नहीं दे रखी ना तो ranking तो नहीं लगा सकते अब concept लगाओ X क्या सोचेगा कि हमारी capacity कितनी है 7000 की और बजार में बेच सकते हम तो इसका वनलब spare है 4000 की समझे महाँ के बहुत असान है X कहेगा कि भी देखो 7000 की मेरी capacity है lens को बनाने की ठीक है और कितने में बना सकता हूँ मैं एक lens हाँ नहीं कितने में 60 रुपे में तो देखो 4000 lens तो मैं आपको दे सकता हूँ कितने में 60 रुपे में क्लियर पाट क्योंकि खाली बैठे है बट अगर आप 4000 से जादा मांगोगे नहीं तो दे सकता हूँ कितने में 100 रुपे में क्योंकि बजार में मैं 100 पे में बेच रहा हूँ, क्लियर पार्ट भी, वाई को चाहिए कितने, वाई को लेंस चाहिए कितने, बोलो, एक मिनिट, हांडी, वाई को लेंस चाहिए कितने, 5000, कैसे, 5000 गॉगल्स बराएगा न, कैपस्टी, तो एक गॉगल्स में दो लेंस सही हैं, तो इसको 5000 लेंस की आवश्यक्ता है, अब 5000 लेंस कैसे लेंगे वो, 4000 तो दे देगा एकस कितने में, 60 रुपे में, कम से कम, तो हम वाई के लिए देखेंगे, बजार से कितने में खरी सकते हैं least to least हाँ जी कितने में 70 रुपे में 70 से कम तो नहीं मिलेगा न बोलो 70 से कम तो नहीं मिलेगा तो इसका मतलब 60 रुपे में कौन दे रहा है x तो ले लोगे कितने दे रहा x तो ठीक है x से 4000 ले लोगे किस रेट पर 60 रुपे में बलो कितने बचे और 1000 इसका लवाई के पास अब 1000 और खरीदने की बात है तो वाई 1000 और लेंस कहां से लेगा बजार से लेगा कितने में 90 रुपे में बलो क्लियर है तो वाई के पास कुछ और आप्शन है ताकि कॉस्ट काम आजाए बलो आप्शन नहीं है कोई भी कैसी बाते करते हो यार वाई के पास पहला आप्शन क्या आया 4000 कहां से ले ले एक से और 1000 बजार से ले क्या कॉस्ट आएगी 4000 इंटू 60 और 1000 इंटू 90 ये कॉस्ट आगई अब आई देखेगा क्या इस देर अनी अदर ऑप्शन तो हैव डो कॉस्ट अस पंपेर तो दिस बलो बताओ एक मिनट हाँ दुबारा बल दुबारा बलो अच्छा ना पढ़ना नहीं है मुझे डंग से रीड नॉट केरफुली क्योंकि केरफुली तो करते करते ठक गए नहीं पांच हजार से जादा और हमेचे ये पांच हजार एक तो क्या करोगे यार सोचो बिजनस करो यार थोड़ा सा बिजनस माइड लगाओ बस ये मत सोचा करो पांच हजार एक खरीद लो ना पांच हजार एक खरीद लो ना एक लेकर फैक्ट देना समझ रहो एक लेकर रख लेना यार क्योंकि पांच हजार एक लेते ही आपकी सारी कॉस्ट सत्तर पर हो जाएगी जरूद कितनी है पांच हजार की कोई बाद नहीं एक हम रख लेंगे स्क्रैप रख देंगे एक की वज़े से पूरे लॉट पर कॉस्ट कम हो जाएगी तो एक उप्शन बन गया परचेस करो कितने पांच हजार एक कंज्यूम करो पांच जाल फिरी के कोस्ट देख लो पांच हजार एक पर कितनी आ रही है दूसरा उप्शन बिल्कू ठीख लेलो बज़ार से और पत्चिसो लेलो एक से अधाले लेलो तो तीनो में कौन सो अप्शन बेटर होगा जिसमें कौस्ट हवसे वही बैस से स्टरडिजी करी बिल्कूस तो सब से पहला पांट एकस के पांट आफ़िसे क्या कहो गया हादी, from x point of view x k point of view से क्या कहेंगे हम बढ़ x के point of view से क्या कहोगे x has spare capacity बढ़ दो भी बाते ध्यान लख नहीं है transfer by is given है तो ranking, नहीं, तो capacity वाला part x has spare capacity, कितनी up to 4000 lens right, resulting हादी x can transfer such 4000 lens at the rate variable cost कितनी 60 है न, 20 और 40 60 रुपीज पर unit x 4000 transfer कर सकता है कितने में 60 रुपे में as minimum as minimum as minimum transfer price which can be accepted देखना बढ़ेगा, वाई असब करेगा या नहीं अजी, वाई मना कर देगा, कब वाई मना कर सकता है इसको अगर y बजार से 60 रुपे से कम पर खरी सके तो आपको कि which can be accepted which can be accepted by y क्यों as y has the option to purchase हाई, कितना, 70 रुपे, to purchase not less than not less than 70 रुपेज पर य रुपेज y के पास option है, 70 रुपे से कम पर नहीं खरी सकता clear बढ़े आगे however the requirement of y requirement कितनी है of lens by y कितने बता ना 2500 into 2 5000 lens की अवश्रकता है right हाई, तो x 1000 और दे सकता है पर उसके लिए का करना पड़ेगा उसको market की sale को कम करना पड़ेगा right x can transfer further कितना इन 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 1000 इन इन by reducing external sale that is at the rate कितर पेपर 100 रुपेश पर इन इन but this price हादी is not acceptable by y okay, explanation पूरी देनी पड़ेगे न आपको आदे x कह रहा है कि मैं और 1000 दे तो सकता हूँ पर उसके लिए मुझे sale को कम करना पड़ेगे तो 100 रुपेश रहे कम पड़नी जाएगा तो y क्या गएगा नहीं y कह गएगा कि 100 रुपे में मैं आपसे नहीं लूँगा तो बेस्ट स्टेडी जी क्या रही x की बेस्ट स्टेडी जी क्या रही 4000 हाँ जी तले 3000 external sale and 4000 can be transferred clear part b subject to received by y y देखेगा ना कि मेरे लिए क्या फायदे मता हम दे सकते है हो गया नोट के लिए लेकिन बेस्ट स्टेडी जी for x best strategy for x हाली external sale external sale कितने 3000 lens हाली transfer to y कितने 4000 y को transfer कर सकते है can be right अब y के साब से देखोगे y के बस क्या क्या option है हाली from y point of view बो y के बस क्या क्या option है y की requirement कितनी है y की requirement हाजी 2500 इंटो 2 5000 हाजी एक option 4000 x से ले ले और एक जार बजार से ले ले y हैस दा फॉलॉइंग ऑप्शन y हैस दा following options बताइए first हाजी receive कितने 4000 लेंस from x किस रेट पर ले ले 60 रुपे and purchase कितने 1000 लेंस from market किस रेट पर मिलेंगे 1000 उसको 90 रेट तो cost कितनी आ जाएगी 3 लाख यही आएगी cost देखना दूसरा option क्या है हादे purchase कितने 5000 from market and use और use कितने करे 5000 लेंस एक को यहीं cost पूप कर ले कोई दिखकर नहीं cost कितने आएगी 5001 into 70 carry it 3,50,000 70 चले तीसरा option बता हादे डाईजर पर लॉट चेंज हो रहा है न परचेस कितने इनिट 2500 from market किस रेट से हादी 80 and receive 2500 from किस रेट पर कितना आगया कितनी cost आ रही है चले और तो कोई option ही नहीं है कौन सा बैटर हुआ 4000 एक से ले और 1000 market से ले तो क्या कहोगे best strategy for input हादी is to purchase कितने 1000 unit from market and receive कितने from X due to least cost किरे पाट नहीं है अब वाई के option output के लिए नहीं आप बजार में बेचे का एक option है वाई जैड को तो देगा नहीं न दो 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 डिपार्मेंट है तो वाई की best strategy input के लिए के लाई के आउटपूट के लिए तो हो कि लिए वाई तो सारा बजार में बेचे गा वह लवे समझ मागें गोड़ाउट एप उचलों को टाउट वेरी पता हुझ पूछ पूछी नी रा पूछी नी रा हम से ठीक है हम जो बस बैस टर दीजी पूछ रहे है और मिनीमूम साथ राख वे क्योंकि वो थाली बैठ है यह हां जी देखिए नेक्स्ट कंसर्प्राइस का हां जी ट्रांस्वर प्राइस वेड़ इंटरनेशनल टैक्सर इसको बलते हैं मल्टी नेशनल प्रांस्वर प्राइस हां जी अगर सपोस एक कंपनी के दो पार्ट्स है एक ग्रूप ओफ कंपनी में दो कंपनी है एक कंपनी अलग कंट्री में है दूसरी कंपनी अलग कंट्री में अगर सब ही Granth कंपनी में अलग अलग कंपनी अलग कंट्री में में तो domestic cancer price होती है अगर सभी companies under the same management अलग-अलग country में है एक मान लो इंडिया में है और एक US में ये supply company है एक supply company है और एक receiving company है suppose supply company अपने goods and services किसको भेज रहे हैं दूसरी receiving company को under the same management under the same management अलग-अलग अगर एक company अपना goods and services किसको भेज रहे है दूसरी company को under the same management but the other company is situated in other country अब policy due to policy matter sir goal concurrence की वज़े से ये spare capacity में है supply company has spare capacity तो decision के हिसाब से ये कितने में transfer करेंगे variable cost पर decision के हिसाब से ये cost to cost पर transfer करेंगे और वो भी variable cost पर तो supply company की चितनी variable cost होगी उतने में transfer करेंगे ये किस वज़े से spare capacity ये तो मतलब हुआ अब अगर यहाँ पर जितना खर्चा आ रहा है जितना भी खर्चा आता है उतने में transfer कर देते हैं क्यों इनकी policy है क्यों under the same management है तो क्या समस्य आ रही है हमारे पास इस country की जो government है वो क्या गह रहे हैं कि सर क्योंकि goods इंडिया से बाहर जा रहा है और हमें कुछ नहीं मिल रहा क्यों नहीं मिल रहा भाई क्योंकि profit नहीं हो रहा क्योंकि profit नहीं हो रहा आप तो cost to cost transfer कर रहे हैं तो आपकी policy है ना profit हो तब तो corporate tax दोगे आप profit इसमें दिखाई नहीं रहे तो जो profit नहीं हो रहा तो हमें tax नहीं आ रहा हमें tax नहीं आ रहा तो हम आपको यह काम करने नहीं देंगे हमारा हिस्सा नहीं मिलेगा तो फिर कैसे काम चलेगा बताओ हमारा हफता तो चाहिए ही यह तो आप काम नहीं कर सकते हैं अब यह कहने सर इमको बताँ तो प्रॉफिट ही नहीं है तो हम आपको टैक्स कैसे दी समझे बात को तो यहां पर गॉवर्मेंट ने यह कहा है कि यह आपकी पॉलिसी है कि आप इसको वेरिबल कॉस पर ट्रांसर करो फिक्स कॉस पर ट्रांसर करो फिरी में दो पैसे भी दो साथ में that is your problem हमें इससे कोई सरुकार नहीं गूट्स रीचिज आउटसाइड दा इंडेंटरिटी अगर गूट्स इंडेंटरिटी के बाहर जाता है तो हम इसको सेल मानेंगे हम इसे क्या मानेंगे सेल मानेंगे clear part it is treated as सेल the government के point of view से it is क्या होगा treated as सेल मानी चाहेगी अब अगर सेल मान ली और हम तो ट्रांसर कर रहे है एक्च्छल में variable cost per total cost per whatever the price may be due to our policy matter तो वो तो सेल मान के चल रहे है तो अब क्या problem आईगी what should be the selling price what should be the selling price तो government ने का देखो सीधी सी बात है आप अपने भाई को दे रहे हो आप अपने यही पार्ट को दे रहे हो ना तो इसलिए variable cost per रहे हो ठीक है यह मान के चलो अगर यह goods आप अगर यह goods आप unrelated party को देते अगर यह goods यह तो related है ना अगर यह goods किसको देते unrelated party को देते तो क्या price होती राइट वो मान लेते हैं हम आप जैसे donation देते हो जैसे gift देते हो तो बाई को अपने घर में तो gift दे देते हो बाहर वाले को तो नहीं दे रहे हैं ना नॉर्मली तो इसका मतलब अगर आप यह समान बाहर वाले को देते हैं तो कितना पैसा चार्ज करते हैं वो पैसा हम क्या मान लेते हैं sale तो उसको क्या मानते हैं हम arm length price क्या मानते हैं हम उसको arm length price right arm length words का मतलब क्या है arm length का word का मतलब क्या है price to unrelated party which is very closer to your part बहुत दूर नहीं जा रहें कि आप इतनी दूर सवान बेच रहें तो transportation cost नहीं आप बिलकुल बराबर वाले को कितने में बेचते arm length बिलकुल बराबर वाले को कितने में बेचते वो बता दो आप हम वो ही price ले ले लेते इसलिए बुला arm length arm की length पर यानि जितने आपकी बराबर में जो party बैटी है उसको कितने में बेचते हैं हम तो बहुत दूर भी नहीं जा रहें ला इसलिए लिए arm length तो जो price आप बजार में बेचते हैं बिलकुल closer to your company वो price हम ले लेते हैं और उस पर क्या निकाल लेते हैं tax निकाल लेते हैं वो हम आपसे tax ले लेंगे बलो clear party तो ये part किलाया arm length price means price related to price related to हादी किसको unrelated party जो आपको नहीं जानते वो किलायागा arm length price तो corporate tax निकाल लोगे कैसे arm length price minus total cost arm length price minus total cost ये profit आजागा इस पर हम आपसे क्या लेंगे tax burden लेंगे तो tax burden corporate tax क्या हैगा selling price जो कि arm length price होगी minus total cost ये profit हो गया इस profit पर tax rate निकाल लो वो लो के लिए बाट ले चले इतना लिख लेते हैं फिर आगे चलते हैं लेगे हो गया हटा दू हो गया भी लेगे अगर एक ग्रूप of company किस में divided है different company जैसे reliance group हो गया and each such company are situated अगर सारी कंपनी हैं एक ही कंट्री में हैं फिर तो कोई समस्या नहीं है if such companies are situated under the same country then there is no problem फिर तो domestic transfer दाई जाएगी पर problem कमा रही है if such companies are situated in different country अलग अलग कंट्री में है तो government अलग अलग हो गई सबको अपना हिस्सा चाहिए फिर in different country योग कि अगर same country में है फिर तो मान लेंगे change of location of goods within the same business पर यहाँ एक country से दूसरे इंट्री में जा रहा है तो उसको change of location नहीं माना जाएगा वो sale माना जाएगा तो दिखतो रहा है क्या देखा हाँ दे क्या लिगे such companies are situated in different countries अगर हर companies क्या है अलग अलग countries में है then come then any then any transfer any transfer from one company to other company अलगे एक कमणी से दूसरी कमणी में under the same management management अलग नहीं होना चाहिए अगर management अलग अलग तो sale होगी अच्छली under the same management having different country then transfer from one company to another company is any moving new tam transfer from one company to other company bracket में under the same management comma different country क्योंकि अगर under the same management हो और country same तो कोई समझ जाता हो ना पर तो domestic राफसर प्राइस हो जाएगी different country is treated as sale यह sale माना जाता है from government point of view from government point of view government के point of view से इसको क्या माना जाता है sale माना जाता है is treated as sale and charged and charged corporate tax and charged corporate tax accordingly और उससे आप से वो tax लेते हैं even even such transfer took place at variable cost total cost बड़े ही वो transfer कैसे हो cost परो उससे कोई मतलब नहीं है वो तो sale मानेंगे clear हो का पाट अब नो जब sale मान लिया तो sale price कैसे पता लगेगी right हाँ जे arm length price should be considered as sale price arm length price arm length price should be treated as selling price okay arm length price माने जाएगे selling price clear point हाँ जे arm length price किसको कहोगे arm length price means price to unrelated party clear point कोई भी price जो unrelated party को दिया जाएगा deemed price that is called deemed price माना जाता है एक चल नहीं होता है समझा जाता है deemed price का बाला माना जाता है कि अगर आप इसको बेचते तो कितने पैसे मिलते if you had sold to unrelated party then the price would have been realized ये deemed समझा जाएगा कि अगर आप किसी और को बेचते जिसको आप जानते हैं नहीं तो company बेचते ना तो वो एक accessible price ले लेते right तो practically बात करें transfer price में ये एक्तना से case लगते रहते हैं बहला हम transfer करते हैं हमें पता है कि वो sale मानेंगे हमारी cost इतनी है हम बराबर वालों को बेचते हैं cost हमारी 100 पर आ रही है 110 रुपे तो government उसमें assessment लेते हैं valuation कराते हैं नहीं 110 रुप जूट बोल रहे हैं गलत बोल रहे हैं इसके actual price ए 150 रुपे है तो वो फिर difference calculate करके उस पर penalty लगाते हैं फिर हम fight करते हैं नहीं आपने price गलत नहीं का लिए तो यह एक तरह से difference create होता रहता है तो बैटा रहे कि हम पहले से ही government को price सही बता है यह फिर पार्ट के लिए हो गया चलिए अब cost देखिए cost हम गया से निकालते हैं supply company मान लेते हैं कहाँ पर है इंडिया में है यह इंडियन territory है और receiving company कहाँ पर है outside इंडिया राइट अंडर दा सेम management ओके हाँ दे transferer transferee transferer company यह कहते हैं अग यह हमारी factory है यह हमारे पास factory है तो इसको क्या बोलोगे आप x factory cost यहां से लेकर इंडियन territory तक जो भी खर्चा होगा यह इंडियन territory है यहां तक जो भी खर्चा होगा इसको क्या बोलते हैं हम transportation cost इसे बोलते हैं transportation cost प्लस अब यहां पर goods आ जाता है यहां पर government को क्या दोगे अडि duties होगे government को यहां पर duty पे करोगे इस duty का दूसरा नाम है export duty क्या नाम है इसका export duty या एक और नाम है war fridge charges custom duties कोई भी नाम आ सकता है यह सारे duty पे करके यहां पर goods government के right से क्या होता है free हो जाता है अब government का इस पर कोई अधिकार नहीं तो यह किस पर load करा देते हो ship पर तो इसको क्या बोलते है यहां तक की cost को free on board यहीं गौर्नमेंट के अधिकार से मुक्त हो गया free हो गया कैसे सब export war fridge custom सारी duties हमने pay कर अब आपका कोई अधिकार नहीं है free on board रास्ते का insurance यहां तक हमारी cost क्यालाती है basically यह यहां तक क्यालाता है हमारी cost किसकी cost FOB यह हां पर समझाने का purpose है FOB is the cost to supply company transferer वो लो के लिए बाट भी FOB तक का खर्चा किसका कहलाता है transferer का clear चलिए यह transit insurance transit insurance and freight यहां पर आ जाएगा goods इसको क्या बोलोगे cost insurance and freight normally ज्यादा तर केस में transit insurance and freight receiving वाले ही देते हैं पर वो clause होता है कि नहीं भी आप दे दो फिर हम आपको बाद में वापिस कर देंगे ठीक है पर यह खर्चा होता receiving के ठीक है अब receiving वाले लेकर इसको और क्या खर्च करेंगे इसमें import duty पे करेंगे import duty तो यह उनकी cost कराएगी तो आपका हुए FOB price plus transit insurance and freight यहनि CIF plus import duty that is equal to the cost for किसके लिए receiving चले यह हमें समझना है समझ मागे पाइंट बेश चलो अब इसके बेश पर एक कोशन कर लेते है कोशन नबर 31 आपलागे ले लेकर बेज़ागे हुए किसके बेचे़ हमेघ्से हादी एक बार एट करो प्लीज बेल दर ले 30 बार हादी हादीट कर दो आ कर दो झाल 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 यह कहता है इसका मतब है कि अपना प्रोड़क्ट वो बाहर भी बेचना चाहते हैं इट हैज फॉर्म्ड CCDC इंडिया प्राइबिट लिमिटेट CIPL इन इंडिया उन्होंने एक कमपणी बनाई कहां पर इंडिया में खुद बनाई इसका मतब्स हमारा पार्ट हो गया कोई आउटसाइडर तोड़ नँगा पर दा सही मैनेजमेंट क्याने है चलिए CCDC कहां पर है ताइवन में इन्होंने एक कंपनी बनाई है इसका लिए अंडर दा सेमेंट कहां पर इंडिया में ताकि अपना बिजनेस खेला सके एक्स्पेंड कर देए इंडियन पार्ट इस ट्रीटिद एज रिस्पॉंसिबिलिटी संट पराव ऐसे नहीं बनाई है उसकी भी तो मुझे परफॉर्मेंस वैलिएड करनी है CIPL इंपोर्ट कंपोनेंट फ्राम CEC-DC एंड असेंबल इस कंपोनेंट इंटो LED TV तो मेक इट सेलेबल इन इंडियन मार्केट राइट यहां ताक एक बार ज़रा समझें फिर आगे चलते हैं क्या कहना चाहते हैं हादी CEC-DC कहाँ पर है यह हादी ताइवान चाइन पेस्ट कंपोने यह अपना एक सबसिडिरी अपनी कंपनी राइट CIPL कहाँ पर इंडिया में ओके यह सप्लाई कंपनी है ट्रांस्फरर और यह रिसीवी बोलो समझा के तना हादी यह CIPL CEC-DC से क्या लेंगे कंपोनेंट और उसको लेकर क्या बनाएंगे LED टीवी बनाकर बेचेंगे इंडियन मार्किट में क्या रहें एक कंपोनेंट यहां से ट्रांस्फर किया जाएगा और इस कंपोनेंट को लेकर असेंबल करके क्या बनाएंगे LED टीवी क्या कहते हैं देखो पड़ो हाले तू मैनुफैक्ट्चर एन LED टीवी टू यूनिट ऑफ कंपोनेंट एलेक्स आर रिक्वाइड एक LED टीवी बनाने में दो LX चाहिए तो इसका मतलब CEC-DC क्या भेजेंगे LX ताकि वो टीवी में कनवर्ट कर सके चलिए the following cost is incurred by CEC-DC to produce a unit of component LX इस लाइन का मीन नहीं बताना देर क्या है the following cost is incurred by CEC-DC हाँ बो एक मिनट हाँ बोल भाई हो चुकी या होगी past है तो sunk हो जाती है बताओ उसमें सारा निर्वर हो जाएगा बताओ बताओ is incurred होती है बिल्कुर पैसिवाइ सेंटेंस तो इसका मतलब यह past cost नहीं है चलिए एक LX को बनाने में यह खर्चा किया जाता है बताओ material कितना 440 TWD का अबलब ताइवाण डॉडर TWD लिखा ना इसका मतलब है ताइवाण डॉडर 440 लेबर 120 वेरिबल ओवरेड चालिस 600 डॉडर मतलब एक LX को बनाने में यह एक्स फैक्ट्री यह तो फैक्ट्री में आ रहे ना material कहां पर खर्चा होगा लेबर वेरिबल होगी कहां पर होगे फैक्ट्री में कितना 600 ताइवान डॉडर का खर्चा कहां पर है transfer के लिए फैक्ट्री में बोलो यह तो बताया था भी अले यह तो बत करें तो यहाँ पर X फैक्ट्री कोस्ट के लिए रहे यह तो आ रही है कितनी 600 डॉडर आगे बताओ purchase from domestic market मलब जो material लेना यह कितना 440 का यह सारा कोई भी बाहर से हम import नहीं करते ऐसा क्यों हो क्योंकि फिर import duty देरी पढ़ते है ऐसा कुछ भी नहीं CCDN कर Taiwan डॉलर कितने 30 पर इनिट एज वारफेज चार्जिस मतलब गौर्वर्मेंट को duty पे करें कितने duty कितना amount 30 custom duty export duty कुछ भी नाम देजेगा राइट चलिए CCDC अब इसका लगा transportation नहीं है यह रही factory custom station के आस में होगी तो कोई transportation का खर्चा नहीं है तो यहां तक का amount कितना आ गया छे सो तीस ताइवन डॉलर फोलो समझना आगे यह 630 कहां तक आया है अप टू अप टू हाँ जी supplier territory जही तो हुआ चलिए आगे CCDC has normal manufacturing capacity कितनी है पांच लाग unit की LX per annum हमारे पर total capacity कितनी है पांच लाग 70% of production is exported to CIPL and rest are sold to other south east asian country add 750 ताइवन डॉलर पर जहां पर demand कितनी है क्या मतलब इस बात कर बताओ जल्दी से CCDC में total capacity कितनी है पांच लाग LX बनाने की capacity है बुरिए बई यह कह रहे हैं क्या मतलब है जल्दी से spare capacity है या नहीं मुझे ही बताओ हमें यह बताना है spare capacity है या नहीं वो बताइए बोलो बोलो बनाने जल्दी बताओ हादी नहीं है क्यों एक मिनट क्यों नहीं है बताओ किसको कौन है इंडियन कंपनी CIPL कौन है हमारी दूसरी पॉकेट अरे यह 70 बतान हम किसको दे रहे हैं अपने आप कोई तो दे रहे हैं तो सेल थोड़ना कर रहे हैं कोई सेल तो जहां पर दिमांड इतनी है तो इसका इसको भेज रहे हैं वो तो स्पेर में भेज रहे हैं यह मतला है तो आप कहोगे दिमांड दिमांड का मलब एक्स्टर्नल सेल दिमांड मेंस एक्स्टर्नल सेल कितनी हैं एक लाक पचास हजार और वो कहां पर हैं सेम कंट्री में हैं नहीं आउटसाइड कंट्री में हैं आउटसाइड कंट्री में हैं आउटसाइड कंट्री में हैं एक में हम पिक्चर बना देते हैं यह यहां पर द दूसरी कंट्री है, South Asia कंट्री, South Asia कंट्री, यहां पर demand है, कितनी demand है यहां पर, एक लाख पचास जार, पताओ जरह कितनी, एक लाख पचास जार, South East Asian, South East, बाहर है इसका मलाद है, डॉमेस्टिक में नहीं है बसी है, चलो खरिशना मना अलग कंट्री बता दी, अब इसका मतलब इस सदादा डिमांड नहीं है तो इसका मतलब spare capacity मेरे पस कितनी है तीन लाग जो हम अपने दूसरे ही department को transfer कर सकते हैं और कर रहे हैं clear what बी ये it may be it can be it will it is doing transfer किसको to CIPA जो कि हमारा ही तो पार्ट है तो इसका लाग ट्रांसवर add spare capacity ये समझना के चली खरागे बता हाँ जी अजब बाहर कितने में बेच रहे हूं साड़े साथ सो ताइवन डॉलर में the authorities both in Taiwan and India consider 750 बराबर 15 रुपे पर component as arm length price for all transfer to CIPA ओगया clear तो arm length price क्या हो गई arm length price कितनी मान रहे हैं 750 और इसके रुपे कितने बने 1500 मला अब एक डॉलर के बलो दो रुपे साड़े साथ सो ताइवन डॉलर के रुपे बताऊ ना रुपे कितने बन रहे हैं 1500 रुपे इसका मतलब क्या हुआ एक ताइवन डॉलर बराबर दो रुपे बलो के लिए बाट में यह तो के लिए रहे हैं चले आगे CIPL incur 10 रुपे per unit as shipment charge CIPL कौन ये 10 रुपे का खर्चा किस पर कर रहे हैं shipment right बे मतलब ट्रांस्पोर्ट का खर्चा हो गया रास्ते का खर्चा ये बाला shipment का मतलब किसको दे रहे हैं 10 रुपे freight and insurance तो लो के लिए बाट में चाही तो है shipment shipping charges दे रहे हैं चलिए cost data relevant to the LED TV किसका LED TV इसके लिए बताओ variable cost per unit material excluding LX 6200 रुपे में है 115 रुपे labor fix cost 118 लाक 258 लाक चलिए CIPL can sell 1,75,000 इनिट ओफ LED TV कितने में 11 रुपे मतलब ये 1,75,000 LED TV बना कर बेच सकते हैं कितने में 11 रुपे में इनको LX चाहिए एक लाक 25,000 LED TV बनाने में उनको 3,50,000 LX चाहिए तो कोई तो बेज रहे हम तो लो clear about चलिए there is a dispute on transfer pricing component LX between CECDC and CECDC is in favor of charging 750,000 dollar to CIPL as its arm length price and it has to pay tax on this on the other hand CIPL in its argument saying that क्या कहना चाहरे हैं CECDC हम तो जितने में बज़ाब में बेच रहे हैं उतने रुपे आप से चार्ज करेंगे जबकि खाली बैठे हैं जबकि खाली बैठे हैं ये तो मतलब है चले दूसरे हैंड पर CIPL क्या कहते हैं receiving company ये तर्क दे रहे हैं क्या substitute component LX can be purchased from Indian market कितने में वो कहते हैं ठीक अपने पास रखो हम बज़ार से ले लेंगे 1490 रुपे में more ever it has to pay import duty on import LX so the transfer price suggested by CECD is not वो करने हमें नी चाहिए है एक तो आपसे खरीदने में क्या खर्चा हो रहा है 10 रुपे का shipment का और यहां import duty हाँ जी ध्यानते समझना ये 10 रुपे ये वाला खर्चा और ये वाला खर्चा किसका होता है receiving का यहां तक का यहां तक का खर्चा किसका होता है supply का यह जामना यह चार्ट बिल्कुर तो 10 रुपे का खर्चा shipment का और import duty किसको खर्च करना पड़ रहा है CIPL को कितना देखो type of duty corporate tax इंडिया में कितना है 30% और import duty तो यह 10% ले ले यह 10% किस पर देने पड़ेगी इनको arm length price पर किस पर arm length price पर clear part ताइवान में tax कितना है 25% और 15% import irrelevant है क्यों कि हम कुछ import करीने रहे चलिए export duty दोनों में नेल है अब बताओ minimum price दोनों में export duty नहीं है minimum price बताईए जिस पर CECDC can transfer component LX to कम से कम वो price बताओ जिस पर CECDC transfer कर सके LX किसको CIPL के लिए पाट भी तो minimum price क्या होती है based on relevant cost based on relevant cost relevant cost क्या होती है जो खर्चा हो भाई वो दे दे जो खर्चा हो variable cost मत रटू relevant cost क्या होती है जो जेब से जाए प्लस आने सुरूगे खाली बैठे तो जेब से जा रहा वो ले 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 बो लो समझ में आगे minimum price बिलकुश simple होता है बताओ पहला पार्ट statement of minimum price बताओ ये हादी CCDC शुट चार्ज हादी cost to be incurred due to transfer right भी हाजी CCDC के साब से तो ताइवन डॉलर में आएगा भी तो बोलो कितना खर्चा आएगा ताइवन डॉलर में एक LX को बनाने में बताओ material कितना 440 ताइवन डॉलर आगे labor कितना 120 आगे variable order कितना है 40 अब बताओ कम से कम CCDC कितने पैसे लेंगे decision making के साब से बताना है right भी CCDC कितना amount charge करेंगे CIPLC कम से कम हम फाइनल amount बता हूं मुझे नहीं बता हूं ये खर्चा बनाने में होगा और 30 रुपे बेजने में एक तो वो जोड़ोगे प्लस हादी कितना 30 रुपे ये समझ में आगया बोर ये ये होगी cost up to the हादी China territory supplier territory ये ही खर्चा होगा नहीं यहाँ supply company क्या कहेंगे हमारी government भेजेंगे नहीं जब तक हम उनको उनका हिस्सा नहीं देंगे तो कितना हिस्सा दोगे उनको corporate tax भी तो दोगे कितना हादी 750 Taiwan dollar मानी जाएगी price minus cost ये cost कितने आ रही है जो तो कितने 630 ये profit माना जाएगा इस पर Taiwan का tax rate कितना है 25% भूलो समझा गया कितना है 30 तो भई minimum price कितना ये आएगे relevant cost पूली समझा आगी बात as minimum price ये कम से कम खर्चा लेंगे तो ट्राइगे ट्रांसर प्राइगे बताओ कितनी आए 660 ताइवन डॉलर या रुपीज में बता दो न एक डॉलर के कितने रुपे इंटो टू 1320 रुपे कम से कम भई या हमसे लेगे से कम हमारा वारानी खाएगा तिल्कुल क्लिए रहे कोई समस्या कोई doubt कोई परिशानी कितना असान है क्लिए रहे second part पढ़के बताओ maximum price that can be paid by two for each component कितना पैसा जादा से जादा जादा से जादा दे सकते हैं CIPL क्या कहेगा वह इससे जादा मैं आपको नहीं दे सकता this is the maximum amount that we can offer इससे जादा मैं आपको नहीं दे पाऊंगा नहीं तो बैब बजार से ले लूँगा भलो तो वह इतना amount दे पाएगा ताकि उतना amount देने के बाद और कितना खर्चा 10 रुपे का खर्चा फ्रेट का और import duty का अरे वाई इंडिया में खरीद होगे तो ये खर्चे थोड़ना होगे तो CIPL क्या गएगा इतना पैसा ले लो ताकि 10 रुपे और import duty जोडने के बाद 1490 से जादा ना हो नहीं तो मैं बजार से ले लूँगा बलो बाद हो गए लेगे second part maximum amount to be paid by CIPL maximum amount to be paid by by CIPL to EC DC is in such a manner so that after incurring after incurring कितना shipping cost कितना 10 रुपे plus import duty कितनी है 10% into 750 right कितना पिचत तर्टाइ 1 डॉलर इंटो 2 कितना 150 रुपे ये खर्च करने के टाज it it should not exceed it should not exceed कितना 1 4 रुपे है तो amount हम ले रेते हैं एक्स रुपे plus shipment charges कितना है import duty कितना है 150 ये amount 1490 से कम होना चाहिए कितना है एंडी 330 रुपे इस ता maximum amount that is divide by 2 कर तो बलो 665 ताइवान इस से जादा हम आपको नहीं दे पाएं तो basically transfer price कितने fix हो गई minimum कितना minimum 660 डॉलर यही था और maximum 600 बलो यही तो हादी पॉलरी बॉलरी दे पॉलरी दे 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 है कन दो कि दो आता है हाँ जी वहाँ सारे टैक्सेस आर्म लेंज प्राइस पर होते हैं चलिए तीसरा पार्ट क्या करें प्रोफिटेबिटी स्टेटमेंट फॉर ग्रूप इन जो आपके समस्या है असने लिखा भी हुआ देको धान से फॉर ड्यूटी एंड टैक्स कैल्कुलेशन कंसिडर आर्म लेंज प्राइस चलिए प्रोफिटेबिटी स्टेटमेंट किसमें बनाना है मुझे स्टेटमेंट ओफ प्रोफिट इन ताइवन बनार हाँ जी फर्स्ट फर्स्ट कहलोगे आप सी सी डी सी और दूसरा सी आई प्रोफिए ओके बताए ये सी सी डी सी रिवेन्यू बताओ तरह एक्स्टर्नल सेल कितना बेच रहे हैं बताओ एक लाक पचास अजार कितने में बेच रहे हैं साथ सो पचास ताइवन डॉलर में चलिए ट्रांसफर हाँ जी बोलो तीन लाक पचास अजार हाँ जी सोच समझ के बताना है एक मिनट ये ट्रांसफर वैलियू आ जाएगी ये बलब रिवैन्यू आ जाएगा माउट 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 क्या करोगे इसमें से बोलो ये कॉस्ट यही तो हाँ दी चलिए टोटल कॉस्ट माईनस ये हो जाएगा ए ये हो जाएगा बी हाँ दी क्या करोगे बलो प्रॉफिट बिफोर टैक्स क्या आएगा इसमें टैक्स में तो खर्चा है मेरा टैक्स में तो खर्चा है तो क्या बचेगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ये होगा तो लो क्रीर बाट में CIPL इंडिया में हाँ जे रिवेन्यू माइनस कॉस्ट एक ट्रांस्फर कॉस्ट और बाकी अपनी कॉस्ट ये रिवेन्यू ये अपनी कॉस्ट क्या जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स इस पर टैक्स देंगे चलिए अब बताव जारा सो समझ के परफॉर्म आपको मने दे दिये ठीक है ताकि आगे भी दिमाग चल पाए बताव ट्रांस्फर प्राइस जो यहां रखोगे वो यहां पर आएगा ये तो निष्टेत है बहुलो कितना माउंट प्राइस का रखा जाए ये निष्टेत है जितना यहां रखोगे आप उतना ही यहां पर आएगा और नोश्टनल भी होता है नोश्टनल भी तो होता है नोशनल का मतलब क्या होता है जितना मर्जी रख लो कंपनी का ओवर और प्रॉफिट कम नहीं होता है वो अलग बात है आप देखोगे मैं तो एक बात समझा रहा हूँ आपको न यहाँ पर आप कुछ भी रख लो जितना ज्यादा रखोगे यह प्रॉफिट बढ़ जाएगा यह प्रॉफिट कम ओवर अल तो उतना ही रहना है यह बात समझ में आ रही है वैसे एक मिनद नोशनल पहले समझा दूमें आपको अलग से ताकि दिमाग में बैठे एक मिनद नोशनल क्यों होता है प्लीज एक मिनद एडिवीजन है बी है और कंपनी है प्लीज एक अलग से समझ लो कर लिए दिमाग में ना मालो ए ने बी को ट्रांस्फर करना है ओके डिसाइड कर लिए सो रुपे में देना है कौस्ट असी रुपे कितना प्रॉफिट आ गया 20 रुपे का बी बेचेगा उसको लेकर 200 रुपे में एक को दे रहे हैं कितना में 100 रुपे अपनी कौस सो रुपे चलिए कितना प्रॉफिट पचास राइट कंपनी के लिए क्या कहोगे आप ऐसे कहोगे जान सेशना फाइनल पूड़क कितने में बिक रहा है कि दो सो पचास एक ही कॉस कितनी है है हसी और बी की बी की सो कितना होगे एक सो कितना ओडी के बीस प्लस पचास यहां इस प्रेजेंटेशन से यह समझाना चाहते हैं मैं आपको सो में दूँगा कि एक सो दस में दूँगा कितने में एक सो दस में कोई दिक्कत नहीं है कितना प्रॉफिट हो जाएगा थीज बी का बताओ 110 कितना 40 company का तो 70 जा यह तो semi रहेगा न final dice में भी कहएगा A का खर्चा कितना और B का मतलब जादा price रखोगे तो A का profit बढ़ जाएगा B का उतना total तो यह कहना चाहते है इसलिए transfer price notional होती है अब बताओ transfer price क्या रखे सोच समझ के बताना है तब तो ठीक बताबा होगे नहीं तो सोच लो थोड़ा time glow थोड़ा सोचो थोड़ा सोचो transfer price क्या रखे हैंदी दोनों जगे से हटा देते हैं तो फिर तो कानी खतम कानी खतम तो न करनी कानी तो शुरू करनी होती है यह अटा दू बो सोचो यार थोड़ा सा ऐसे जल्द बाजी करते हैं अरे सोचो क्यों की की बाद बाद में नहीं सोचा प्रासर प्राइस क्या रखे हाटना दूस्कों बताओ यार क्यों नहीं सोच हाँ बताओ भई नहीं सोच पारे क्यों चलो मैं आपको बताओ आप बताओ क्या क्या रहत है टेक्स करें तो कुछ भी हो चकता है चलो ठीक है क्या रहत है बताना ताइवान में 25 पसंट है 25 पसंट हो तो रेट जो भी होगा हमारी इचादे चलेगा गौर में तो पागल है नहीं यह सारा हमारा इसाद में चलेगा वह पर तो सारे जो सरकारी करम चारी हो तो आप बन करके बैठें भाई लिया नहीं देरे ठीक है जाओ आपके शिर्दाए इत्रा समझाया यहार उनको उनका हफता चाहिए और केस प्राइस पर चाहिए कुछ भी करते रहो आप अप सुनो जहां से जहां से प्लीज अगर हम रखते हैं यहाँ पर कौन सी ट्रांसफर प्राइस आपके बात सुनते है मिनिमम छेसो साट छेसो पैंसट 665 मान ले कोई बात नहीं यहां रख देते हैं 665 ठीक है वो यहाँ पर आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं यह कट जाएगा बट समस्या आपको होगी क्या 665 रोबे रखा आप ने रखा ठीक है प्रॉफिट आ जाएगा पड़ क्या यह प्रॉफिट टैक्सेबल होगा क्वर्मेंट नहीं मानेगी न क्वर्मेंट क्या मानेगी यह प्रॉफिट गला था आपका मुझे तो टैक्स किस पर चीए साड़े 700 के साब से चीए तो आपको दुबारा कैल्कुलेट करना पड़ेगा क्या कि assuming टैक्स के लिए किसके लिए टैक्स के लिए और मुझे पता है ट्रांसर पराइज क्या होती है जो यहां रखोंगा वो यहां कट जाएगी तो मैं टैक्स अमाउट भी ठीक निकालनू राइट बही और नोशनल भी हो जाए तो क्या रखनू प्राइज साड़े साथ सो बलो क्लीर है बार्बे तो हम ट्रांसवर प्राइज किता रखें क्यों ताकि टैक्स की कैल्कुलेशन भी सही हो जाए और प्राइज नोशनल होती है इस पर कोई ट्रांसवर्ट होना किया जा रहा है जब ओवराल प्राफिट जोड़ेंगे तब तो यह आप आप अटोमेटिक लिए कटी जाएगा चलिए बताओ जल्बेशा कोस्ट हो क्या है बताइए यह अमांट कितना रहा है रिवेन यूगा पांस लाइक इंटू साड़े साथ सो कर लो न कितना 3750,000,000,000 चलिए कोस्ट बताइए हादी वेरिबल कोस्ट ले ले डिरेक्ट जल्दी बताओ कितनी है वेरिबल कोस्ट 600 डॉलर है वेरिबल कोस्ट देखो ना 600 डाइवन डॉलर कितना है कि बनाओगे तो बुरे बांस लागी बोलिए बनाओगे तो पुरे प्रांस लाग एक्स फैक्ट्री कोस्ट और बताओ वार्फे चार्जिच त्यान से बताना सोच समझ के फिर यह क्वार्मेंट के ड्यूटीज है क्या रेट है बताना क्वार्मेंट के ड्यूटीज का रेट बताओ ना तीस है तीसे तो है ताइवन डॉलर अब बताओ किस पर आएगा एक मिनट एक मिनट आवाई बताओ तीन लाख पचास जार क्यों एक मिनट आप बताओ तोलो तीन लाप जाच चर पर क्यों क्यों एक मिनट प्री सो नहीं हो जांएे तो इस पिक्चर पर ध्यान दो पिक्चर पर ध्यान दो समझ आ जाएगा बोलो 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 ये डेड़ला किसको दे रहे हो साउथ इस्ट कंट्री जो चाइना में है इस टेरेटरी से बाहर अब गववर्मन क्यों क्या को होगे इंडिया में दे रहे हैं तो तीसे रफे ले लो अरे भई जा भी बाहर जा रहा है तो देना ही पड़ेगा समझ महां किया बात इसलिए फिक्चर पना ज़ीँ Software यहां दे रहे हो यहां दे रहे हो इस चाइना से बाहर जा रहा है कही पर भी जाए इनको तो ड्यूटी देनी पड़े बस समझ में आगए अई ये डेड़ लाग पर ड्यूटी नहीं देते तीसर बेक काब जब ये डुमेस्टिक मार्किट में बिखते समझ में आगए बात बलो ये कहां बिखरे है डेड़ लाग चाइना से बाहर बिखरे है तो इस पर भी दो ड्यूटी जाएगी इसलिए ये पिक्चर बनाई थी है हमने चली बताओ समझ में आगए कितना फांच लाग और बताओ कौन सा गर्चाए हाँ जी हो गया तीसर रुबे छेससो और तीस और तो कोई खर्चा नहीं है मेरा चली भी बताओ छेससो लाग हाँ दी दोनों जोड़ दिये ना छेससो लाग चली बताओ ये यार करा दी ना का पिगंदी बलाब ये लिखू नहीं मैं ये लिख दूँ कुछ नहीं हो सकता यार बोलो ये बताओ इभी 31 लाग 31 लाग अब बोलो कितना प्रॉफिट आया 600 लाग 25 पसंट टेक्स दे दो अब ये करेक्ट प्रॉफिट है जिस पर टेक्स देंगे 25 पसंट कितना कितना बचा चली यहां जाओ रिवेन्यू C.I.P.L ताइवन डॉलर में जहान से करना कितना बेच रहे हम कितना बेच रहे हैं एक लाग हादे एक लाग 75 प्रॉफिट टीवी एक डॉलर तो ग्यारा जार के कितने बताओ सही जे बताना अब काटूंगा नहीं नाइन शेक्स प्रॉफिट प्रॉफिट तीन लाग पचास जार एलेक्स इंटू साथ सो पचास यह एलेक्स की है क्लिए रहे अपनी कॉस्ट बताओ यह तो ताइवन डॉलर में या रहा डैरेक्ट अपनी कॉस्ट बताओ कितने हैं अपनी कॉस्ट कितने हैं बताना 6200 और 115 6000 हाँ 315 divided by डॉलर में आ गए इंटू बो यह पर LED DV है यह कॉस्ट के है पर LED TV तो इंटू एक लाक 55 डॉलर में बना दिये हमने न भोलो क्लीर अपार्ट हादी चली अब हम CIPL कितना खर्चा करेंगे CIPL 10 रुपे shipment का भोलो और import duty shipment charges बताओ कितना बताना shipment का कितना है 10 रुपे इंटू तीन लाक 50 जार LX पर खर्च करें divided by क्लीर पार्ट और बताओ import duty कितना 10 परसंट कितना आ रहे 150 तो डारेक्ट साथ सास्टों का निकालो बहुत पहले convert करो फिर दुबारा करो रास्ते में नहीं पहले घर जाएंगे फिर वापिस आएंगे भाई जहां खड़े हो वहींचे चल पड़ो साड़े साथ सो है ना इसका 10 परसंट अब पहले multiply by 2 करो फिर divided by 2 कोई फायदा बचिए डारेक्ट डॉलर में आतो गया हाजी 75 ताइवान डॉलर इंटू बोलो 3,50,000 LX पर दे रहे हो ना बोलिए डाउट आ रहा है आपको चल अब ऐसे देख रहे हैं ना चल फिर डाउट आपको फेक्स कॉस्ट प्रॉफिट के लिए कितनी है मतलब 118,258 376 डिवाडिट बाई और कुमसा खर्चा है हाजी और बताएगे ये 1490 पर लोग है क्या नहीं दे रख्खा ना कोश्ट में तो उठा लेते सारी चीज़ा ऐसे सोचे नहीं लेंगे बोलो अज़ा क्यों नहीं लेंगे बिता हो ऐसे नहीं था कोश्ट में तो दिया हो तो साब लेना होता है जल्दी जोड़ो फटा फट अब कर लेना चलो बी बी चाहिए हाँ एट आगे भी बोलवाई यह कहलाता है आगे एट फॉर एट सेक्स फट देबल जी चली माइनस कर दो हादी A minus B चलो कर देना minus करो जलो फटाब के 1 00 6 3 7 5 चले rate बताओ tax का इंडिया का है 30% add the rate 30% हादी किता हाँ रहे है tax हादी 3019 1250 7 0 6 2 5 7 0 4 6 2 5 0 6 2 5 0 7 0 7 0 4 6 2 5 0 7 0 4 6 2 5 0 चले हादी दोनों का profit जोड़ दो बाप लेके overall profit of the company overall group group कितना आगे जोड़ दो 450 lakh profit after tax जोड़ना है plus 70 double 4 6 to 5 0 double 1 यह आ गया profit after tax ज्यान से आगर हम एक मट सुन लो यहाँ पर transfer price रखते कितना 600 65 डॉलर यहाँ 665 रखते यहाँ पर भी 665 आता समझे लो tax बढ़ जाता मैं नहीं देता हम tax बढ़ावा क्यों देते हम tax कम देते तो वो लेते नहीं हम ज्यादा देते नहीं पर यहाँ आप 665 रख सकते थे दोनों में कोई दिक्कत एक होती यहाँ टाइम लगता दुबारा यह profit tax के लिए आप क्या करते ही दुबारा calculate करते ही it should be 750 तब जो profit आता उस पर tax आता ही समझे रहे हो तो calculation unnecessary बढ़ जाता प्राइस हो कुछ में रखने में कोई दिक्कत नहीं है but tax के लिए फिर दुबारा 750 चाहिए था तो पहली रख लिया 750 तो उसी पर tax दे दिया बहुलो समझे आगे बाद भी चलिए अब break के बाद करते है calculus वाला part बाइस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 हादी ठादी यह देख जो लेखिए नेस पर देखिए. ठांदी यह देखिए डास देखिए बादी यह वा आखिए. हाजी concept है with application of calculus हाजी calculus वाला part जो हम pricing topic में कर चुके हैं ठीक है वो एक बात slightly revise करने हैं देखें जल्दी से हाजी concept of profit maximization अलब calculus के application हाजी एक बार रवाइस के लिए सारा concept जो pricing में किया था सबसे पहली बात profit maximum होता है जहां पर marginal revenue marginal cost के बराबर राइट देखें profit is maximized when marginal revenue equals to marginal cost right marginal revenue यह एक बार रवाइस कर चुके हैं सारा additional revenue due to additional sale of one unit that is derivative of derivative of total revenue function right total revenue function कैसे बनाते हैं हम हाजी price multiply quantity यही तो बैस सेल कैसे होता है price into quantity पुई सारा concept है price function क्या होता है a minus bx right a यहां पर क्या होता है a is the very very highest price very very highest price जहां पर कोई भी हमसे goods नहीं खुरिए था वेर demand becomes equal to zero इतनी high price रखो कोई भी आपसे नहीं खुरिएगा वो a अब बेचना तो कम करना पड़ेगा तो b बताओ क्या कहलाता है technically नहीं simple भाशा में ठीक है आपने बताया पर b क्या होते बताओ एक अतिरिक्त unit को बेचने की वज़े से price में कितना कमी reduction in price reduction in price due to sale of one traditional extra unit और x quantity यह price function बन जाएगा एक अतिरिक्त unit को बेचने की वज़े से price में कितनी कमी ठीक है हादे तो revenue function क्या बनेगा अमरे पस a x minus b x square इसका derivative करोगे with respect to x यह क्या कराएगा marginal revenue x का derivative 1 x square का derivative 2x तो यह कहला है हमारा क्या marginal revenue यह derived कर चुके है सारा pricing में अब वो तो दुबारा नहीं करें न चलिए marginal cost क्या कहोगे marginal cost को बता cost of one additional unit that is variable cost यह यह derivative of total cost लेकि marginal cost marginal cost होगे नट के लिए सबने लेकि marginal cost that is cost of one additional unit एक अतिरीक तिन बनाने की cost that is variable cost क्योंकि और एक बनाओगे तो fixed cost का खर्चा नहीं आता means derivative of total cost function total cost function कैसे बनाते हैं variable cost पर इनिट इंटो प्लस इसका derivative एक्स का डेरीटी बन हो जाएगा और फिक्स कोस्ट का 0 तो profit कब होगा maximum profit will be at maximum level when marginal revenue equals to marginal cost हाजे यानि यानि ए माइनस टू बी एक्स किसके बराबर यहां से एक्स की value नहीं कर लोगे और यह concept कैसे बता लगेगा कोशन में लगाना है जब आपको A और B दियो होंगे very very high price दिया हो और price reduction दिया हो तब इसका वला यह वला concept लोगे अप्लाई करना है this concept is applied this concept बाई एक्जाम बे थो नहीं कर अप्लाई the concept of calculus तब को देखना है this concept is applied when the value of A and B are given A कमल a very very high price और B कमला reduction in price for additional duty यह दोन दियो अप्लाई प्राइस फंक्शन दनेगा चलिए इसके बेस पर देखो question number देखे पड़ा 29 पड़ा देख पर अपने है कि अवार पर देखे फ्राइस पर स्बैब्स देखे पर देखे पर देखे देखे लो यह कि अवशब अप्राइस आप ऑग ऑग हाड़ी पढ़िए हाड़ी पढ़िए हाड़ी पढ़िए हुआ हुआ है पढ़िया देखी क्या करता है इस्टन कंपनी लिमिटिड हैस्टू डिवीजन दो डिवीजन है कैसनब बागी डिवीजन CBD और WD दो डिवीजन है CBD और WD CBD मैनिफेक्चर्स कैसनब बागी डिवीजन अब लब हर डिवीजन अपना प्रोड़क बना रहा है नाम दिये तू प्रोड्यूज ए वैगन WD नीड्स फोर कैसनब बागी अगर यह साइलेंट होता हो तो 1 इस्टू 1 बेस अब क्या कहा रहा हो एक WD बनाने में चार इन्पुट चाहिए CBD के आउट्पुट एक WD बनाने में CBD का चार आउट्पुट जो हमारे लिए इन्पुट होगा CBD is the only manufacturer of कैसनब बागी एंड सप्लाई बोथ WD और आउटसाइड कस्टमर चलिए डिटेल्स ओफ CBD और WD यह फिक्स कॉस्ट है वेरिबल कॉस्ट दो लाख बीच जार और चार लाख चार लाख स्टी जार रपे में जो हम यहां से ले रहे हैं वो शामिल नहीं है कैपस्टी 320 और 12 मार्किट रिसर्च इंडिकेट डैट डिमांड इन दा मार्किट पॉर इस्टन कंपनी और डिफरेंट कोटेशन एज फॉर कैसन अबबगी मतलब यह CBD अपना प्रोड़क्ट जो बेच रहे है कोटेशन प्राइज 320,000 नो टेंडर विल बी अवाड़िट इसका मतलब कोई टेंडर नहीं आएगा कोई आप से लेने नहीं आएगा तो 3,20,000 रपे में अगर आप प्राइस कोट करोगे तो खाली बैठे दोगे कोई आपके पास लेने भी नहीं आएगा यानि यह वेरी वेरी हाई प्राइस यह है यह आपको दे दिया बट बेचना तो है समान दिमांड विल इंक्रीज बाई 30 कैस नब बहोगे विल एवरी 10,000 रिड़क्षन इन प्राइस बिलो 3,20,000 अगर आप 10,000 रुपे कम करोगे तो 30 बिख जाएंगे यह नहीं कि लॉट 10,000 रुपे कम करने पर कितने बिखेंगे 30 तो 30 को बेचने के लिए 10,000 एक को बेचने के लिए 30 को बेचने के लिए 10,000 रुपे कम करने पर एंगे तो एक को बेचने के लिए 10,000 डिवाडिन बाई 30 कितना आया 333 रुपे 33 पर से यह भी के लाया चलिए फॉर वेगन कोटेशन प्राइज 17,10 रुपे में कोई भी आपसे नहीं लेगा बट डिमांड फॉर वेगन विल इंक्रीज बाई 2 वेगन विद एवरी 50,000 डिदक्शन इन प्राइस बिलो 17,000 क्या मतलब है इस बात का पचास जार रुपे अगर आप कम करोगे तो दो बिग जाएंगे यहीं दो बेचने के लिए 50,000 एक के लिए 25,000 calculate थ्यान से पढ़ना unit quotation price of वेगन मतलब वेगन ये यहीं तो output WD का product कितने रुपे में बेचे that will maximize company profit for the year तो बताओ final product में कितने रुपे में बेचू ताकि company का profit सबसे ज़ाद हो वासन में आगी तो profit कहा maximum होगा जहां marginal revenue marginal cost के किसकी WD की किसकी WD clear बाट बे अब WD बनाकर बेचने में वो जहे 4 क्या चाहिए CBD का output चाहिए बो तो CBD अपना output कितने में देगा वो मेरी cost होगी हमें price किसका बताना है WD का हमें price किसका बताना है WD के WD के लिए input CBD से जाएंगे 4 तो पहले मुझे क्या चाहिए CBD कितने में WD को देगा वो input cost हो जाएगी पताओ कितने में देगा बोलो CBD अपना output WD को कितने में देगा बताओ क्यों जान से पड़ो जान से पड़ो भई हादी वो तो ये एक बात कहा रहा है CBD के बल मैनुफैक्चरर है अलब WD बजार से नहीं खरीज़ तब देख ठीक है ये अपना output हादी क्या कहा रहा है supply बोथ WD करता है supply करता है इसको भी और बजार में भी अब बताओ जल्दी question silent है question silent है इसका मलब capacity spare है जब spare capacity है तो variable cost पर बात ही कहता है बढ़ो ये कहा गहा रहा है competitive market में बेठ रहे है जान से बढ़ो supplies मलब supply करता है किसको WD को भी और बजार में भी तो ठीके बस हम तो दोनों को देते है तो इससे ये थुर्णा समझ में आगए कि हमार बस spare capacity नहीं है question silent है capacity के लिए तो क्या मानोगे spare capacity तो कितने में transfer करेंगे इसको variable cost पर तो लो समझ में आगए लिखिए हादी लिखे as cbd has sufficient spare capacity क्यों कि हमारा question इस बारे में silent है right hence cbd would like to transfer at its variable cost कितने हैं देखना दो लाक बीस अजा पर unit question silent है clear बाट बे नहीं पर लो कितनी demand कितनी कहां जाके रुकेंगे पता नहीं वो तो बस एक sentence दिया है question is silent about the capacity constraint बदल टोटल के बस टी मेरे पस कितनी है 320 की है ना अब तो 320 में कितना बजार में बेच रहूं मैं ये बता दो तो फेही वही तो एक नट 320 की capacity में मैं कितना बजार में बेच रहूं ये तो मुझे नहीं मालूम ना with है sorry will नहीं with है with every 10,000 पे कम करोगे बजार में तो 30 बिग जाएंगे तो कहां तक कम करूँगा मैं 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 25,000 कहां रोपूँगा ये कहां कहा रहा कि मेरा objective profit maximization कहा है CBD का अब ये policy भी तो हो नहीं चाहिए ये कहां कहा रहा है वो तो कहा रहा है 10,000 पे कम करोगे तो आपका कितने unit बिग जाएंगे CBD में 30, 10 बिग जाएंगे 10 बिग जाएंगे 30 बिग जाएंगे तो ये थोड़ना कहा रहा है कि मेरा objective profit maximization क्या हो सकता है demand ही ना हो इतनी जितना हम बेच भाए ये तो एक sentence दिया हो तो एक relation दिया उसमें ठीक है और ये भी तो हो सकता है चलो कोई problem नहीं कि मेरा profit maximum वहाँ पर हो ताकि मैं 320 में से केवल 70 पर मेरा profit maximum वहाँ है और उनको कितना चाहिए WD को केवल 12 into 48 तो चाहिए उनको केवल 48 तो चाहिए अड़े नहीं तो हमें पता नहीं ना और ये तो एक सरफ एक समझाने का point है policy नहीं है profit maximization की हाँ तो ये CBD में कहनी रहाना कि हम कितना बेचें बजार में हमारी कोई policy नहीं अभी वो तो कहला है 10,000 कम करूंगो तो मैं इतने बेच लूँगा और quotient's island है तो इसका मतलाब हमारे पास इतनी capacity spare होगी जितना हम उसको transfer कर पाए अगर हमारी policy होती CBD की और फिर क्या करते उतने यूरिन निकालकर balance क्या करते spare capacity निकालते पर आप नहीं क्योंकि उस बारे में question silent है कोई policy matter हमारे पास नहीं दिया इसलिए कहा रहे हम spare capacity है चलिए बता हो WD के लिए अब हमें WD की policy चाहिए ना for WD आदे WD के लिए क्या करते है वो unit quotation price जहां पर company का profit हाँ जी maximize हो यह क्या रहे बोलो profit maximization profit maximization बता हो कितना होगो when marginal revenue equals to marginal cost चलिए पहने marginal cost बना ले बोलो WD के लिए कितने होगी marginal cost बता ना बोलो चार लाक 80,000 plus 2,20,000 into 4 multiply x ही तो होगा यह एक की variable cost होगी ना x level of output fix cost कितनी कितने हागी variable cost बता हूँ तेरा लाक 60,000 यही है चलिए इसका derivative कर दो बोलो that is variable cost कितने हाज़ेगी 13,00,000 into 1 plus 0 चलिए अब माधनल लिवैनि बता हूँ अजिए अच्छा सरी अच्छा सरी चलिए revenue बता हूँ price function बताओ पहले तो price function क्या होगा a-bx a कितना है पेर पास इसमे wd 17,00,000 final product की बेचोगे न 17,00,000 very very high price b बताओ 1,30,000 बेचने की वज़े से price कितना कम करोगे बलो 2 बेचने के लिए 50,000 2 के लिए 50,000 तो 1 के लिए कितना 25,000 price function कितना होगे 17,00,000 10,00,000 minus 25,000 into x revenue function price into x कितना है 17,00,000 10,00,000 into minus चलिए अब इसका derivative कर दो ये किलाएगा marginal revenue कितना हैगा 17,00,000 10,00,000 minus 2x होगे न प्रोफिट का मैक्सिमाम होगा हादे बलो 17,00,000 10,00,000 minus माधिरल कॉस्ट होगे न करो x की value कितना है 7 unit of wd ये ही आ रहे इसका मनब 12 में से capacity बारा किया न अगर 7 बेचोगे तो profit सबसे जादा होगा price x की value कहा प्लेस कर दो price में पी बता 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 हाँ अगर पंद्रा लाग 35,000,000 पर बेचोगे 7 unit wd को profit सबसे जादा होई कंपनी का profit है क्योंकि फानल प्रोड़क्ट है जादा जादा फानल प्रोड़क्ट होगे न वो कर रहा है quotation price of wagon wagon की price पूछ रहा है wagon की price पर company का profit wagon की price के लिए input ले तो लिया हमने ठीक है अच्छा क्या प्रोड़क्ट हा रही बता वो तो overall profit हो जाएगा न अब ध्यान से पड़ो वो कह रहा है price बताओ किसका wagon का बताओ wagon के price पर wagon का profit maximum थी है जिस पर company का overall थोनना कह रहा है that will यानि wagon की price पर overall थोनना कह रहा है कैसे होगे overall यह इस लाइन को पूरा पड़ो न calculate the unit quotation price of wagon की price बताओ न जिस पर wagon का profit maximize हो यह नि उस पर company का हाँ अगर वो कहता कि wagon की price बताओ so that overall फिर वो price की बात नहीं करता फिर वो यह कहता calculate the price for cbd and wd फिर वो यह कहता so that overall profit of the company to be maximize फिर वो यह कहता अब तो कहता कि एवर wd कितने रुपे में बेचें ताकि उस पर company का profit जादा हो तो जो wd कमा के देगा वो company को कमा के देगा clear part यह दूसरा आप spare capacity आएसे भी निकाल सकते हो calculation जाद हो कि जरूत नहीं कि cbd की capacity कितनी है हमारी तो ठीक है 320 में आप चेक कर सकते हो किसाद 10,000 रुपे के साब से मैं बेच हूँ तो यहां पर इसका profit सबसे दादा किस पर होगा समझ रहे हो उसके बाद तो नहीं बेचेंगे ना तो उसके बाद इसको कितने चाहिए इसको कितने चाहिए चार यूनिट वहला maximum capacity कितनी है 12 यह maximum capacity पर भी नहीं होगा कम पर ही होगा तो maximum पर भी ले अगर तो 48 चाहिए तो यह 48 से कम पर ही इसका profit maximum आएगा ज़रूत नहीं यह चक करने कि आप करना चाहो तो कर भी सकते हो चलो second part में कूछ देखो जहां से बनार बताओ क्या कर रहा है calculate the unit quotation price किसकी वैगन की ठीक है यही बात है that is likely to emerge if divisional manager of CBD and WD both set quotation price calculated to maximize divisional profit from sale to outside customer बजार में बेच कर वो profit कमाए और हर division की क्या चाहे हर divisional manager क्या चाह रहा है profit को maximize करना चाह रहा है बजार में बेच कर and transfer price is set at market selling price बास अदमागी क्या कहना चाह रहा है बताओ ज़रू CBD और WD दोनों के manager दोनों के manager क्या चाहते हैं बोलो अपने profit को maximize करना चाहते हैं कैसे अपने profit को maximum करना चाहते हैं जब वो अपना अपना output कहा बेच है बजार में बेच है क्लिर पाट भी आप 320 में बजार में बेच लेंगे कितना unit पचास सो सत्ता रसी यही तो क्लिर पाट भी समझा आगे नहीं क्लिर है अब CBD कितने unit transfer करेगा एक बनाने में चार तो वो कितने में transfer करेगा कितने में transfer करेगा बताव कोशन में लिखा है and the transfer price is set at market selling price market quotation यहनि जिस price पर वो profit maximize करेगा इसका लए transfer price equals to क्या होगी market price बोलो clear होगे पाट अब transfer price variable cost नहीं होगी रईट अब वो कह रहा है CBD अगर अपना output बजार में बेच कर profit क्या कर ले maximize कर ले CBD अपना output बजार में बेच कर क्या करे maximize तो जिस price पर maximize होगा उस price पर हम WD को transfer करें और फिर WD उस price पर लेकर बजार में बेच तो बताओ WD कितने में बेच ताकि WD का भी profit maximize हो बात संब्दा आगे कोश्चन संब्दा आगे बहले जिए बता हूँ हाली good out to repeat करूँ WD और CBD दोनों के में बेच क्या चाते हैं profit maximum अपना अपना बजार में बेच कर ये एक बात हो गई दूसरी बात CBD अब ये कहेगा जिस प्राइस पर मैं बजार में बेच उगा ताकि मेरा profit उस प्राइस पर मैं आपको transfer करूँगा तो ये उस प्राइस पर लेकर अब कितने में बजार में बेचे ताकि इसका profit maximize बालो clear है एक बार read कर लेते हैं calculate the unit quotation price किस की wagon की ठीक है price तो final product की चाहिए वो मांग रहे last में that is likely to emerge जो create हो अगर if divisional manager कौन से CBD और दोनो price quote करें कौन सी price quote करें calculated to maximize divisional profit from sale तो दोनो अपना अपना output बजार में बेचे और profit को maximize करें मतलब 320 में से उतने बजार में बेचे जिस पर इसका profit maximum ये उतने बेचे जितने इस पर profit maximum पड़ ये profit maximum इस तभी कर पाएगा जब इसको मिलेगा तो वो करें इसको यहां से कितने में मिले जितने रुपे में ये बजार में बेच कर profit को maximize करना चाहता है बलो के लिए रोगे पाट तो सब से वहले क्या चाहिए हमें CBD कितने रुपे में transfer करे right भी transfer price not at variable cost now transfer price हाँ जी now पहिच्च ये तो final product WD का ना but transfer price क्या होगी transfer price is not at its variable cost अब transfer price variable cost नहीं है क्या है transfer price जबकि transfer price is set equal to हादी market price of CBD where where CBD would be able to achieve maximum profit बलो क्लिर हो का पाट बही है हाज जहाँ पर CBD maximum profit achieve कर पाए उस price पर transfer price रखी जाएगी सब्सक्राइब आगे तो सब से पहले CBD का maximum profit देखो for maximization of profit of CBD क्या कहोगी हाँ CBD के profit maximization के लिए बताओ क्या कहोगी हाँ जी वेन marginal revenue equals to बलो marginal cost that is derivative of total cost total cost sorry total cost function बताओ क्या आएगा variable cost दो लाक बीस जार into x plus राइट चली इसका derivative कर देते हैं that is बलो किता हैंगा दो लाक बीस जार clear part भई यह किसकी है variable cost marginal cost CBD के आप प्राइस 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 फंक्शन क्या होता है आज एक कितना है CBD का तीन लाक बीस जार very very high prices इस पर कोई खरीदे रहेगा नहीं B एक अत्रिक्त बेचने की वज़े से price कितना कम करोगे कितना 30 बेचने के लिए 10,000 एक के लिए कितना कितना हैगा चली price function तीन लाक हाँ जी revenue function price into x बलो इसका derivative कर दो हाँ यह ऊज्चल इसका ā करिए डेरिवेटिव पता तीन लाथ बीस अजा इंटो 1 मिनस इंटो 2X बलो मार्जनल लिवन इकोस्टो मार्जनल कोस्ट बताना कित्मी थी दो लाख बीस है एक्स की वेल्व बता एक सो पच्चास अब देख़े एक में रगण मैं यहां से यह पहले कैल्कुरिल कर भी रहे था अपने समझने के लिए तो कैपस्टी कितनी हैं सीबीडी की 320 क्लियर बाट एक सो पचास पर फाइदा सबसे जादा है तो स्पेर कैपस्टी कितनी बज गई 170 उनको तो मैक्सिमम कितने चाहिए 48 स्पेर कैपस्टी तो हुई यह कर रहे जरूत नहीं है क्योंकि डाटा नहीं है हमारे पास को पूछ भी नहीं रहा साइलेंट की बात कर सकते हैं ठीक है चली अलब इतने होंगे कि वो स्पेर कैपस्टी की बात करेगा ठीक है अलब नही कि अलब ऐसा नहीं होगा कि 320 के जगे यहां पर 160 हो जाएं फिर उसको बताना पड़ेगा यह मतलब कहने का यह तो सरव एक reconciliation की बात कह रहे है क्योंकि question silent तो वो बताएगा अपने अब हम check नहीं कर पाएंगे यह तो requirement ही इसलिए calculate करा ठीक है बताओ 150 पर profit सबसे जादा होगा price बताना protein price function price function लाओ demand function बोली price function बताना 3,20,000 x यही था करो into करो कि दो लाख सत्तर हजार रुपे पर बेचेंगे कितना यूरिट कि एक सो पचास तो मतलब अगर हम कि तीन लाख बीज़ार पर रखेंगे तो कोई नहीं खरीदेगा तो तीन लाख बीज़ार पर से कम करते करते दो सत्तर पर आ जाएंगे ताकि मेरा profit सबसे जादा हो कितने unit एक सो इससे जादा नहीं बेचुँगा profit सबसे कम होता जला जाएगा बलो clear बाट बे तो इस price पर profit सबसे जादा तो इसी price पर transfer करोगे कोशन में कह रहा है इसलिए अब इस price पर transfer अगरो तब WD को कितने में बेचने को कहोगे ताकि उसका profit जादा हो clear बाट यहां total कह रहा है दोनों को क्योंको दोनों के बाद आगी ना चली now ha जी if transfer price is set at two lakh kitna two WD then ha जी profit of WD would be would be maximum when its marginal revenue बराबर marginal cost WD का marginal revenue WD के marginal cost के बराबर हो बताओ marginal cost कितने है total cost बताओ पहले तो WD की बोले भे WD के total cost बताओ कितने है 4,80,000 यह variable cost है ना हमारी 4,80,000 बोलो प्लस 4 हमें चाहिए WD को कहां से CBD से वो एक देगा 220 में नहीं 270 में समझ आ गया 220 की जगे 270 यह variable cost आ गई multiply प्लस प्लस चलिए इसका derivative करता हूँ बो पंद्रा लाख इंटू वन प्लस बोलो समझा गया यह फर्स्ट अब सेकंड बता हूँ इसका WD का माजलर रिवेन भी यह यह यहाँ इसकाट नुक्त आ हिर्णों बताओ WD का वांसलर रिवेन्यू, आज इंडिरेक्ट कर ले, बोलो, रिवेन्यू फंक्शन, क्या होगा, प्राइस इंटू एक्स, ए कितना है बताओ, सत्रा लाख, दस अजार, माइनस B, B बताओ, पच्चिस अजार, A माइनस BX, इंटू एक्स, ये रिवेन्यू फंक्शन होगे है न, पच्चिस अजार कैसे आया, पच्चास अजार रुपे कम करोगे, दो के लिए, एक के लिए कितना, चलिए, सॉल करना, सत्रा लाख, दस अजार, अलिए, माइनन रिवेन्यू, क्या हैगा, पूट करता, अज़े, माइनन कॉस्ट कितने थे, एक्स के वैली, कितने, तीन इनिट, अब तीन पर प्रॉफिट ज्यादा होगा, रिट प्राइज, सोना लाख, पैंतीसे, क्लेर बार्ट बेंगे, हाँ जी, तो क्या कहना चाहते हैं, सीबिडी, और डब्लो डी, क्वांटिटी, कितने आ रही थी सीबिडी की बताना, एक सो, पचास पर, प्राइज, कितना, दो लाख, सत्तर, डब्लो डी, तीन इनिट, प्राइज, 30-35, चली होगे के लिए, ये दोनों इतनी-इतनी क्वांटिटी, बेचेंगे बजार में, तो प्राफिट इनका मैक्सिमम होगा, वह लो भी समझ महां गया, चली, 20 बैस, देगे, सिंपल सी बात है, जाँ तो सनो, अगर मैनेजमेंट, ट्रांसफर प्राइज फिक्स करते हैं, जाँ तो सनो, अगर मैनेजमेंट, ट्रांसफर प्राइज फिक्स करते हैं, किस पर या तो market price या फिर cost plus markup कर लिए जैसे अभी था cost plus markup तो हमारे पास कोई decision breaking का part नहीं होता न तीसरा method था cost ratio यही था transfer price to be fixed by या तो management या फिर management accounting management अगर fix करते हैं तो क्या था या तो market price के साब से बताएंगे यह cost plus markup या फिर cost ratio method अब यह कब apply करते हैं जानतों देखो अगर supply division का output marketable नहीं हो जानतों सोना अगर supply division का output marketable नहीं नहीं है का मतलब saleable नहीं है सर मतलब इस तरह सा output बना के दे रहे हैं कि वो market में कोई नहीं खरीता राइट भी जैसे मालों शर्ट है पहला division क्या कर रहा है क्या अपड़े को लेकर काटता है दूसरा stitching तीसरा packing तो सर कटावा कपड़ा ना तो मैं बेच पाऊंगा और नहीं मैं खरीद पाऊंगा क्यों कस्टमाइज होता है वो आपके लिए कस्टमाइज होता है तो इसका मतलब सर पहले division का output ना तो marketable है और ना ही B उसको बजार से खरी सकता है अब A division अपना सारा output किसको देगा B को देगा तो इसका मतलब सर जब marketable नहीं है जब marketable नहीं है तो दिक्कत क्या रही है price कैसे decide हो market price तो है नहीं तो decide कैसे हो और cost plus margin पर B agree नहीं करता cost plus margin पर B agree नहीं करता या A B agree नहीं करते तो उस case में हम यह कहते हैं ठीक आप एक काम करो company का profit निकान लो company का profit निकान लो और वो profit है तो दोनों की वज़े से है तो दोनों की वज़े से क्या वो profit बराबर बराबर बाठ देए नहीं हो सकता इसरे मन नहीं है A अगर मान लो bicycle chain बना रहे हैं और B उसको लेकर handle, cover, rim इस सारी चीज़े बना रहे हैं और assemble कर रहे हैं तो सर बाइसिकल में chain की cost तो कम होगी और काम भी कम होगा जब कुछ दूसरे division का काम भी ज़्यादा होगा और cost भी ज़्यादा होगी तो ऐसे case में profit को बराबर बाठना unfair होगा इसका मतलब हम profit कैसे बाठने दोनों में according to work तो जिसमें ज़्यादा काम होगा वहाँ पर cost भी ज़्यादा होगी इसका मतलब total profit company का कैसे बाठने cost ratio में बाठने और फिर एक appropriate price निकाल ले तो यह method कहलाता है हमारा cost ratio में राइट लिकिए वेन the output of supply division is not marketable not sellable हाँ जी जब supply division का output marketable नहीं होता है यानि cannot be sale in the market that is not possible to sale in market right भे यानि तब उस case में market price determined में नहीं हो सकते है इट्स वेरी डिफिकल्ट to analyze to determine the market price sir जब marketable ही नहीं है तो market price हम calculate कैसे करें राइट भी हाँ जी जिससे transfer price calculate करने में problem आती है resulting problem to calculate to calculate transfer price then तब हम क्या करते हैं we should calculate overall profit of the company अब यहाँ एक रीजान आता है किसा ठीक है ना marketable नहीं है तो cost per transfer कर दे cost per transfer करेंगे तो performance valued नहीं हो पाई लिख दें के पार में हाँ जी तब हमें क्या करना है company का profit निकाल दो and distribute such profit such profit between division किस में supply में और receiving में बाट दो in the ratio of in the ratio of अजी cost involved यानि ज्यादा cost it's not reasonable to transfer at cost due to evaluation of evaluation of performance ये बिलकुल हो पाएगा cost कम नहीं करी काम ही कम है cost according to work यहाँ पर यहाँ पर ये presumption लेके चलते हैं कि cost will incur according to their work unnecessary ज्यादा cost नहीं आ रही है cost here means budgeted cost cost here means budgeted cost अभी लिख रहे हैं कि यह नहीं है कि हमारा काम तो कम है हम profit हिस्सा लेने के लिए ज्यादा cost खज कर दे समझ रहे हैं तो वो नहीं वो तो फिर actual cost आ जाएगी न हम कौनसी cost की बात कर रहे है budgeted cost लेर पाट चलिए cost here means हां दे total cost as well as budgeted cost total cost का मतला variable cost plus fixed cost for example अगर हम बात करें एक company में final product हम बेच रहे हैं suppose 10 लाक रुपे में एक ही cost मालो है 2 लाक रुपे B की cost suppose है 3 लाक रुपे total cost कितनी 5 लाक तो company का profit कितना हो गया 5 लाक हादे अब यह तो होने सकता कि A सारा transfer कर दे cost पर और सारा profit फिर B में आ जाएगा तो B की performance हो जाएगी A के बेगर B काम नहीं कर पाएगा तो profit बात होगे हादे यह company का profit A का हिस्सा कितना आएगा A का share A का share हादे क्या कोगे total cost कितनी है 5 लाक पर कितना profit 5 लाक 5 लाक की cost पर 5 लाक का profit तो 2 लाक की cost पर कितना profit कितना आ गया 2 लाक formula के साब से कर ले profit upon total cost multiply A की cost क्लिर पाट पर बी का profit हादे 5 लाक रुपे की cost पर कितना profit 5 लाक का तो 3 लाक पर कितना है क्या बनेगा formula total profit divided by total cost multiply B की cost A कितने पर ट्रांसफर करेगा हादे A का transfer price transfer price value cost plus share of profit profit A की cost कितना है इसमें 2 लाक A का profit 2 लाक तो इसका अलब एक की जो transfer value आएगे वो कितने आएगी चाला divided by quantity divided by quantity this is the method to analyze the transfer price on the basis of cost अब यह conceptually तो वहाँ लागाते है जहां पर marketable ना हो बट वह पूछ सकता है मेरा product marketable है बट cost ratio method से क्या होगा तो यह नहीं है कि question में marketable है तो यह method नहीं लगेगा समझे लो marketable होने के बावजूद भी उसकी requirement तो बन सकती है पर यह ideally कहां लगाओगे जहां marketable नहीं होगा but it never means किसर marketable है तो यह method मैं नहीं लगा रहा management आपसे पूछ सकता है कि marketable तो है बट अगर मैं cost ratio method follow करूँ तो transfer price क्या हो clear पर दे तो cost ratio method का दूसर नाम यह भी है profit shared method लेकि cost ratio method is also known as cost ratio method is also known as shared profit shared profit relative to cost involved shared profit profit को बातो shared profit हाँ दे relative to cost involved मैंदब cost जतनी involved है उसके relation में profit बातो right that is called cost cost method transfer price में हम आके चलते हैं ठीक है तो जब आपसे यह मांगे advice सला दो ठीक है क्या कुछ और alternate है transfer price model का कि आप कुछ हमें और सला दो हम जब management accountant यहनी CEO consider कर सकता है if divisional जो supply manager है they are against the existing transfer apply policy ताकि divisional head का attitude हम change कर पाएं समझेगे तो उसको बलते हैं dual rate transfer price two point transfer price क्या बलते हैं उसको क्या बलते हैं उसको two point transfer price two point transfer price right that is dual rate that is dual rate टीक है यह कब कहते हैं हम जब divisional head supply division के आड जाएं कि नहीं सर हम variable cost पर transfer नहीं करेंगा कुछ और सुजाब तो टीक है तब उस case में CEO यानि management accountant के पास दूसरा alternative method होता है तब हम इसको करते हैं यह पूछा आपसे question में advice दो सना दो जब कोई जिद पर आ जाए तो दूसरा भी मौका देखते हैं कि यह लड़ो मत मेरे पास एक और तरीका भी है टीक है advise alternate advise alternate transfer price model alternate को दूसरा method समझाओ ताकि लाई खतम हो हमें लाई तो खतम करनी है ना किस दिने से ठीक है that chief executive officer मतला management accountant right may consider right क्या वो consider कर सकते हैं can consider right क्या दूसरा कोई alternate तरीका है हमारे पास right में if अगर they are against the existing policy if they are against the existing policy जो existing policy है क्या है existing policy spare capacity है तो variable cost पे transfer करो ठीक है right क्यों in order to in order to change in order to change the attitude of divisional manager of divisional head right अगर आप से यह पूछे बास समझ में आगे अगर कोश्ट में यह वाला point आ जाए अगर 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 प्यृट अगर आप अगर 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 टो एक्जिस्टिंग पॉलिशिक अवलब जस्पेर कपस्टिया तो वेरिबल कॉस्पे ट्रांसर कर देना चीए ना ताकि डिविजनल हैड का अठीट्टूट बदले खिक बात अभी चलिए अब इस पर आते सब से पहले हूं चाहां दूसर नोट कर लिया यह हाजी क्या कहना करें यह कहते हैं जब सप्लाई डिविजन के पास स्पेर कैपस्टि हो सप्लाई डिविजन के पास स्पेर कैपस्टि हो खाली बैठ है वो जो गूट्स रिसीविंग डिपार्मेंट को चाहिए बना सकता है कोई समस्या नहीं है खाली बैठ है और अपना गूट्स बजार मे बेच रहा है ओके और खाली भी बैठा है स्पेर कैपस्टी भी है काईजेच तो कर देना चाहिए न वेरिबल कॉस्ट पर वह नहीं मान रहा रहा है यह नि बजार में डिमार्ड हमारी कम है और मेरेपास अविलेविटी जादा है तो स्पेर कैपस्टी हो गई ठीक है तो रिस जादा में दूँगा तो रिसीविं डिपार्मेंट के रहा है कि भाईया फिर मैं बजार से ले लेता हूँ तो ऐसे कि इसमें कंपनी का लॉस होगा न तो कंपनी दो खाटे में नहीं जानी चाहिए तो बाते हो गई सप्लाइड डिविजन के पास पेर कैपस्टी है और पर ट्रांसफर करें ये चाहता हूँ ठीक है क्योंकि सपेर कैपस्टी है बट डिविजनल मैंनेजर कौन सा सप्लाइड डिविजन का ये कहता है मैं क्यों ट्रांसफर करू वेरिबल कॉस्ट पर इसे मुझे क्या फायदा होगा मैं तो नहीं करता तो इस केस में अब हमारी लड़ाई कैसे होगी, पर इतना लिखने एक बार जरा, right, हम क्या कहना चाहते हैं, if supply division if supply division has sufficient spare capacity यानि हमारे product की demand हमारी कम है और availability जाद है, तभी तो spare capacity होगी ठीक है, मिरे पास spare capacity है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमारे पास spare capacity है, ठीक है, और हम अपना goods बजान में बेच रहे हैं, and at present supply division supply division selling its output to the market मैं अपना goods बजार में बेच रहा हूं, ठीक है, right, but हम variable cost देने नहीं चाहरे, ठीक है, but not ready, but not ready to transfer, but not ready to transfer, okay, मैं नहीं transfer करना जाता, on product ठीक है, किसको, to receiving department to receiving department, at variable cost, वो नहीं चाहता है, variable cost पे transfer करना, ठीक है, करना मैं नहीं करता है, transfer, क्योंकि, मेरी performance इसे, मुझे क्या फायदा होगा, right, just, क्यों, due to, due to performance evaluation, due to performance concern, ठीक बात है, वो गता है, क्यों करूं transfer variable cost, मुझे क्या फायदा होगा, फिर मुझे को अलक्ट department क्यों बनाया, ठीक है, अब तक तो ये concept था, पर अब, एक लड़ाई आ गई, ठीक है, किले पढ़, receiving department क्या कर रहा है, मत दे, मैं बजा आच ले लिए, नहीं, on the other hand, on the other hand, on the other hand, receiving department, receiving department, क्या कर रहा है, वोड लाइक तो पर्चेस, वोड लाइक तो पर्चेस, फिर वो चाहता है, मैं वजार से ले न, वोड लाइक तो पर्चेस, the component, from, outside market, वो चाहता है, कि मैं बजार से ले लूँ फिर, ठीक है, तो अब दोनों के लड़ाई को कैसे खतम करें, ठीक है, याद एक पर नोट कर लो, दोनों के लड़ाई को हम कैसे खतम करें, ठीक है, हो गया, नोट कर लिए बटा, चलिए, अब हम क्या कहते हैं, वैसे तो company के point of view से transfer कर देना चाहिए, ठीक है, बट, क्योंकि alternate method पूछ रहे हैं, इस लिए, ठीक है, अब यह कहेंगे, however, however, ठीक है, हादे, supply division, supply division, supply division, should transfer, should transfer at variable cost, due to spare capacity, ठीक है, बट 8 alternate approach भी है, ठीक है, यह तिर दीक है, we have एन अल्टरनेट एप्रोच एक मेरे पास अल्टरनेट अप्रोच भी है हाँ जी क्या है यह मत लड़ वापस में ठीक है क्योंकि ट्रांसफर तो लोशनल प्राइज होती है इस बात को ध्यान में रखते हैं ठीक है तो हम क्या करते हैं पढ़कर लिए एक बढ़कर देना चाहिए सप्लाइड इविजन को ना क्योंकि खाली बैठा है नहीं देगा तो तुम्हारा क्या नुकसान है बताओ तुम बजार में तो नहीं बेच रहे हैं यह वाला प्रोड़क्ट सरम बजार में बेच रहे हैं ओ भाई दिमांड तो बजार के साधे केना चाह रहे हो यह थो नहीं हम कह रहे हैं तो हम यहां पर यह कहना चाहते हैं चलिए तो हम क्या कहते हैं देखो सप्लाइड इविजन को यह कहो भै ठीक है आप एक काम करो अपना गूट्स ट्रांसफर कर दो किस पर अपना गूट्स ट्रांसफर कर दो किस पर transfer करो total cost right plus margin total cost plus profit margin total cost plus profit margin ले लो total cost का मतलब variable cost plus fixed cost total cost plus fixed cost unavoidable आप तो खुश हो supply division को देदो निदेश ठीक है भी total cost क्या है plus profit margin जो लेना चाहते हो आप ले लो ठीक है अच्छा जी receiving department को क्या को receiving department को क्या को book कर ले इस पर आपके गए इस प्राइस पर बुक कर लो यानि record कर लो अपनी बुक्स में ठीक है अपनी बुक्स में उन गोट्स की price ही और ही record कर लो ओके आच्छा receiving department को क्या कहें हम ठीक है भई तुम receive कर लो किस पर record goods at variable cost record goods at variable cost खुश बजार से मत खरीदो तुम किम दिंगा घाटे में मत पहुंचाओ क्योंकि ट्रांस प्राइस तो नोश्चनल होती है तुम variable cost पर record कर लो और तुम reasonable price पर ठीक है जस्ट यह क्यों करेंगे कि तुआवाइड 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 या तूरिस्टिक फ्राम आउटसाइड पर्चेस ताकि बजार से ना खरीद पाए ठीक है जो एक्चुल में सस्ट में बना रहा हूं बस लडाई की वज़े से बजार में खरीद ले यह नहीं होना चाहिए ठीक है इसको बोलते हम इसको क्या बोलते हैं रियो कली रिट आप यह रहूंत और टीक है क क्यों तो सप्लाय डिउजन को आपने बहुतिया यह ठीक है टोटल चॉस मारत क्स्वार्चन पर ट्रांसूर कर दो और रिसीविंग को बोल दिया आपने आप अपने goods किस पर ले लो आप अपने goods किस पर ले लो variable cost पर यह तो चाते थे क्यों ताकि like खतम हो और बजार से ख्रीन से बच जाएं नहीं तो company घाटे में हो जाएगी ठीक है आप यहाँ पर दिक्कत आ रही है क्या कि सर मैं तो transfer कर रहा हूं total cost plus margin पर यह कह सकते हो selling price पर भी ठीक है receiving department record कर रहा है variable cost पर तो हम क्या किना चाते हैं कि सर कोई दिक्कत नहीं है जब आप consolidate करोगे ठीक है तो यह तो नोशनल होती इसको हम internal evaluation के रखेंगे जब आप consolidate करोगे जब आप head office के point office से बनाओगे तब हम इसको consider नहीं करेंगे तो यह सरफ किसके लिए रखेंगे हम यह सरफ किसके लिए रखेंगे internal evaluation के लिए रखेंगे तो हम यह कहते हैं profit profit shown represented by by supply division by supply division profit represented by supply division क्या है artificial है क्या है artificial है notional है सरी तो क्यों भई क्योंकि कोई भी division दूसरे division को बेच कर profit नहीं कमा सकता ना ठीक है बसे लड़ाई खतम करने का मुद्धा था ठीक है तो इसको हम क्या करेंगे इसको हम क्या करेंगे यह सरफ internal के लिए है need to be used only for only for internal purpose only for internal purpose केवल internal purpose के लिए रखेंगे हम ठीक है यह internal evaluation क्या सकते है internal evaluation के लिए रखेंगे राइट भी बासन में आगी consolidation पर हम नहीं देखेंगे इसको मतलब हम यह कहनत आते हैं for example अगर मैं आपको बताऊं राइट for example अगर हम कहें एडिविजन है ठीक है बी डिविजन है एक के पास spare capacity है यह कहना एक के पास मान लो capacity है एक लाक इनिट की और बजार में demand है 80,000 इनिट की तो spare capacity हो गई कितने की 20,000 इनिट की ओके अब इसकी variable cost आ रही है मान लो 8 रुपे पर इनिट ठीक है fix cost का burden है 2 रुपे पर इनिट टोटल डिवाइड करके निकाला वाए ठीक है और बजार में हम बेच रहे हैं इसको मान लो 15 रुपे में बी की requirement है हाँ जी 20,000 इनिट की या कम की तो बी को कह रहा है यह मैं तुझे 8 रुपे में निदूगाला की खाली बैठा हूं नहीं दे रहा हूं तो alternate तरीका क्या है ड्यॉल रेट Abs in Admin रोट रुपे में क्या क्या करेगा यह यह ट्रश्र रुपैजळ रखेगा आ Naval पे क्ला टूटल cost होगे ửमार्फिट मार्जन ठीक है वह ले सकता कम भी ले सकता है कुछ उसका option है वह जरूरी नहीं है पांच रुपे कोई भी ले सकता हूँ तो थर्टीन रुपीस में अगर ट्रांसवर करेगा ए बी रिसीव करेगा बी रिकॉर्ड करेगा कितने रुपे पर अपनिया रिकॉर्ड करेगा आठ रुपे पर तो बजार से खरिए इसकी प्रटेश को से बजार में 10 रुपे तो यह अनुवाइड वाला ना तो संक है तो अगर हम ओवरॉल कंपनी के साब से देखें आठ रुपे में जो घर में बना सकते हैं वह 10 रुपे अकाउंट बनाएगा तो उसमें 13 रुपे दिखाएगा वी अपना अकाउंट दिखाएगा तो 8 रुपे दिखाएगा और जब कंसोलिडेट करेंगे जब कंसोलिडेट करेंगे हम तो हम टोटल कॉस दिखाएंगे सरफ बना फिर हम 3 रुपे नहीं दिखाएंगे क्योंकि त पर अगर हम यह कहें final product हम बेच रहे हैं suppose AB को जा रहा है B बजार में बेच रहा है 20 रपे में तो final जब हम बनाएंगे तो ऐसे बनाएंगे final product company के point of view से तो हम ऐसे दिखाएंगे sale final product के sale कितने में हो रही है 20 रपे में A की कॉस्ट, एक्टिल कितने आ रही है, हादी, आठ रुपे, ठीकि, फिक्स कॉस्ट का बढ़े तो हम अरड़ी चार्च कर चार्च कर चाहिए न, B की कॉस्ट, हादी, B की कॉस्ट, B के अपनी कॉस्ट भी होगी न, यहां पूर, राइट, मान लो, साथ रुपे, ठीक है, तो ओवराल कम्पनी का प्रॉफिट पंदर रुपे, पांच रुपे आज़े, यह कहना चाहिए, पेटा, तो यह ओवराल के साब से दिखाएंगे, तो यह कहला है, डियुल रेट, यह पार्ट, चलि फटा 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 नोट कर लो इसको, चलि अब सैके न आता है, इसमें, टू पार्ट ट्रांसर प्राइस मेंठड, दूसरा है, हाँ जी, टू पार्ट, इसको बलते हम, ट टू पार्ट ट्रांसर प्राइस सिस्टम, ओके, हाँ जी, सैकें, सैकें अल्टनेटिव, आप यह दोनों में से कोई भी ले सकते हो, वी हाँ टू आल्टनेटिव, ठीक है, भाई अगर यह मान जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर यह मनवालो आ, सप्लाइ डिविजन को कहेंग भी अल्टिमेट पर प्रपस्व ज़ंचर ना खरीदे, सप्लाइ डिविजन को यह कहेंगे, कि अब आप ट्रांसर करो अच्छा, कितने रुपे में, कितने रुपे में ट्रांसर करो, टोडल कोस्ट बेसिकली, वेरिबल कोस्ट प्लस वेरिबल कोस्ट प्लस एक लंब संब है whole variable cost किसे कहांगे हम कि हाउ इंद को कहते हैं हम एक अ二 sec युनित को बनाने की वाज़े से चो मैं रा खर्क है इंदिशनल कॉस्ट इंदिशनल कॉस्ट के टू into incurred, to be incurred, due to, due to production, due to production of one additional unit, एक अत्रिक्त unit को बनाने के वज़े से material labor variable order का खर्चा रहा है, ठीक है, तो वो charge कर लो, lump sum amount, यानि recovery of fixed overhead, यानि recovery of fixed overhead, recovery of fixed overhead, बज़े डिवादिद बाई budgeted cost, तो हम कहा सकते हैं, इसको total cost, कहा सकते हैं, total cost पर चार्ज कर लो, profit margin मतलो, ठीक है, बज़े दो alternative हैं, या तो total cost plus profit margin ले लो, आप book कर लो अपने पास, या फिर total cost पर book कर लो, यानि variable cost plus fixed cost, clear, दूसरा आत पर receiving को क्या कहेंगे, भाई तु नाराद मतलो, तुम variable cost पर लो, इनको तो समझा देंगे हम, ठीक है, इनके बस दो option दे देते हैं, या तो total cost plus margin पे transfer कर लें इन से, या total cost पर, या अपने पास record करेंगे, तुम मत देखो, ये कितने पर book कर रहे हैं, ठीक है, receiving department को क्या बोलोगे आप, भाई तुम बुक करो variable cost पर, परिशान मत हो, receiving department को क्या कहोगे, आजी, आजी book कर लो, record कर लो, just record at variable cost, just record कर लो, variable cost पर, clear part भी, ठीक है, ताकि बजार से खरीने से बचें, right भी, right भी, better profitability, for, ये कह कहेंगे, for better profitability, for better profitability, तो दोनों बाते समझ में आगे, हाजी, clear part बेटा, हाजी, इससे, receiving department को, बजार से तो सस्ता ही मिलेगा, भी, आप क्या को गोगा, supply के लिए better profitability हो गई, ठीक है, और receiving department को क्या कहोगे, आप, नहीं, हाजी, purchase, they can purchase, they can receive, हाजी, they can receive, they can receive at a price, less than market price, ठीक बात है, दोनों खुश, तो क्या कह सकता है में, तो दो alternative होगे आपके पास, पहला dollar rate, दूसरा two price, तो दोनों में receiving department, तो receive करेगा variable cost पर, पहले वाले में supply division भेजेगा, total cost प्लस margin, दूसरे वाले alternative में total cost प्लस, तो यह क्यों करते हैं हम, इससे क्या होगा, दोनों का cooperation बढ़ेगा, इट इंप्रूव दो कॉपरेशन आफ बोर्ड डिवीजन, ठीक है, गोल कॉंगुरेंस होगा, और जो सब optimization resource हैं, वो कम होगे, सब optimize करते हैं न, मालब optimum decision होता है, उससे दूसरा best, अगर मैं यह नहीं करूँ, अगर मैं यह नहीं करूँ, तो receiving department बजार से ले लेगा, तो वो तो हमारे लिए, क्या होगा, optimum नहीं रहेगा न, suboptimal decision हो जागा, तो उसको बचाने के लिए, ठीक है, तो तीन बाते होगे, suboptimal reduce होगा, आपस में cooperation बढ़ेगा, मधूर सम्बंद रहेंगे, और goal congruence, company का उदेश्य भी होगा, clear part भी, एक तो यह बात होगी, तो यह क्या purpose कहेंगे हम, इसका impact, इसके benefit क्या होगे, ठीक है, इसके benefits क्या होगे, तो आप कहोगे, आज़े, it will improve, it improve, it improve, cooperation, it improve, cooperation, between, both, department, दोनों department में आपस में, cooperation बढ़ेगा, ठीक है, healthy relation रहेंगे, healthy relations रहेंगे, मधूर सम्मंद, ठीक है, आपस में लड़ेंगे नहीं, ठीक है, promoting, goal congruence, सम्मस्टे रहेंगे, goal congruence, यहनी, overall objective, overall profit, ठीक है, right बहे, or reducing, reducing, sub-optimized decision, sub-optimal, sub-optimization का सकते हूँ, sub-optimization, of resources, of resources, optimum decision क्या होता है, कि बहें, transfer करें, बजार से ना खरीदें, अगर मैं यह काम नहीं करूँगा, लड़ते रहेंगे, तो receiving department मजार से खरीदेंगे, तो optimum नहीं रहेगा, तो optimum नहीं रहेगा, सब optimum हो जाएगा, दूसरा best, सब optimum समझते हो ना, बहें मेरे को एक company में पैसे नहीं एक लाग रुपे, किसी भी कारन के वज़े से, मैं रहेगा यह को आ गई, तो मैं दूसरी company में जा रहा हूँ, वहां मुझे मिल रहें अस्ती जार रुपे, समझे, तो फिर यह sub-optimal हो जाएगा ना, और sub-optimum decision को लागू करने से बच जाएगे, ठीक है बहें, इसका impact क्या होगा, ये clear होगा part बेटा, दोनों में आपस में क्या होगा, corporation बढ़ेगा, corporation का मदूर संबंद, corporation का मदलब मदूर संबंद, right, company का overall mission काम्याब होगा, ठीक है, क्योंकि notional होता है, और sub-optimum decision नहीं हो पाएगा, ऐसा क्यों, इसलिए क्योंकि transfer price हमारी क्या होती है, ये notional होती है, बहीं बहीं, एक का profit बढ़ता है, दूसरा का कम, ये कहना चाहते है, अब इसका impact एक बाद देख लेते हैं, ठीक है, इसका impact क्या होता है, क्या क्या इसका impact आएगा, सबसे पहला बताओ क्या impact आएगा, supply division profit कमा लेगा, ठीक है, receiving department, के पास अधिकार हो जाएगा, कि भी मैं variable cost पे लेता जाऊं, कितना unit, जब तक मेरी, एक अतिरिक्त unit की revenue के बराबर ना आ जाए, यह तो होगा, और inter-divisional profit हमारा cancel हो जाएगा, adjustment पर, तो सबसे पहला impact क्या आएगा हमारा, हाँ जी, supply division, खुश हो गया, supply division, खुश हो गया, मुँगे आँ बहुँ खुश हो गया, अई भी, supply division will earn profit, will earn profit, ठीक है, on inter-divisional, on inter-divisional, transfer price, सबसे पहला तो यह होँआ, supply division कहेगा, भाई मैं तो खुश हो गया, मुझे तो profit मिल गया, profit represented in the hands of supply division, notional है, भाई तुम खुश होता हो, कभी भी एक department दूसरे को भेज़ कर profit नहीं कमा सकता है, यह unrealized profit है, ठीक है, जैसे holding subsidy को इसमान बेज़ कर profit कमा लेता है, पर वो profit ऐसो दनी है कि dividend बाट दे, यह मतला रहा है, तो यह supply division को खुश करने के लिए होगा, ठीक है, दूसरा, receiving department क्या करेगा, receiving department, यह लेता रहेगा goods, जब तक इसकी अतिरिक्त cost जो आ रही है, वो अतिरिक्त revenue के बराबर ना हो जाए, अगर marginal cost जादा हो जाएगी, और marginal revenue कम, तो मना कर देगा, ठीक है, they will continue to receive, they will continue to receive, ठीक है, the input goods, from, supply division, ठीक है, till, marginal cost, less than or equal to marginal revenue, जब उसकी एक अतिरिक्त unit को बनाने से revenue, बराबर आ रहे हैं, जब कम उनी शुरू हो जाएगी, तो मना कर देगा, ठीक है, और जो भी inter-divisional profit है, वो हम cancel कर देंगे, inter-divisional profit, inter-divisional profit, inter-divisional profit, क्या होगा, eliminate हो जाएगा, ठीक है, it can be, eliminated, it can be eliminated, यह क्योंकि तो नोशन होता है, by accounting adjustment, clear part, यह कहना चाहरे हैं, तो यह कहला है, dollar rate और two price transfer method, ठीक बात है, clear part, चलिए, अब इसके base पर एक question है, वो कर लेते हैं, अब इस पर एक case study है, ठीक है, देखो, right, यह कहता है, हाँ जी, global multinational limited, ठीक है बेटेज, ठीक है बेटा, यह starting में ही, आप, देख लो, मिल जाएगी आपको books मेंना, starting में ही है, ठीक है, मैं एक पर दिखा दूँ, books, यह है, आपकी, ठीक है बेटा, स्टार्टिंग में ही है, देखो, मिल गई, स्टार्टिंग में आप चेक करो, question स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, case scenario, चलिए बेटा, यह कहता है, global multinational limited, has two division, dx और dz, हमार पास दो division है, एक है dx, और एक है dz, हमार पास दो division है, एक है कौन सा, dx और एक dz, एक है dx और एक है dz, ऩेक है हमार पास, dx और एक dz, फुल प्रॉफित और रिस्पोंपिल्टी जिम्मवारी अब यह प्रॉफित कमांगे तो ऐसे नहीं रखेंगे हम आपको ठीक है दिवीजन दी एक्स प्रोडूट्क बना रहे है एक्स बना रहे है ठीक है विच इट सेल्स तो आउटसाइड कस्टमर बजार में बेचते हैं ड दीविजन डीजेड एक प्रोडूट्क बनाते हैं जेड यह न एक प्रोडूट्क बना रहे हैं क्या बना रहे हैं जेड प्रोडूट्क इसमें चाहिए इनको एक्स अपने डिजाइन के लिए समझ गे तो यह तो हो गया सप्लाई डीविजन यह हो गया रिसीविजन डीए चलिए ठीक है division is currently purchasing required unit of component X per year from outside supplier and market price तो DZ अभी X बजार से खरीड़ता है DZ जो है X component Z बनाने के लिए बजार से खरीड़ता है new CO for Indian operation has explored that DX division has enough capacity to meet entire requirement of DZ अब management ने देखा क्यों भाई क्यों खरीड़ता है बजार से यार जब हम बना सकते हैं तो यह क्या बात ही हम तो घर में बना सकते हैं और बजार से खरीड़ता है ठीक है He requires internal transfer between division at marginal cost from overall point of view तो उसने कहा कि अभी आप खाली बैठे हो क्यों इसको बजार से खरीड़ने पर मजबूर कर रहे हो transfer करो manager of DX claim that transfer at marginal cost are unsuitable for performance evaluation ठीक है DX का manager कहता है निजर जी ऐसे नहीं चलेगा काम क्या आपने क्या दिया और मैंने transfer कर दिया तो इससे मेरी performance कहा बढ़ेगी भाया मैं variable cost में माल बना रहा हूँ variable cost में भेज़ दूँगा तो क्या मैं कुछ भी नहीं कमाऊँगा मैं क्या गुर्दवारे जाऊँगा मुझे क्या मिलेगा यह बताओ बाबजी का ठुलू नहीं मुझे भी कुछ चाहिए मुझे department क्यों बना दिया ठीक है वो यह कहता है चलो बए वैसो तो यह concept हमारा कि transfer at variable cost और वो और गया न ठीक है वो claim कहता है कि नहीं नहीं unsuitable है वो कहता है अगर मैं transfer कुर गो तो मुझे कुछ incentive तो मिलेगा नहीं तो जब मुझे incentive नहीं मिलेगा तो मैं क्या transfer हुरू ठीक है he stressed that transfer price should be cost plus market उनना का नहीं भी नहीं cost plus market पर transfer होना चाहिए new CEO worries that transfer price suggested by the manager of division dx will not induce manager of both division to make optimum decision ठीक है अब CEO कहता है चिंतित वो क्या जो transfer price आप suggested कर रहे हो नहीं उससे optimum decision नहीं आएगा क्योंकि फिर वो बजार से ले लेगा बजार से मिल रहा होगा वो पूछ रहा है discuss transfer price method to overcome performance evaluation conflict performance evaluation का विवाद खतम करने के लिए क्या method है दो method है deol rate और two point method अभी समझा दिए तो क्या कहोगे सबसे पहले आप कहोगे deol rate transfer price method ठीक है आप ये कहोगे to overcome performance evaluation conflict we have two method कौन-कौन सा deol rate और two point एक बजा समझ लो deol rate में क्या होगा हाजी division dx transfer करेगा division dx will transfer कितने में transfer करेगा division dx division dx transfer करेगा कितरवे में total cost plus margin division dx would able to transfer at total cost plus markup on the other hand dz would record at variable cost so that ताकि ये बजार में खरीदने से बचे कुई सारा लिखना आपको ठीक है भए ये transfer करेगा किस पर ये transfer करेगा किस पर total cost plus markup पर और वो record करेगा variable cost पर क्योंकि transfer price हमारी क्या होती है national होती है इसका impact क्या होगा dx का profit inter-divisional transfer के लिए होगा ठीक है dz तब तक receive करता जाएगा जब तक इसी मादल कॉस्ट moderate revenue के बराबर नहीं आज़ाथी right भी consolidate करने के लिए हम इसको cancel कर देंगे ये path clear होगे ठीक बात है भी हाजी आप कहोगे कि any divisional profit can be eliminated by accounting assessment ठीक है दूसरा 2 point transfer price method पे क्या कहोगे dx would like to transfer at total cost variable cost plus lump sum amount और dz will receive at variable cost right भी इससे impact क्या होगा दोनों का healthy relation होगा cooperation बढ़ेगा goal concurrence होगा और sub optimized decision खतम होगा बहुत क्लीर माट बेटा ये ही लिखना हमार को इसमें ठीक है तो मैं short में लिखवा दूँ अच्छा solution तो है पर इसको अगर हम short में लिखें तो क्या कहेंगे हम इसको ठीक है ये सारा लिखेंगे आज इसको solution हम वैसे लिखावा है पर फिर भी हम short में कहेंगे तो transfer कौन है हम अर पास ट्रांस्वरर डी डी एक्स है ठीक है राइड सप्लाई डिवीजन ये transfer price क्या रखेंगे ये transfer price रखेंगे कितने पर total cost plus markup total cost plus markup ठीक है और डी जड ये receiving cost रखेंगे कितने पर only variable cost राइड बी पर डी वीजनल performance के लिए अभी आप कहोगे कि profit लिखना सारा वो ही है profit disclosed by dx only for internal only for internal purpose only for internal purpose ठीक है notional होता है due to notional योगी एक division दूसरे को बेच कर profit नहीं कमा तकता है जब तक goods customer के पास नहीं कहुचेदा ठीक है बिटा हाँ जी consolidation पर हम क्या करेंगे cancel करनेंगे any inter division profit any inter division profit हाजी क्या होगा cancel हो जाएगा can be eliminated can be eliminated can be eliminated by accounting adjustment बलो clear about बेटा है समझ आगे इससे क्या होगा DZ बजार में खरीने से बचेगा तब देश विल restrict this will discourage it will discourage to DZ by in purchasing in purchasing the goods from outside बजार में खरीने से हम बचेंगे clear पाट बेटा ये फाइदा होगा समझ में आगे बात दूसरा क्या कहोगे आप clear पाट DX transfer करेगा total cost plus markup पर लडो नहीं आपस में ठीक है तुम receive कर लो variable cost पर right दूसरा two point transfer price वो real था इसमें क्या कहोगे आप DX को कहोगे आप transfer करे कितने पर variable cost plus lump sum amount variable cost plus lump sum amount ठीक बात है हाजी variable cost का मदब क्या होगा एक अत्रिक उनको बनाने में जो खर्चा आता है और ये recovery of fixed cost रिख दोगे चलिए हारी dessert कितने में receive करेगा only at variable cost ठीक है till receive करता जाएगा till जब तक उसकी variable cost कम नहीं रहा जाती या बराबर नहीं रहा जाती माधनल रिवेन्यू के तब तक वो receive करता जाएगा इससे फाइदा क्या होगा impact क्या होगा goal concurrence बढ़ेगा right हाज ही goal concurrence ठीक है दूसरा हाज ही healthy relation होगा healthy relation बनेगा proper coordination होगा ठीक है नहीं भी मधर संबन बनेंगे और reduce होगा क्या sub-optimal decision sub-optimal decision आपका reduce होजाएगा यह इसका फाइदा होगा ठीक बात है ठीक है यह pricing decision दोनों को ठीक है encourage करेगा tight भी होगा clear चलिए clear होगे बैटा यह आपको इसमें लिखना है ओके राइट तो इक अभी भी question में आ जाए यह यह alternate method बताओ जब वो resist होजाते हैं तो आपको यह सारा आपको लिखना होगा उसके में ठीक है चलिए अब इसके base पर आगे question करते हैं हम चलिए बटा question number 17 पर आते हैं same pattern पर है ठीक है अब एक बाद पढ़ते हैं इसको क्या करता है G limited is हारी क्या करता है G limited is multi product manufacturing concern ठीक है multi product बनाते हैं functioning with four divisions okay the electric electrical division of the company is producing many electrical product switch बनाते हैं एक तो हो गया electrical division क्या बना रहे हैं switch बना रहे हैं समझते हैं switch on off करके इसमें पंका चलता है light भी चल सकती है this division functioning at its maximum capacity sells its switches in the open market 25 रुपे दो बाते आ गई electrical division 100% capacity पर काम कर रहे हैं यहनि spare capacity नहीं है और कितने में बेच रहे हैं 25 रुपे में ठीक है इसकी variable cost है 16 रुपे electronic division switch बना कर बेच रहे हैं कितने रुपे में 25 में और variable cost 16 रुपे spare capacity नहीं है household division जो दूसरा division है GL का ठीक है वो 70% capacity पर काम कर रहे हैं उसने पूछा electric division से कि भीया मुझे 5000 switches दे दो पर मंत 18 रुपे पर ताकि मैं अपने night lamp में बना सकूँ ठीक है total cost per night lamp यह आपको दी विए तो एक हो गया household division एक हो गया electric division ठीक है इसको यह से लेते हैं एक हो गया हमारे पास हादी एक हो गया हमारे पास कौन सा चली यह कहता है हादी फर्स कौन सा होगा हमारे पास electric division नहीं यह हुआ household division ठीक है household division ठीक है यह मांग रहा है किस से electric division से बास समझ रहे हो तो electric division हो गया supply और यह हो गया receiving electric division हमारा हो गया supply ठीक है यह 16 रुपे में बनाकर 25 रुपे में बेच रहे और 100% कापस्थी पर काम कर रहे यह इसके पास पेर कापस्थी है इसको क्या चीए switch देगे ताकि night lamp में लगा के बेच सके ठीक है और मांग रहे 18 रुपे में चलिए अब क्या करें component purchased from outside supplier 50 रुपे में switch नहीं बात नहीं कर रहा component कुछ और जो lamp बना रहे हैं lamp बनाने में switch चाहिए और दूसरे component चाहिए तो दूसरे component की cost है 50 रुपे switch अगर मैं बजार से खरीता हूँ तो मुझे मिल रहे 18 रुपे में इसलिए इसलिए राइड भई household नहीं कहा था 18 रुपे में मैं बजार से लेता हूँ switch तो तुम भी मुझे 18 में देता हूँ other variable cost other का मतला इनके अलावा labor and overhead 40 रुपे fakes overhead silent तो unavoidable total cost चलिए household division is marketing night lamp at a price of 130 increase in price made by division will push out the division from market अभी कहता है जो household division है न वो अपना night lamp बेच रहा है बजार में 130 रुपे में okay therefore division cannot pay anything more to switch to the electronic division इसलिए वो division इससे जादा नहीं दे सकता switch के वह करा ठारा से जादा मैं आपको नहीं दे पाहूँगा ठीक है further manager of division informed that it's very much essential to keep market share of night lamp by household division to retain the experienced worker of the division वह कर रहा है कि भी मुझे बहुत जादा जुरूरी है market में अपना share बना के रखने के लिए ठीक है household division कह रहा है और मुझे worker भी रखने है the company is using return on investment to measure the divisional performance and also marginal cost approach for decent making वह कुल में लाकर यह कहना चाहरा है कहानी बना रहा है कि भी मैं ठारे से जादा नहीं जा सकता उसके कारण बता दें बस चलिए तो यहां तक की बात clear हो गई यहां तक क्या कहना चाहरे है वह हारे दो डिविजन है इलेक्ट्रोनिक और हाउसोल्ड अलेक्ट्रोनिक डिविजन और हाउसोल्ड डिविजन ओके clear पाट यह है supply डिविजन यह है receiving डिविजन ठीक है हाँ यह स्विच बना रहे हैं और 100 पसंद कैपस्टी पर काम कर रहे हैं वेरिबल कॉस्ट है सोला रपे 25 रपे में बेच रहे हैं ठीक है यह इनको स्विच चाहिए और अससे फिर लेंप बना कर बेच रहे हैं यह 18 रुपे से जादा नहीं दे सकते क्यों यह कहते हैं कि में अगर बेचुँम्गा लेंप तो 130 रुपे में बेच रहा 130 रुपे में मैं लेंप को बेच रहाह'M ठीक है और जो कॉस्ट अरिया मेरी 50 और 40 50 रपे अधर मेट्रिल कोस्ट और 40 रपे लेबर एंड ओबर है नहीं 18 रपे मैं मैं स्विच बजार से खरीद रहा हूं यह कहना बाकि तो फेक्स को संक है बोलो के लिए रोगा पाट भी चले अब क्या कहता है फस्ट में वोड यू रिकमेंड आप क्या सलहा दोगे सप्लाइ स्विच को to household division by electric division at a price of 18 ठीक है अब आप से पूछ रहा है आप बताओ क्या सलहा दोगे कि मैं household division को 18 रुपे में ट्रांसवर कर दूँ आप खुद सोच के बताओ क्या आप सलहा दोगे कि आप उसको 18 रुपे में ट्रांसवर कर दो बताओ हाड़ी तो सबसे पहली बात क्या कहोगे आप electronic division काम कर रहा है हंड़ेट पसंद के बैस्टी पर तो यह कहेगा कि जब मैं बजार में 25 रुपे में बेच रहा हूं नहीं और 60 रुपे मेरी वेरिबल कॉस्ट है तो अगर मैं आपको ट्रांसवर करूंगा तो मुझे नौ रुपे का लॉस होगा अगर मैं आपको ट्रांसवर करता हूं तो मेरा कॉंट्रिबूशन कितना रहा है नौ रुपे यह तो मतलब है तो इसका मतलब है इलेक्नोनिक डिविजन ट्रांसवर एट इटीन नहीं बही तो दू रुपे का मारजन एडी को लूस करना पड़ेगा तो इसका मतलब एडी अगर स्पेर के बेस्टी में नहीं है तो ट्रांसवर नहीं करेगा करेबास सम्झंझ में और अगर हम 25 रुपे में देते हैं उसको अगरम सको 25 रुपे में देते हैं ठारा की जगे डी कितना है इसका 1 मिंद देख हो कि 108 रुपे कितना खमा रहे हैं यह 22 रुपे कमा रहे है आग अगर 25 में ले तो 7 रपे का कम हो जाएगा प्रॉफिट इसका और यह contribution loss जिसका हमें प्रॉफिजन के द्वारा स्विचिज को हाउसोल डिविजन में ट्रांसवर किया जाना चाहिए या नहीं अब फर्स पार्ट हम करते हैं ठीक है यह कहता है दो डिविजन है हमार पास नहीं ठीक है तो सप्लाई डिविजन के पास स्पेर कैपैस्टी नहीं है ठीक बात थे हैं हाजए ध्यांती देखो क्या कहता है यह ऐसोल डिविजन ठीक है जो दूसरा है 70% capacity पर काम कर रहा है उसने पूछा है किस से electric division से तो first मेरे पास कौन सा हुआ electric division है न कि भी 5000 मुझे switch बना के दे दो यह electric division क्या बना के दे रहा है switch electric division to supply 5000 switches 18 रुपे पर मांग रहा है ताकि वो अपने lamp में incorporate कर सके lamp बेचेगा तो household division lamp बना के बेच रहा है इसको switch देंगे और switch कौन देगा electronic division ठीक है हादी यह 100% capacity पर काम कर रहा है electronic division 100% capacity पर काम कर रहा है ठीक बात है कोई spare capacity नहीं है कोई spare capacity नहीं है खाली नहीं बैठा इसका मतलब एक switch अगर electronic division बजार में बेचेगा तो 25 रुपे में बेचेगा इसका मतलब अगर वह एक switch इसको देगा household division को तो बजार में नहीं बेच पाएगा तो इसका मतलब कंपनी को 9 रुपे का लॉस करके देगा क्लिए इसको लिख लेते हैं हम तो फर्स्ट क्या कहेंगे हम हमारा कौनसा डिविजन है supply हादी supply division हमारा कौनसा डिविजन हमारा कौनसा डिविजन क्या कहोगे electronic division has no spare capacity तब यह कहोगे हादी फर्स्ट electronic division electronic division has no spare capacity has no spare capacity ठीक बात है maximum capacity पर काम कर रहा है ठीक है यह जा में ना है ठीक है hence in order to transfer in order to transfer in order to transfer in order to transfer one unit any switch okay two household division to household division right हाँ जी electronic division will have to will have to sacrifice will have to sacrifice a contribution of rupees कितना नौ रुपे clear है बेटा अगर मैं एक नुट भी ट्रांसर करूंगा तो मुझे नौ रुपे का contribution lost होगा ठीक है और प्राइस को टीट कितनी कह रहा है वो hence इसलिए electronic division वोड लाइक तो ट्रांस्फर वोड लाइक तो ट्रांस्फर हाँ नौत लेस्थ देन नौत लेस्थ देन एनी अमाउंट लेस्थ देन एनी अमाउंट ट्वन्टी फाइफ यह बाट बेटा है वो 25 बीटा यह कंपर रासव नहीं करेगा ठीक है क्योंकि से उसका परफॉर्मेंस डाउन होगी ठीक है हाँ जी डियो टू हाँ लो परफॉर्मेंस लो आरो आई आरो आई भी कम हो जाएगी ठीक है लो परफॉर्मेंस होगी clear part चलिए तो 25 रपे में transfer करेगा यहनी 18 में transfer नहीं करेगा ठीक है that is हादी electronic division electronic division would not like to transfer would not like to transfer to household division at rupees 18 clear part पेटा spare capacity होती तो बात अलगती हो गया clear चलिए अब आते हैं second पर जड़ा चलिए second part पर पेटा आप क्या करते है ध्यान से उसनना analyze whether it would be beneficial to the company as a whole अब department को नहीं देखना company को देखना ध्यान से supply of switches to household division 18 rupees by electronic division क्या पुछ रहा हो अगर electronic division 18 rupees में transfer करता है household division को तो क्या company के साब से फाइदे मन है या नहीं है ठीक बात है overall देखो तो सबसे मुख्या बात इसमें क्या रही है main point कि जो हमारा दूसरा division है था household जो हमारा household division है जो switch लेकर lamp बना कर बेचता है ठीक है वो switch बजार से नहीं खरीद पा रहा समझ रहो switch internally ले पा रहा है कहीं नहीं लिखा कहीं नहीं लिखा कि household division बजार से purchase कर पा रहा है कहीं लिखा देखो ज्यान से नहीं लिखा न ठीक है इसका मतलब अगर मैं उसको transfer नहीं करूँगा तो रहो खाली बैठेगा are you getting my point question में कहीं ये बात नहीं लिखी है ये बही जो household division है वो अगर switch electronic division से नहीं लेता है तो बजार से ले लेगा ठीक है तो इसका मैं ही उसको दूँगा तब ही वो बना पाएगा ठीक बात है तो इसका मैं आप पूछ रहे है कि बताओ transfer 18 रुपे के साब से company के साब से फाइदे मन है या नहीं तो चली फटा फटा तो क्या कहेंगे दोनों देख लेते हैं हम हम ये देख लेते हैं कि भई company के साब से फाइदे मन है या नहीं इलको simple है देखो कैसे क्या कहोगे आप second point आप ये कहोगे कि अगर मैं transfer ना करूँ ठीक है if कौन transfer ना करे हादी कौन transfer कर रहा है electronic division ठीक है if electronic division if electronic division ठीक है would not like to transfer would not like to transfer अगर वो transfer नहीं करता है right भी then क्या होगा electronic division कितने कमाएगा हादी electronic division कितने कमाएगा ठीक है sale हाजी 25 रुपे में ठीक है variable cost 16 रुपे तो contribution आगया उसका कितना 9 रुपे right भी ठीक है household division हाजी बजार में बेच नहीं पाएगा ठीक है no profit ठीक है ठीक है तो company का क्या रहेगा electronic division के थुरू कमाएगा हमें 9 रुपे पर इनिट और household division पर कमाएगा निल ओके यह पर इनिट की बात कर रहे हैं हम right भी अच्छा clear अगर electronic division household को कहता है कि मैं transfer नहीं करता तो household क्या करें है अगर खाली बैठे कर ओके अच्छा और अगर transfer करते हैं if electronic division transfer switches to household division अगर हम transfer करते हैं तब क्या होगा आज़े देखे हाजी electronic division ठीक है कंपनी के साब से देख लेते हैं हम तो अलग अलग क्यों बनाए फिर्म क्योंकि fix cost हमारी sunk है ठीक है हाजी कंपनी के साब से क्या होगा कंपनी final product कितने में बेचेगी कंपनी final product कितने में sell करेगी हाजी कंपनी final product कितने में sell कर रही है देखें जरा final product हम बेच रहे हैं final product कि सारी price को 30 रुपए है ठीक है और variable cost कितने है हमारी 50 रुपए एक है 40 रुपीज एक है यही तो है और दूसरे division में कितने में बना रहे हैं 16 रुपए में बना तो 16 रुपए में transfer to notional price होती है जो मट जी करू fix cost हमारी sunk है ठीक है तो 50, 40 और 16 ठीक है sale है 130 other component की cost 50 ठीक है variable cost other कितनी है other variable cost को कितनी है 40 है other variable cost को कितनी है 40 है हाजी purchase और electronic division में manufacturing cost कितनी है 16 रुपए तो company के साब से यह यह आएगी final product में बेचूँगा कितने रुपए में 130 रुपए में और ED final product जो बेचेंगे हम हाजी कितने रुपए में बेचेंगे 130 में household division lamp बना कर ठीक है household division की variable cost other cost ED division की variable cost 16 बना कितना हो गया 24 रुपए का profit हो गया contribution clear अब बताओ अगर मैं transfer नहीं करता तो company कमाती है 9 रुपए और करता हूँ तो कमाती है 24 रुपए तो इसका रुपए transfer की वज़े से 15 रुपए का profit जादा है transfer की वज़े से 15 रुपए का profit जादा है additional contribution right बे 15 रुपए पर रुपए पर रुपए 2 रुपए right when when transfer when transfer took place when transfer apply ऐसे कहलो and transfer done अगर transfer होता है तो 15 रुपए अथिरिक profit कमाईगी तो better है transfer करना तब क्या कोगे it's better to transfer hence it's better to transfer from from company point of view company के point of view से better है overall clear part better fixed cost हमारी sunk है fixed cost is unavoidable question अगर silent होता है fixed cost हमारी unavoidable है and it's called sunk not relevant not relevant for decision not relevant for decision तो overall company के साब से तो better है बोलो के लिर होगे बैटा अब यह कहेंगे कि भई 70% capacity पर काम हो रहा है तो जो labor है हमारे पास बाकी 30% capacity है उसको के और लगा सकते है ठीक है हम तो transfer कर देंगे 70% capacity utilize करेगा बाकी 30% capacity उसके spare है तो जो fixed cost है वो तो जाएगी जाएगी तो बाकी 30% capacity को क्यों और utilize कर सकता है क्योंकि उसको अपनी return बढ़ानी है further we can say 30% spare capacity in household division can be utilized can be utilized for other parts ठीक है चली क्लिर होगे बटा अब आते हैं third part पर चली third part को क्या कहता है do you feel that क्या आप यहनुभव करते हो divisional manager should accept internal divisional transfer in principle अला जो divisional manager है कौन कौन से divisional manager दोनों electronic division और household division ठीक है जो दोनो divisional manager है कौन कौन से divisional manager की बात कर रहे हैं हम हाँ जी electronic division और household division यह दोनों ठीक है should accept inter divisional transfer price यदि हाँ तो किस range पर transfer करेंगे अब उपर वाला जवाब तो हो गया न हाँ company के साब से उनसे भी हाँ करवानी है company के साब से तो हाँ हो गई जगो first part में 18 रुपे के बात थी और divisional के बात थी ठीक है सरफ division के बात थी company के साब से नहीं कह रहा था अब second में company के साब से हमने हाँ कर दी third में कहता है कि क्या दोनो managers कौन कौन दोनो managers ठीक है राजी हो जाएंगे दोनो managers क्या राजी हो जाएंगे इस बात के लिए यह बताओ तो अगर दोनो manager राजी हो जाते हैं ठीक है एक नहीं दोनो एक नहीं दोनो ठीक है manager सा है क्या राजी हो जाएंगे तो किस range में तब सबसे पहले कहोगे transfer price measure the performance ठीक है तो हर manager अपनी performance को मद्दे नज रखते हुए margin चाहेगा ठीक है तो electronic division 25 रपेज से comfort transfer नहीं करेगा बट क्योंकि वह बजार में बेच रहे क्योंकि वह बजार में बेच रहे तो हमें यह ध्यान रखना है कि company के साब से overall transfer price सही होनी चीए gold confidence नहीं तो क्या होगा sub-optimal decision हो जाता है तो अब हमने देख लिए company के साब तो बैटा रहे तो दोनों के समझाएंगे convince करेंगे कि भया transfer कर लो इसमें बहलाई है नहीं तो sub-optimal decision हो जाएगा sub-optimal का मलब फिर हम दूसरे best पर आजेंगे अच्छे best पर नहीं आपाएंगे क्या फाइदा 11 रुबे में बना रहे है वो बजार से खरीदे बजार से खरीब नहीं सकता खाली बैठेगा और आपके बड़ 9 रुबे कमाओगे ठीक है तो इसलिए समझाओगे दोनों को भया फाइदा इसी में यह ट्रांसफर करतो पर अपनी अपनी बात पर अड़े रहेंगे तो इलक्ट्रोंडिक डिविजन 25 से कमपनी देगा क्योंकि वो बजार में बेच रहे है और इधार आगया हाउसोल डिविजन वो क्या कहेगा हाउसोल डिविजन क्या कहेगा सर जी देखो 50 रुपे मेरा खर्चा है स्विच के लावा 40 रुपे का खर्चा है स्विच के लावा 90 रुपे हो गए 130 में बेचूंगा मैं तो 90 रुपे खर्च मैं करूंगा और आपसे स्विच लेने के बाद ठीक है तो मुझे 40 रुपे बचेंगे तो अगर हमें उसको समझाएंगे कि यहां नहीं देगा तो खली बैठेगा 25 रुपे देगा तो 15 रुपे बचेंगे ठीक है तो इसका मतलब रेंज क्या बनेगी Electronic Division would not accept any price less than 25 on the other hand household division would like to pay maximum maximum 40 ठीक है तो any price between 25 to 40 would be acceptable by both division अब इसको अमलिक देते हैं ठीक है क्या लिक हो गए सब से बहुए transfer price ठीक है although a notional notional price होती है ठीक है but still ठीक है incorrect transfer price incorrect transfer price ठीक है may lead to sub-optimal decision sub-optimal decision अब यह बस समझागी यह transfer price ठीक होनी चीए ऐसा नहों कि मैं ज्यादा रखो और बजा चले ले पर यहां तो बजा चली नहीं सकता तो ऐसा नहों कि मैं वो प्राइज रखूँ ताकि कम निका लॉस हो जाए यह होना चाहिए ठीक है हाँ जी as individual manager पर बात तो लिखनी पढ़ेगे ना आपको individual manager department manager ठीक है will interest individual manager are interested individual managers are interested to fix the transfer price so as to so as to increase their performance वो अपनी performance भी तो बढ़ाना चाहते है ना ठीक है इसलिए cost पर transfer नहीं करना चाहते है ठीक है अब electronic division किसकी बात आ रही है electronic division ठीक है यह कम से कम कितने तपर चाहेगा electronic division would like to would like to transfer switch at a price 25 रूपेस 25 रूपेस that is market price that is market price ठीक है क्यों इस से कम नहीं देना चाहेगा क्योंकि इस से कम नहीं देना चाहेगा in market ठीक है इतने में तो बजार में पेच लेगा और स्पेर कैपस्टी है नहीं वह लो करियर पांट पे तो यह तो हो गई इलेक्तौनिक डिविजन के साब से चले on the other hand household division क्या कहेगा household division भाईया देखो मैं कितना amount दे सकता हूँ maximum price to pay maximum price to pay कितना देज़ेगा वह जितना उसको benefit हो रहा है incremental benefit इससे दाद उत्र नहीं देगा जेवसे तो नहीं देगा इंक्रिमेंटल बेनिफिट एक रेज निकालनेते हैं न ठीक है यानि कितर पर हमें बेच रहा है वह हाई सैलिंग प्राइस कितर रुपे में बेच रहे हैं हम 130 रुपे ठीक है कंपोनेंट की कॉस्ट पचास रुपे है अई भी अधर वेरिवल कॉस्ट 40 रुपे है स्विच की कॉस्ट अभी रहनी है तो 40 रुपे का इंक्रिमेंटल प्रॉफिट है तो गएगा कि अगर स्विच मुझे 41 में मिले तो मैं नहीं लूंगा न ठीक है तो इसका मलब एनी अमाउंट एनी अमाउंट और एक्वल टू 40 रुपेस ठीक है इस असेप्टेबल इस असेप्टेबल बाई हाउस होल्ड डिवीजर ओके क्लिए पाट तो कम से कम पच्चिस और जादा से जादा चालिस तो क्या कोगे आज़ी ट्रांसवर प्राइस हाजी ट्रांसवर प्राइस में रेंज हाजी 25 टू 40 इससे कम सप्लाई डिवीजर नी चाहेगा इससे ज्यादा प्रेसिरिविजर देने नी चाहेगा तो आपकोगे कुई भी दोनों के बीच में असेप्टेबल है ठीक है तो ट्रांसवर प्राइस बिट्विन हाजी 25 टू 40 ठीक है वोड़ बी वोड़ बी असेप्टेबल by both division by both division okay from internal point of view internal point of view as well as as well as goal concurrence right company के overall फाइदे के लिए company के overall फाइदे के साब से हाजी company के overall फाइदे के साब से क्लियर पार्ट पेश चले होगे क्लियर हाजी supply division कहेगा बजार में तो मैं 25 रुए में बेतर हूँ इस से कम भी मेरा वारे नहीं खाएगा रेसीविंग कहेगा भाई अगर मैं ले भी लूँ आप से तो मुझे अधिक से अधिक 40 के तो benefit है तो 40 से कम में मेरी performance हो जाएगी 25 में आपकी performance ठीक है भी यह रेंज बन जाएगी ओगे क्लियर पार्ट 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 क्लियर पार्ट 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 क्लियर पार्ट है अगर दोनों division के manager ठीक है इस बात पर जाएं कि नहीं भी नहीं हमें तो transfer नहीं करना है तो क्या chief executive यह नहीं management account है दूसरा कोई alternate है कि अगर दोनों divisional manager transfer के लिए अड़ जाएं कि नहीं हमें इस पर transfer नहीं करना है ठीक है तो बताओ क्या कहोगे आप सेम दो पार्ट डियॉल रेट और टू प्राइस मेथड आ जाएगा ठीक है चली क्या कहते हैं यहां पर कौन सा जाएगा डियॉल प्राइस और डियॉल प्राइस आ जाएगा और टू प इसमें आप यह कहोगे अगे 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 क्या कहेंगे मिसके अंदर सुनो इक पर पहले कि सर सप्लाइड डिवीजन वेरिबल कॉस पर ट्रांसफर नहीं करना चाहता है क्योंकि इस से उसकी परफॉर्मेंस नहीं बढ़ेगी वो कहेगा कि मुझे कोई इंसेटिव नहीं मिल आप इसमें हम कहना चाहते हैं हाला कि वेरिबल कॉस्ट में कोश्न में नहीं कहा गया कर भी पर जब आती है बात की चेंज दे अटिटिव तो उसमें ये बात कहते हैं कि अगर हम सप्लाइड डिवीजन को कहें कि आप वेरिबल कॉस पर ट्रांसफर करदो तो वह नहीं वो गहेंगा मुझे कम से कम मार्जन चाहिए यहां तो उसके पास स्पेर करबसी नहीं है पर अगर पेर करबसी होती तब भी वह वेलीबल कॉस्पर ट्रास्टों नहीं करता है क्योंकि उसको अपनी परफॉरमिस एवेलूट करनी है तो वह कम से कम कितने में ट्रास्ट करेगा उसके दो मेंठड है, डियॉल प्राइस, महलब, CEO जो है, महलब मैनेजमेंट एकाउनिट समझाएगा उनको, कि यह कंपनी के फाइदे की बात करो आप, आप कंपनी के फाइदे की बात करो, ठीक है, तो उनको इंस्ट्रक्शन दी जाएगी, ठीक है आप वैरिबल कॉस्ट पर स्ट्रक्शन दी जाएगी, कि आप अपनी बुक्स में मादल कॉस्ट पर सब कर लो, क्लिर है, दूसरा, टू पार्ट प्राइस में, हम गेंगे, अच्छा ठीक है, एक और तरीका है, आप एक काम करो, वैरिबल कॉस्ट प्लस लंप सम अमाउंट, यानि टोटल कॉस्ट चार हमारा ओवराल प्रॉफिट होगा, उसमें हम अध्यस कर लेंगे, इंडिविजल के लिए तो प्रॉफिट दिखाएंगे, बड़ जब कंसोलिडेट करेंगे, तो इसको हम कैंसल कर लेंगे, इस से दोनों का कॉपरेशन बढ़ेगा, हेल्दी रिलेशन होगा, सब आप्टिम छीटर आज की चीटिव डिलेशन डिलेशन, एक है, हाधे, छीफ एक्डिव अपसर हुप्टन, चीड गजेए विजर चीटिव एक्डिव एक्डियन, प्रॉफिझ का लिए जान, ऐख जान, वह जान, थान, लान, टॉप्टन, बड़ॉफिट कैंसल अविछे हमारा पास, ड्यॉल रेट of transfer price और second क्या है two part transfer price ठीक पाता है right भे ड्यॉल रेट में क्या करते हैं हम total cost plus markup ठीक है हाजी ड्यॉल रेट क्या कहोगे आप हाजी transfer price किसके बराबर होगी इसमें total cost plus markup ठीक बात है right यह किसके लिए supply division electronic division ठीक बात है और दूसरा household division receiving के लिए हाजी household division कितने में रिखेगा transfer price हाजी transfer cost क्या लाती है इसके लिए तो कितने में variable cost ठीक है right भे आते हैं दूसरा दोने लिख देते हैं एक ठा second के लाएगा two part transfer price two part transfer price ठीक है इसमें क्या होगा supply के लिए variable cost plus lump sum amount यानी recovery of fixed cost क्या होगी ट्रांसर प्राइस supply के साब से हादे variable cost marginal cost plus lump sum amount variable cost क्या होती है एक additional unit को बनाने में जो खर्चाएगा और lump sum amount क्या होता है recovery of fixed cost variable cost कैसे कहते हैं cost of producing additional unit right और lump sum amount के से कहते हैं हाँ जी recovery of fixed cost recovery of fixed cost यानी budgeted overhead divided by budget cost total cost कहाँ सकते हैं इंडर के लिए दो मैं थड़े हैं क्लिरों के पार यह attitude बदलने के लिए कब situation आती है when supply division अड़ जाते हैं कि मुझे ट्रांसफर नहीं करना है मुझे higher price पर ट्रांसफर करना है जो acceptable नहीं होता receiving के द्वारा उस case में उनके attitude को बदलने के लिए फिर यह कहा जाता है कि ठीक है तुम अपनी performance अपनी performance को मद्दे नजर रखते हुए यह कर लो ठीक है और receiving department हमेशा क्या करेगा दोनों case में transfer cost क्या book करेगा अजि variable cost clear तो इसमें अब लिग दो कितना clear होगे bet बेटा दोनों clear है attitude का बात आता है उनमे जब इतने रुपे में transfer यह देगो वोशन नहीं कहा गया है पर यह attitude वाली बात आगी न तो यहां से आपको indication होगी कि अगर कोई ऐसी position आती है इसका मतलब है अगर कोई ऐसी position आती है अलब यह अलग independent part है यह मत कहा ना 18, 25, 40 यह कोई मतलब नहीं है यहां यह कुछ नहीं चाहरा है कि अगर कोई ऐसी position आती है कि supply division restrict मतलब अड़ जाए कि भई यह मैं तो transfer नहीं करूँगा इतने में जबकि company का फायदा हो रहा हो उसका फायदा ना हो रहा हो तब उसके attitude को बदलने के लिए फिर यह कहा जाता है अच्छा तुम ठीक है या तो total cost पर भेज़ दो या total cost plus markup पर भेज़ दो receiving को कहा जाता है यह ठीक है तुम भी नराज मतो तो अपने अब बुक कर लो variable cost पर ठीक है और जब हम consolidate करेंगे तो यह profit हमारा क्या होगा notional cancel हो जाएगा इससे दोनों का आपस में relation बढ़ेगा suboptimal decision reduce होगा ठीक है चलिज को लेक लेते हैं ठीक है हम क्या क्याते हैं the above concept apply when supply division when supply division ठीक है would not like to transfer would not when supply division would not like to transfer would not like to transfer at a price ठीक है प्लस supply division करेंगे मैं इस प्राइस पर transfer नहीं करूंगा ठीक है at which at which जिस पर जिस पर क्या हो overall benefit overall benefit of company अकर company का तो फाइदा हो रहा हो ठीक है बट उसका फाइदा नहो रहा हो बट उसका फाइदा नहो रहा हो बट no incentive but no incentive to supply समझ में आगी बात यह बहुत इंपॉर्टन लाई नहीं थानकना तब वो attitude दिखाते है ठीक है भी जब supply division नहीं चाहता ट्रांस्टर करना उस प्राइस पर इस पर company का तो फाइदा हो उसे को incentive ना मिले ठीक है क्योंकि वो अपनी performance को जहान में रखना चाहता है ठीक है because he is interested क्यों ऐसा है क्यों वो company के विकास में सायोग नहीं दे रहा वो क्यों अपना चाहता है उसकी दिमाब का यह नहीं है सब का विकास मेरा विकास नहीं ठीक है because क्योंकि इसमें उसकी performance नहीं है कोई भी ठीक है लेर के पाथ बट वो कहता है कि no incentive to the supply user because that price would not increase would not motivate for performance point of view performance point of view से उसको motivate नहीं मिलेगा ठीक है तो वो अड़ जाता है attitude में रहता है तब हम इसको लेते हैं ठीक है तो हम क्या कहते हैं कि भाया आप इसमें transfer करो और आप इसमें record कर लो ठीक है तो जो भी profit होता है वो cancel हो जाते है ठीक है इससे क्या होता है हादे हादे अबव ओप्शन ठीक है विल प्रोवाइट इससे क्या होगा दोनों मैंथर से पहला increase corporation दोनों का corporation बढ़ता है है न बिट्विन supply division and receiving division दोनों का आपस में corporation बढ़ता है ठीक है reduce होता है क्या sub-optimal decision sub-optimal समझे गे न sub-optimal decision क्या होता है sub-optimal decision next best तो हम second best पर क्यों है अच्छे best पर जाए न बेपाट बेटा ठीक है राइट भी और जो profit होता है हमारा वो cancel हो जाता है जो profit होता हमारा वो last में क्या होता है cancel हो जाता है ठीक बात है राइट बेट हादे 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 प्रोफिट हादे कोई भी जो profit है कौनसा इंटर्डिविजनल क्या कहोगे एनी इंटर्डिविजनल प्रोफिट एनी इंटर्डिविजनल प्रोफिट ठीक है आप पसको जो प्रोफिट है वो cancel हो जाएगा कब can be eliminated can be eliminated by accounting entry ठीक है वो सरफ इंडिविजल प्रफॉर्मेस के लिए काम आएगा जो भी इनका इंटर्डिविजनल प्रोफिट होगा वो क्या होगा cancel हो जाएगा तो जो profit shown by division है वो artificial है वो internal evaluation के लिए होगा तो क्या कहोगे इसमें प्रोफिट शोन भाई individual division और नोशनल तो नोशनल आटिफिशल है कमात होना थे हैं क्योंकि एक division दूसरों को बेचके profit नहीं कमा सकता ठीक बात है यह artificial है ठीक है और इसको हम क्यों यूज़ कर रहे हैं अनली फॉर इंटर्नल इवैलिएशन यूज़ फॉर अनली इसके लिए हम इंटर्नल इवैलिएशन के लिए इंटर्नल इवैलिएशन परफॉर्मेंस बोले क्लेरों के पाट बैटा आजे इससे दोनों के लाई खतम हो जाएगी क्लीर पाट तो जब भी attitude की बात आए ठीक है तो दोनों मैंसर्ट हमें सज़स्ट कर देने हैं यानि जो मैनेजमेंट अकाउंट है वो फैसला कराएगा आपसे मत लड़ो क्योंकि ट्रांसवर कंपनी के लिए बहतर है बट इंडिविजल डिपार्मेंट अड़ जाएंगे कि नहीं इससे हमें क्या फायदा होगा तो जब सप्लाई डिविजन खाली बैटा हो और वेरिबल कॉस प बाकी के पास रिलेट नहीं कर सकते है यह अलग पार्ट है उसने बस आपसे पूछ लिया है जब भी अटिटूट के बात आएगी तो इसका मतला वो सिच्वेशन आएगी जब सप्लाई डिविजन अपना सोचेगा कंपनी का नहीं सोचेगा वे 35 और 40 तो दोनों सोच रहे ह अपना भी और कंपनी का भी तो यह उससे रिलेट नहीं है तो यह तब ही सिच्वेशन आती है जब इंडिविजल डिपार्मेंट अपना अपना सोचे और कंपनी का ना सोचे तो हम कहते हैं ठीक है मिया आप एक काम करो या तो टोटल कॉस्ट प्लस मार्जन पर ट्रांसर कर दो ठीक है या बैरिबल कॉस्ट प्लस लंसम अमांट लंसम का हाता है फिक्स कॉस्ट रिकर्वरिये या टोटल कॉस्ट दोनों मसे एक आप्शन ले लो आप और उसा शीव को कहते हैं आ आप लेते रहे ठीक है यह नोशनल होती है इससे इंटर डिवीजनल पर्फ़ॉर्मस तो बढ़ेगी, कंप्री को फरग नी पढ़ेगा, ट्रांसवर हो जाएगा, क्लिए पांट बेए, इससे सब उप्टिमल डिसिजन रिड्यूस होगा, सब के फायदे में हमारा फायदा ऐसा हो जाएगा, आपस में रिलेशन भी बढ़ेगा, और फिर जो प्रॉफिट इंडिविजर डिपार्मेंट कमा रहा है, वो मैं बाद में कैंसल कर दूँगा, क्लिए पांट पेटा, हो गया, चैले,